नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं सौरभ कुमार सिंह श्योर स्टडी में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों सुपर स्टार पब्लिकेशन की सामान्य ज्ञान की ये बुक, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से। और आज हम लोग इस बुक में जो बच गया है Chemistry, इसे आज हम लोग शुरू से लेकर अंत तक page by page, line by line, question by question एक ही वीडियो में कंप्लीट करेंगे। इसीलिए वीडियो लॉन्ग बनेगी तो आप लोग घबराइएगा नहीं। और स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहेंगे दोस्तों, अगर आपका कोई भी एग्जाम है तो एग्जाम देने से पहले इस बुक को शुरू से लेकर अंत तक एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा, क्योंकि ये भारत की एक ऐसी पुस्तक है जो बिल्कुल त्रुटि रहित है दोस्तों। इसमें कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं है, क्योंकि आजकल जितनी भी पुस्तक आती है सभी पुस्तक में कुछ ना कुछ क्वेश्चन दोस्तों गलत होती है, इसीलिए ये बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस बुक को शुरू से लेकर अंत तक पढ़ते हैं तो ये तो आपको संतुष्टि मिल जाएगा कि जो भी हम पढ़े हैं वो बिल्कुल सही ही पढ़े हैं। चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप इस बुक को देख लीजिए। यही बुक है दोस्तों सुपर स्टार पब्लिकेशन की सामान्य ज्ञान की पुस्तक है ये, और शुद्धता, स्पष्टता एवं सरलता के साथ ये बुक आती है और ये काफ़ी अच्छी बुक है दोस्तों। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सुवार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस बढ़ता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना नहीं अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहज मोती गहरे पानी में, मिलते नहीं सहज मोती गहरे पानी में, बढ़ता दोगुना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। एक अंतिम पंक्ति है दोस्तों, असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक नो सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, जब तक नो सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्षों का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। एक हम टेलीग्राम चैनल बनाए हैं दोस्तों श्योर स्टडी नाम से, आप लोग टेलीग्राम में जाइएगा और श्योर स्टडी चेक कीजिएगा और यही लोगो उसमें दिया गया उसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि ये एग्जाम ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसमें अच्छी अच्छी बुक की पीडीएफ दी जाती है। अगर दोस्तों जीवन में मुसीबत आए तो कभी घबराना मत, क्योंकि गिरकर उठने वाले ही तो इतिहास बदलते हैं दोस्तों। इस पॉइंट को आप हमेशा याद रखिएगा। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं होता है, मेहनत का फल बहुत ही अच्छा होता है। और आप लोग मेहनत कर सकते हैं दोस्तों, क्यों नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं दोस्तों। सिर्फ आप लोग अपनी ज़िंदगी, अपनी लाइफ के लिए एक बार मन और जिद के साथ एक बार फिर जाइए, देखिए एग्जाम कैसे नहीं निकलता है। एग्जाम हंड्रेड परसेंट निकलेगी दोस्तों, हम गारंटी के साथ कहते हैं। सिर्फ आप लोग एक बार मन और जिद के साथ एक बार फिर जाइए, और हमसे जितना होगा हम आप लोगों के साथ हमेशा रहेंगे, कुछ ना कुछ लेके पर डे हम आते रहेंगे। और इस बुक का ये कंटेंट्स है दोस्तों, और इस बुक में जो दिया गया इतिहास, इसे हम लोग शुरू से लेकर अंत तक page by page, line by line, question by question हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं।
और ये जो दिया गया है भूगोल, इसे भी हम लोग शुरू से लेकर अंत तक page by page, line by line, question by question हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। और इसे भी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों भारतीय राज्य व्यवस्था यानी पॉलिटी को भी। और ये जो दिया गया भारतीय अर्थव्यवस्था, इसे भी हम लोग दोस्तों कंप्लीट कर चुके हैं इकोनॉमिक्स को, और भौतिक विज्ञान को भी कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं दोस्तों, सिर्फ इसमें एक ही सब्जेक्ट बचा हुआ था, वो था दोस्तों Chemistry यानी रसायन विज्ञान। इसे कंप्लीट कर देंगे और इसके बाद ये बुक पूरी अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाएगी। और इसमें जो दिया गया है जीव विज्ञान, इसे भी हम लोग दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक कंप्लीट कर चुके हैं। और ये विविध जो दिया गया मिसलेनियस, इसे भी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, यानी पूरी बुक दोस्तों कंप्लीट हो जाएगी आज। चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए।
दोस्तों रसायन विज्ञान पहला टॉपिक है विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पदार्थों के गुण, संगठन, संरचना, उसमें होने वाली परिवर्तनों एवं पारस्परिक क्रिया प्रतिक्रिया का अध्ययन किया जाता है, क्या कहा जाता है? रसायन विज्ञान। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पदार्थों के गुण, संगठन, संरचना, उनमें होने वाले परिवर्तनों एवं पारस्परिक क्रिया प्रतिक्रिया का अध्ययन किया जाता है, क्या कहा जाता है? रसायन विज्ञान। Chemistry अर्थात रसायन शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, इसका क्या अर्थ है? कीमिया शब्द से हुई है, इसका अर्थ काला रंग होता है। Chemistry अर्थात रसायन शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, इसका क्या अर्थ है? कीमिया शब्द से हुई है, इसका अर्थ काला रंग होता है। अगला है दोस्तों नोट्स। कीमिया मिस्र देश की भाषा का एक शब्द है। कीमिया मिस्र देश की भाषा का एक शब्द है। आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक या जन्मदाता किन्हें कहा जाता है? एंटोनी लैवोजियर को। आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक या जन्मदाता किन्हें कहा जाता है? एंटोनी लैवोजियर को। अध्याय फर्स्ट, पदार्थ एवं उसकी प्रकृति, बेसिक प्रश्न और तथा उनके उत्तर। ऐसी कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती है, जिसमें कुछ भार होता है तथा जो रुकावट और दबाव डालकर स्वयं का हमें एहसास करा सकती है, को क्या कहते हैं? पदार्थ या द्रव्य। ऐसी कोई वस्तु जो स्थान घेरती हो, जिसमें कुछ भार होता है तथा जो रुकावट और दबाव डालकर स्वयं हमें एहसास करा सकती है, को क्या कहते हैं? पदार्थ या द्रव्य। पदार्थों का भौतिक वर्गीकरण। पदार्थ का वह, पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसमें उसका आकार एवं आयतन दोनों निश्चित होता है, क्या कहलाता है? ठोस। पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसमें उसका आकार एवं आयतन दोनों निश्चित होता है, क्या कहलाता है? ठोस। पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसमें उसका आयतन निश्चित परंतु आकार अनिश्चित होता है, क्या कहलाता है? द्रव। पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसमें उसका आयतन निश्चित परंतु आकार अनिश्चित होता है, क्या कहलाता है? द्रव। पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसमें उसका आकार एवं आयतन दोनों अनिश्चित होता है, क्या कहलाता है? गैस। पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसमें उसका आकार एवं आयतन दोनों अनिश्चित होता है, क्या कहलाता है? गैस।
पदार्थों का रासायनिक वर्गीकरण। शुद्ध पदार्थ। जिन पदार्थों जिन पदार्थों के प्रत्येक भाग का संगठन व गुण समान होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? शुद्ध पदार्थ। जिन पदार्थों के प्रत्येक भाग का संगठन व गुण समान होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? शुद्ध पदार्थ। शुद्ध पदार्थ कितने भाग होते हैं? कौन कौन? दो, तत्व व यौगिक। शुद्ध पदार्थ के कितने भाग होते हैं? कौन कौन? दो होते हैं, तत्व व यौगिक। वह शुद्ध पदार्थ जो सिर्फ एक ही तरह के परमाणुओं से मिलकर बना होता है तथा जिसे किसी भी रासायनिक या भौतिक प्रक्रिया द्वारा दो भिन्न गुण वाले पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता है, क्या कहलाता है? तत्व। वह शुद्ध पदार्थ जो सिर्फ एक ही तरह के परमाणुओं से मिलकर बना होता है तथा जिसे किसी भी रासायनिक या भौतिक प्रक्रिया द्वारा दो भिन्न गुण वाले पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता है, क्या कहलाता है? तत्व। तत्व एक उदाहरण है लोहा। तत्व का एक उदाहरण है लोहा। वह शुद्ध पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बन, बना होता है तथा जिसे किसी यांत्रिक या भौतिक विधि द्वारा तो नहीं नहीं परंतु उपयुक्त रासायनिक विधियों द्वारा दो या दो से अधिक सर्वथा भिन्न गुण वाले अवयवी तत्वों में विभाजित किया जा सकता है, क्या कहलाता है? यौगिक। यौगिक एक उदाहरण है जल। यौगिक का एक उदाहरण है जल। अब हम लोग देखेंगे अशुद्ध पदार्थ। जिन पदार्थों के प्रत्येक भाग का संगठन व गुण भिन्न भिन्न होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? अशुद्ध पदार्थ। जिन पदार्थों के प्रत्येक भाग का संगठन व गुण भिन्न भिन्न होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? अशुद्ध पदार्थ। वह अशुद्ध पदार्थ जो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों, तत्वों या यौगिकों को निश्चित या अनिश्चित किसी भी अनुपात में मिलाने से बनता है तथा जिसे सरल यांत्रिक विधियों द्वारा पुनः प्रारंभिक अवयवों में प्राप्त किया जा सकता है उसे क्या कहते हैं? मिश्रित पदार्थ। वह शुद्ध पदार्थ जो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों, तत्वों या यौगिकों को निश्चित या अनिश्चित अनु, किसी भी अनुपात में मिलाने से बनता है तथा जिसे सरल यांत्रिक विधियों द्वारा पुनः प्रारंभिक अवयवों में प्राप्त किया जा सकता है, क्या कहते हैं? मिश्रित पदार्थ। मिश्रित पदार्थ के उदाहरण है हवा कोमा बारूद। मिश्रित पदार्थ के उदाहरण है हवा कोमा बारूद। वह मिश्रित वह मिश्रित पदार्थ जो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों या तत्व या यौगिक को एक निश्चित अनुपात में मिलाने से बनता है तथा जिसके प्रत्येक भाग का गुणधर्म एक समान होता है, क्या कहलाता है? समांग मिश्रण। वह मिश्रित पदार्थ जो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों, तत्वों या यौगिक को एक निश्चित अनुपात में मिलाने से बनता है तथा जिसके प्रत्येक भाग का गुण धर्म एक समान होता है, क्या कहलाता है? समांग मिश्रण। समांग मिश्रण का उदाहरण है हवा। समांग मिश्रण का उदाहरण है हवा। वह मिश्रित पदार्थ जो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी अनिश्चित अनुपात में मिलाने से बनता है, क्या कहलाता है? विषमांग मिश्रण। वह मिश्रित पदार्थ जो दो या दो से अधिक अशुद्ध पदार्थों को किसी अनिश्चित अनुपात में मिलाने से बनता है, क्या कहलाता है? विषमांग मिश्रण। विषमांग मिश्रण उदाहरण है बारूद। विषमांग मिश्रण का उदाहरण है बारूद।
मिश्रण को अलग करने की कुछ प्रमुख विधियां। अकार्बनिक ठोस पदार्थों के मिश्रण को अलग करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? रवाकरण। अकार्बनिक ठोस पदार्थों के मिश्रण को अलग करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? रवाकरण। जब दो द्रवों के क्वथनांक में बहुत अधिक अंतर हो तो उनके मिश्रण को किस विधि से पृथक करते हैं? आसवन। जब दो द्रवों के क्वथनांकों में बहुत अधिक अंतर हो तो उनके मिश्रण को किस विधि से पृथक करते हैं? आसवन। यदि किसी मिश्रण के दो ठोस पदार्थों में एक ऊर्ध्वपातज हो तथा तो इस प्रकार के मिश्रण को किस विधि से अलग करते हैं? ऊर्ध्वपातन। यदि किसी मिश्रण के दो ठोस पदार्थों में एक ऊर्ध्वपातज हो उस प्रकार के मिश्रण को किस विधि से अलग करते हैं? ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातज की परिभाषा अगले पृष्ठ पर दी गई है। जब मिश्रित द्रवों के क्वथनांक में बहुत कम अंतर हो तो उन्हें किस विधि से अलग करते हैं? प्रभाजी आसवन। जब मिश्रित द्रवों के क्वथनांक में बहुत कम अंतर हो तो उन्हें किस विधि से अलग करते हैं? प्रभाजी आसवन। जब किसी मिश्रण के विभिन्न अवयवों की अवशोषण क्षमता भिन्न भिन्न हो तो उन्हें किस विधि से अलग करते हैं? वर्णलेखन। जब किसी मिश्रण के विभिन्न अवयवों की अवशोषण क्षमता भिन्न भिन्न हो तो उन्हें किस विधि से अलग करते हैं? वर्णलेखन। कार्बनिक कार्बनिक पदार्थों जो जल के साथ अघुलनशील परंतु भाप वाष्प से वाष्प के साथ वाष्पशील होते हैं तथा ही वे साथ ही वे अपने क्वथनांक पर अपघटित हो जाते हैं को किस विधि से अलग या शुद्ध करते हैं? भाप आसवन। कार्बनिक पदार्थों जो जल के साथ अघुलनशील परंतु भाप वाष्प के साथ वाष्पशील होते हैं तथा साथ ही वो अपने क्वथनांक पर अपघटित हो जाते हैं को किस विधि से अलग या शुद्ध करते हैं? भाप आसवन विधि। पदार्थों की अवस्थाओं अवस्था परिवर्तन। ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? द्रवण। ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? द्रवण। जिस निश्चित ताप पर ठोस द्रव में परिवर्तित हो जाता है उसे क्या कहते हैं? द्रवणांक। जिस निश्चित ताप पर ठोस द्रव में परिवर्तित हो जाता है उसे क्या कहते हैं? द्रवणांक। द्रव से ठोस, द्रव से ठोस अवस्था में परिवर्तन को प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जमना। द्रव से ठोस अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जमना। जिस निश्चित ताप पर द्रव ठोस में परिवर्तित हो जाता है उसे कहते हैं हिमांक। जिस निश्चित ताप पर द्रव ठोस में परिवर्तित हो जाता है उसे कहते हैं हिमांक। सामान्यतः पदार्थ का द्रवणांक तथा एवं हिमांक के मा, का मान बराबर हो, मान बराबर होता है। सामान्यतः पदार्थ का द्रवणांक एवं हिमांक का मान बराबर होता है। पदार्थ का द्रवणांक एवं हिमांक का मान कितना होता है? Zero degree Celsius. बर्फ का द्रवणांक तथा एवं हिमांक का मान कितना होता है? Zero degree Celsius.
अशुद्धियां मिलाने से पदार्थ के द्रवणांक हिमांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? कम होता है। अशुद्धियां मिलाने से पदार्थ के द्रवणांक हिमांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? कम होता है। उन पदार्थों जिनका आयतन गलने पर बढ़ जाता है, जैसे मोम, तांबा आदि के द्रवणांक पर, पर दाब बढ़ाने पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ जाता है। उन पदार्थों जिनका आयतन गलने पर घट जाता है, जैसे बर्फ, ढलवा लोहा आदि के द्रवणांक पर दाब बढ़ाने पर क्या प्रभाव पड़ता है? घटता है। गलने पर अधिकांश क्रिस्टलीय पदार्थों के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ जाता है। गलने पर अधिकांश क्रिस्टलीय पदार्थों के आयतन पर प्रभाव पड़ता है, बढ़ जाता है। आगे, गलने पर ढला हुआ लोहा, बर्फ, एंटीमनी, पीतल, बिस्मथ आदि के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ता है? घटता है। गलने पर ढला हुआ लोहा, बर्फ, एंटीमनी, पीतल, बिस्मथ आदि के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ता है? घटता है। यदि दाब स्थिर हो तो वह निश्चित ताप पर जिस कोई द्रव जिस पर कोई द्रव उबलकर द्रव अवस्था से वाष्प अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, क्या कहलाता है? उस द्रव का क्वथनांक। यदि दाब स्थिर हो तो वह निश्चित ताप पर जिस पर कोई द्रव उबलकर द्रव अवस्था से वाष्प में अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, क्या कहलाता है? उस द्रव का क्वथनांक। गैस वाष्प से द्रव में परिवर्तन की क्रिया को क्या कह, क्या कहलाती है? संघनन। गैस वाष्प से द्रव की में परिवर्तन की क्रिया क्या कहलाती है? संघनन। जिस ताप पर कोई द्रव वाष्प में परिणत हो जाता है उसी ताप पर उस द्रव विशेष का वाष्प से द्रव में संघनन भी होता है। दाब बढ़ाने से द्रव के क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ता है। दाब बढ़ाने से द्रव के क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ता है। दाब घटाने से द्रव के क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? घटता है। दाब बढ़ा घटाने से द्रव के क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? घटता है। जल का क्वथनांक कितना होता है? 100 डिग्री सेल्सियस। जल का क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है? 100 डिग्री सेल्सियस। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर देखेंगे दोस्तों। विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बना होता है, यह सर्वप्रथम किसने कहा था? महर्षि कणाद ने। विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बना होता है, यह सर्वप्रथम किसने कहा था? महर्षि कणाद ने। सामान्यतः ताप एवं दाब में परिवर्तन करके किसी भी पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन किया जा सकता है, परंतु इसके अपवाद हैं लकड़ी व पत्थर। सामान्यतः ताप एवं दाब में परिवर्तन करके किसी भी पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन किया जा सकता है, परंतु इसके अपवाद हैं लकड़ी व पत्थर। तीनों अवस्थाओं ठोस, द्रव व गैस में रहने वाला पदार्थ है जल। तीनों अवस्थाओं ठोस, द्रव और गैस में रहने वाला पदार्थ है जल। कुछ ठोस पदार्थ कुछ ठोस पदार्थ ऐसे होते हैं जिन्हें गर्म किए जाने पर अन्य ठोस पदार्थों की तरह द्रव अवस्था में नहीं आते, बल्कि वे सीधे गैस में वाष्प में बन जाते हैं और इनके वाष्प को ठंडा करने पर ये पुनः ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। ऐसे पदार्थ तथा इस प्रक्रिया को क्रमशः क्या कहा जाता है? ऐसे पदार्थ को ऊर्ध्वपातज पदार्थ कहते हैं और ऐसे प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। कपूर, आयोडीन, नेफ्थलीन किस प्रकार के पदार्थ हैं? ऊर्ध्वपातज। कपूर, आयोडीन, नेफ्थलीन किस प्रकार के पदार्थ हैं? ऊर्ध्वपातज।
चीनी नमक का जलीय विलयन किस प्रकार के मिश्रण है? समांग मिश्रण। चीनी नमक का जलीय विलयन किस प्रकार के मिश्रण है? समांग मिश्रण। कुहासा किस प्रकार के मिश्रण का उदाहरण है? विसमांग मिश्रण का। कुहासा किस प्रकार के मिश्रण का उदाहरण है? विसमांग मिश्रण। सांचे में केवल वे पदार्थ ढाले जा सकते हैं जो ठोस बनने पर बनने पर आयतन में बढ़ते हैं। सांचे में केवल वे पदार्थ ढाले जा सकते हैं जो ठोस बनने पर आयतन में बढ़ते हैं। मुद्रण धातु ऐसे पदार्थ के बने होते हैं जो जमने पर आयतन में बढ़ते हैं। मुद्रण धातु ऐसे पदार्थों के बने होते हैं जो जमने पर आयतन में बढ़ते हैं। चांदी या सोने की मुद्राएं ढाल कर नहीं बल्कि केवल इस किस प्रकार बनाई जाती है? मुहर लगाकर। चांदी या सोने की मुद्राएं ढाल कर नहीं बल्कि केवल किस प्रकार से बनाई जाती है? मुहर लगाकर। मिश्र धातुओं का द्रवणांक उन्हें बनाने वाले पदार्थों के गलनांक से कम होता है क्योंकि अशुद्धियां मिलाने पर पदार्थ का गलनांक घट जाता है। मिश्र धातुओं का द्रवणांक उन्हें बनाने वाले पदार्थों के गलनांक से कम होता है क्योंकि अशुद्धियां मिलाने पर पदार्थ का गलनांक घट जाता है। अगला है मिश्रण तथा उन्हें अलग करने की विधि। मिश्रण तथा उन्हें अलग करने की विधि। शर्करा व नमक का मिश्रण रवाकरण या क्रिस्टलन। शर्करा व नमक का मिश्रण रवाकरण या क्रिस्टलन। खनिज तेल या कच्चे तेल से शुद्ध पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, कोलतार आंशिक या प्रभाजी आसवन। खनिज तेल या कच्चे तेल में से शुद्ध पेट्रोल, डीजल, मिट्टी तेल, कोलतार आंशिक या प्रभाजी आसवन। नेफ्थलीन अमोनियम क्लोराइड व एंथ्रासीन ऊर्ध्वपातन। नेफ्थलीन अमोनियम क्लोराइड व एंथ्रासीन ऊर्ध्वपातन। एसीटोन मेथिल एल्कोहल एसिटल्डिहाइड भाप आसवन। एसीटोन मेथिल एल्कोहल एसिटल्डिहाइड भाप आसवन। परमाणु संरचना बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। किसी पदार्थ का वह छोटा से छोटा अंश जिसमें पदार्थ के सभी गुण विद्यमान रहते हैं तथा जो किसी भी रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग ले सकता है परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता, क्या कहलाता है? परमाणु। किसी पदार्थ का वह छोटा से छोटा अंश जिसमें पदार्थ के सभी गुण विद्यमान रहते हैं तथा जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता, क्या कहलाता है? परमाणु। किसी पदार्थ के किसी पदार्थ के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या को क्या कहते हैं? उस तत्व का परमाणु संख्या। किसी पदार्थ के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को या नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या को क्या कहते हैं? उस तत्व का परमाणु संख्या। किसी पदार्थ के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों व न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग क्या कहलाता है? द्रव्यमान संख्या। किसी पदार्थ के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन व न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग क्या कहलाता है? द्रव्यमान संख्या।
फिर वह संख्या जो प्रद-, यह प्रदर्शित करता है कि पदार्थ का एक परमाणु के कार्बन के एक परमाणु के द्रव्यमान के एक बटा बारह भाग से कितना गुना भारी है, क्या कहलाती है? पदार्थ का परमाणु भार। पदार्थ का परमाणु भार। वह संख्या जो यह प्रदर्शित करती है पदार्थ का एक परमाणु कार्बन के एक परमाणु के द्रव्यमान के एक बटा बारह भाग से कितना गुना भारी है, क्या कहलाती है? पदार्थ का परमाणु भार। किसी पदार्थ का वह छोटा से छोटा अंश जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकते हैं तथा जिसमें पदार्थ के समस्त गुण विद्यमान रहते हैं, क्या कहलाता है? अणु। किसी पदार्थ का वह छोटा से छोटा अंश जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकते हैं तथा जिसमें पदार्थ के समस्त गुण विद्यमान रहते हैं, क्या कहलाता है? अणु। फिर जो नोट, पदार्थ अणुओं से मिलकर बने होते हैं तथा अणु परमाणुओं से। वह संख्या जो यह प्रदर्शित करती है कि उस पदार्थ का एक अणु कार्बन बारह का के पर, एक परमाणु के एक बटा बारह भाग से कितना गुना भारी है, कहलाती है पदार्थ का अणुभार। पदार्थ का अणुभार। किसी परमाणु अथवा अणु के एक ग्राम परमाणविक अथवा आणविक द्रव्यमान को क्या कहा जाता है? एक मोल। किसी परमाणु अथवा अणु के एक ग्राम परमाणविक अथवा आणविक द्रव्यमान को क्या कहा जाता है? एक मोल। मूल संख्या एक मोल संख्या एवं द्रव्यमान दोनों के प्रतीक दोनों का प्रतीक सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में मोल को इकाई के रूप में स्वीकार किया गया। स्पेक्ट्रम रेखाओं की सूक्ष्म प्रकृति समझाना समझाने तथा इलेक्ट्रॉन की वास्तविक स्थिति का वर्णन करने हेतु जिन चार संख्याओं का प्रयोग किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? क्वांटम संख्या। स्पेक्ट्रम संख्याओं की प्रकृति सूक्ष्म प्रकृति समझाने तथा इलेक्ट्रॉन की वास्तविक स्थिति का वर्णन करने हेतु जिन चार संख्याओं का प्रयोग किया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? क्वांटम संख्या। एक ही तत्व के परमाणु जिनका परमाणु भार या द्रव्यमान भिन्न भिन्न परंतु परमाणु संख्या समान हो क्या कहलाते हैं? समस्थानिक आइसोटॉप्स। एक ही तत्व के परमाणु जिनका परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या या द्रव्यमान संख्या परमाणु संख्या समान हो परंतु क्या कहलाते हैं? आय समस्थानिक आइसोटॉप्स। एक ही तत्व के वे के परमाणु जिनका परमाणु भार या द्रव्यमान भिन्न परंतु परमाणु संख्या समान हो क्या कहलाते हैं? आइसोटॉप्स। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, one H one, one H two, one H three. कौन कौन? तो इसका आंसर हो जाएगा वन एच वन सामान्य हाइड्रोजन या प्रोटियम, परमाणु द्रव्यमान एक, परमाणु संख्या एक। वन एच टू ड्यूटेरियम, परमाणु द्रव्यमान दो, परमाणु संख्या एक। वन एच थ्री ट्रिटियम, परमाणु द्रव्यमान तीन, परमाणु संख्या एक। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है आइसोटॉप्स, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। वे तत्व जिनके परमाणु भार समान किंतु परमाणु संख्याएं भिन्न भिन्न होती है क्या कहलाते हैं? आइसोबार्स। वे तत्व जिनके परमाणु भार समान किंतु परमाणु संख्याएं भिन्न भिन्न होती है क्या कहलाती? आइसोबार्स। विभिन्न तत्वों के ऐसे परमाणु जिनके नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है क्या कहलाती? आइसोटोन्स। विभिन्न तत्वों के ऐसे परमाणु जिनके नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है क्या कहलाते हैं? आइसोटोन्स। जिन आयनों व परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है उन्हें क्या कहते हैं? आइसोइलेक्ट्रॉनिक।
जिन आयनों व परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है उन्हें क्या कहते हैं? आइसो इलेक्ट्रॉनिक। सम्मिश्रित प्रश्न उत्तर देखते हैं दोस्तों। किसी पदार्थ की वह मात्रा जिसमें उस पदार्थ के six point zero two two into ten power twenty three कण होते हैं क्या कहलाती है? एक मोल। किसी पदार्थ की वह मात्रा जिसमें उस पदार्थ के six point zero two two into ten power twenty three कण होते हैं क्या कहलाती है? एक मोल। कार्बन के बारह ग्राम या एक मोल में कितने परमाणु होते हैं? Six point zero two two into ten power twenty three. संख्या six point zero two two into ten power twenty three को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? आवोगाद्रो संख्या। संख्या six point zero two two into ten power twenty three को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? आवोगाद्रो संख्या। सबसे अधिक अस्थायी समस्थानिक वाला तत्व है टीन। सबसे अधिक अस्थायी समस्थानिक वाला तत्व है टीन। नोट, सर्वाधिक अस्थायी समस्थानिकों वाला तत्व टीन है जिसके कुल अस्थायी समस्थानिक संख्या दस है। इनमें इसमें किसी प्रकार का विवाद नहीं है, किंतु सर्वाधिक समस्थानिकों अस्थायी व अस्थायी रेडियो एक्टिव वाला तत्व कौन सा है, इस प्रश्न के उत्तर में विवाद है। नित्य नए समस्थानिकों की खोजों से यह विवाद उत्पन्न हुआ है। एक समय तैंतीस समस्थानिकों को एक साथ पोलोनियम सर्वाधिक समस्थानिकों वाला तत्व था, परंतु वर्तमान में जेनॉन सीजियम दोनों के छत्तीस छत्तीस समस्था ज्ञात समस्थानिक हैं। एकमात्र तत्व जिसके समस्थानिकों को विशेष नाम दिया गया है हाइड्रोजन। एकमात्र तत्व जिसके समस्थानिकों को विशेष नाम दिया गया है हाइड्रोजन। समस्थानिकों के नाभिक में किसकी संख्याएं भिन्न होती है? न्यूट्रॉन। समस्थानिक के नाभिक में किसकी संख्या भिन्न होती है? न्यूट्रॉन। परमाणु का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है? सी ट्वेल्व। परमाणु का परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है? सी ट्वेल्व। परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है? C twelve, carbon twelve. गैसों की आचरण, गैसों का आचरण बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। स्थिर ताप पर किसी गैस का नियत मात्रा का आयतन उसके दाब का व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह नियम क्या कहलाता है? बॉयल का नियम। स्थिर ताप पर किसी गैस का नियत मात्रा, गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब का व्युत्क्रमानुपाती होता है। यह नियम क्या कहलाता है? बॉयल का नियम। स्थिर दाब पर किसी गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके परम ताप का सीधा सीधा अनुपाती होता है। यह नियम का क्या कहलाता है? चार्ल्स का नियम। स्थिर दाब पर किसी गैस के नियत मात्रा का आयतन उसके परम ताप का सीधा अनुपाती होता है। यह नियम क्या कहलाता है? चार्ल्स का नियम। सामान्य सामान्य ताप एवं दाब, सामान्य ताप एवं दाब पर किसी सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है। यह नियम क्या कहलाता है? आवोगाड्रो का नियम। आवोगाद्रो का नियम। सामान्य ताप एवं दाब पर विभिन्न गैसों का के एक ग्राम अणु का आयतन कितना होता है तथा इस आयतन में कितने अणु होते हैं? 22.4 लीटर 6.022 into ten power twenty three. घनत्व में अंतर रहते हुए पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध गैसों के आपस में मिलने जुलने की स्वाभाविक स्वाभाविक प्रक्रिया कहलाती है गैसों का विसरण। घनत्व का अंतर रहने रहते हुए पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध गैसों के आपस में मिलने जुलने की स्वाभाविक प्रक्रिया क्या कहलाती है? गैसों का विसरण।
नियत ताप एवं दाब पर गैसों की विसरण की आपेक्षिक गतियां उसके घनत्वों तथा अथवा अणुभार के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होती है। यह नियम क्या कहलाता है? ग्राहम या गैसीय विसरण, ग्राहम का गैसीय विसरण। अगला है सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, अवोगाड्रो का नियम के संयोजन में से जो समीकरण प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? अवस्था समीकरण। बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, अवोगाड्रो का नियम के संयोजन से जो समीकरण प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? अवस्था समीकरण। हाइड्रोजन गैस का अणुभार एक तथा ऑक्सीजन गैस का अणुभार सोलह होता है, अतः हाइड्रोजन गैस की विसरण की गति ऑक्सीजन गैस के विसरण की गति से कितना गुना अधिक है? चार गुना। अध्याय चार, तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। इसका है दोस्तों पहला, तत्वों का भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु भार के आवर्त फलन होते हैं। यह नियम क्या कहलाती है? मेंडलीफ का आवर्त नियम। तत्वों का भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु भार के आवर्त फलन होते हैं। यह नियम क्या कहलाती है? मेंडलीफ का आवर्त नियम। मेंडलीफ द्वारा बनाई गई आवर्त सारणी में कुल क्रमशः कितने आवर्त और वर्ग थे? सात कोमा नौ। आवर्त बराबर क्षैतिज पंक्ति, वर्ग या समूह ऊर्ध्वाधर पंक्ति। मेंडलीफ के आवर्त सारणी के दोषों को दूर करने के लिए के लिए कब तथा किसने आधुनिक आवर्त सारणी प्रस्तुत की? उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में Henry Moseley, Henry Moseley, England. Mendeleev के आवर्त सारणी के दोषों को दूर करने के लिए कब तथा किसने आधुनिक आवर्त सारणी प्रस्तुत की? उन्नीस सौ तेरह ईस्वी, हेनरी मोजले। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार तत्वों के गुण किसके आवर्त फलन होते हैं? परमाणु संख्या के। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार तत्वों के गुण किसके आवर्त फलन होते हैं? परमाणु संख्या के। आधुनिक आवर्त सारणी में आठवां क्षैतिज पंक्तियों या कतारों तथा वर्गों, ऊर्ध्वाधर खानों या स्तंभों की संख्या क्रमशः होती है सात कोमा अठारह। आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों, क्षैतिज पंक्तियों या वर्गों, ऊर्ध्वाधर खानों या स्तंभों की संख्या क्रमशः होती है सात कोमा अठारह। रसायन क्षेत्र की अग्रणी व नियामक संस्थान International Union of Pure and Applied Chemistry तथा एनसीईआरटी की दसवीं के विज्ञान की पुस्तक की पृष्ठ संख्या छियानवे में दिए गए आधुनिक आवर्त सारणी आवर्त सारणी के चित्र के अनुसार अब अब उपवर्गों का उल्लेख नहीं होता है। आधुनिक आवर्त सारणी के एक छोड़ एक को छोड़कर शेष सभी आवर्तों का प्रथम सदस्य क्या होता है? एक क्षार धातु। आगे है, आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग का प्रथम सदस्य अपवाद स्वरूप एक क्षार धातु नहीं है? यह वह सदस्य कौन सा है तथा क्या है? पहला हाइड्रोजन गैस। आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त का पह, पहला सदस्य अपवाद स्वरूप एक क्षार धातु नहीं है, वह कौन सा कौन सा है तथा क्या है? पहला हाइड्रोजन गैस। आधुनिक आवर्त सारणी के प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य क्या है? एक अक्रिय गैस। आधुनिक आवर्त सारणी के प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य क्या है? एक अक्रिय गैस।
आधुनिक आवर्त सारणी में वैसे तत्व जिसकी परमाणु संख्या सत्तावन से इकहत्तर तक है को जिस श्रेणी में रखा गया है उसे क्या नाम दिया गया है? लैंथेनॉइड श्रेणी। आधुनिक आवर्त सारणी में वैसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या सत्तावन से इकहत्तर तक है को किस श्रेणी, जिस श्रेणी में रखा गया उसे क्या नाम दिया गया? लैंथेनॉइड श्रेणी। आधुनिक आवर्त सारणी में वैसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या नवासी से एक सौ तीन तक है को जिस श्रेणी में रखा गया उसे क्या नाम दिया गया है? एक्टिनॉइड श्रेणी, एक्टिनाइड श्रेणी। हैलोजन कुल के तत्वों, हैलोजन कुल के तत्वों fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine तथा 2016 में शामिल नया तत्व टेनेसाइन को आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग में रखा गया है? वर्ग सत्रह। हैलोजन कुल के तत्वों fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine तथा 2016 में शामिल नया तत्व टेनेसाइन को आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग में रखा गया? वर्ग सत्रह। नोबल गैसों, अक्रिय गैसों helium, neon, argon, xenon, radioactive radon तथा 2016 में शामिल नया तत्व ओगानेसन को आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग में रखा गया? वर्ग अठारह। आधुनिक आवर्त सारणी में धातुओं को अधातुओं के से अलग करने के लिए किस प्रकार को के, की रेखा का उपयोग किया जाता है? टेढ़ी मेढ़ी रेखा। आधुनिक आवर्त सारणी में धातुओं को अधातुओं से अलग करने के लिए किस प्रकार की रेखा का उपयोग किया जाता है? टेढ़ी मेढ़ी रेखा। आधुनिक आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ी रेखा पर आने वाले तत्व कौन कौन से हैं जिनमें धातुओं एवं अधातुओं दोनों के गुण पाए जाते हैं, जिस कारण इन्हें अर्धधातु या उपधातु भी कहते हैं? Boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, polonium. किस तत्व की परमाणु की वह क्षमता, किसी तत्व की परमाणु की, की वह क्षमता जिससे वह साझेदारी की इलेक्ट्रॉन जोड़ी या इलेक्ट्रॉन घनत्व को अपनी ओर खींचती है, क्या कहलाती है? विद्युत ऋणात्मकता, विद्युत ऋणात्मकता। आगे दोस्तों, किसी तत्व या उसके परमाणु के इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता क्या कहलाती है? विद्युत धनात्मकता। किसी तत्व या उसके परमाणु की इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्षमता क्या कहलाती है? विद्युत धनात्मकता। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व, ऋणात्मकता तत्व के, की होती है फ्लोरीन की। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक किस तत्व की होती है? फ्लोरीन की। आगे दोस्तों, विद्युत ऋणात्मकता की, विद्युत ऋणात्मकता मापने के अनेक पैमाने हैं जिसमें तत्वों का विद्युत ऋणात्मकता मान अलग अलग दिया गया है। उपरोक्त उत्तर पॉलिंग पैमाने के आधार पर दिया गया है, जिसमें हीलियम, नियॉन तथा आर्गन का विद्युत ऋणात्मकता का मान इस आधार पर काउंट नहीं किया जाता है कि उनका, इनका विद्युत ऋणात्मकता का मान इस आधार पर काउंट नहीं किया जाता है कि इनका विद्युत ऋणात्मकता मान ज्ञात करना संभव नहीं है। भारत सहित अधिकांश देशों में विद्युत ऋणात्मकता के लिए यही पैमाना प्रचलित है। एलरिड रोकोव पैमाना, जिसमें हीलियम, नियॉन, तथा ऑर्गन के विद्युत ऋणात्मकता का मान की गणना की जाती है। हीलियम को सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व माना गया है। परीक्षा में हमेशा दोनों उत्तर फ्लोरीन तथा हीलियम में एक ही उत्तर विकल्प में रहता है। यदि संयोगवश दोनों रहे तो भारत में प्रचलित पॉलिंग पैमाने के आधार पर उत्तर दी जाएगी। सबसे कम विद्युत ऋणात्मकता किस तत्व की होती है? क्रोमियम, फ्रेंसियम की। सबसे कम विद्युत ऋणात्मकता किस तत्व की होती है? फ्रेंसियम की। सैद्धांतिक रूप से सभी प्रकार के अस्थायी व अस्थायी के तत्वों में फ्रेंसियम सर्वाधिक कम विद्युत ऋणात्मक तत्व ऋणात्मकता वाला तत्व है, परंतु अस्थायी तत्वों में सीजियम सर्वाधिक कम विद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व है। अगला, ऊर्जा की वह न्यूनतम मात्रा जो किसी तत्व के एक गैसीय परमाणु की बाह्यतम कक्षा से एक इलेक्ट्रॉन को निक, बाहर निकाल करने के लिए आवश्यक है, क्या कहलाती है? आयनन विभव या आयनन ऊर्जा। आयनन विभव या आयनन ऊर्जा। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग की आयतन ऊर्जा सर्वाधिक होती है? वर्ग अठारह नोबल गैस। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग की आयतन ऊर्जा आयनन ऊर्जा सर्वाधिक होती है? वर्ग अठारह नोबल गैस। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग का आयनन ऊर्जा न्यूनतम होती है? वर्ग एक क्षार धातु। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग का आयनन ऊर्जा न्यूनतम होती है? वर्ग एक क्षार धातु। Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium क्षार धातुएं हैं। सर्वाधिक विद्युत धनात्मक तत्व कौन सा है? फ्रेंसियम। सर्वाधिक विद्युत धनात्मक तत्व कौन सा है? फ्रेंसियम। आगे है दोस्तों, आ, नोट, सैद्धांतिक रूप से सभी प्रकार के सैद्धांतिक रूप से सभी प्रकार के अस्थायी व व अस्थायी के तत्वों से फ्रेंसियम सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है, परंतु अस्थायी तत्वों में सीजियम सर्वाधिक विद्युत धनात्मक तत्व है। न्यूनतम विद्युत धनात्मक तत्व कौन सा है? फ्लोरीन। न्यूनतम विद्युत धनात्मक तत्व कौन सा है? फ्लोरीन। किस तत्व की प्रथम आयनन ऊर्जा सर्वाधिक होती है? हीलियम की। किस तत्व की प्रथम आयनन ऊर्जा सर्वाधिक होती है? हीलियम की। अब हम लोग दोस्तों नोट्स देखते हैं। किसी तत्व की आयनन ऊर्जा को प्रथम आयनन ऊर्जा, द्वितीय आयनन ऊर्जा, तृतीय आयनन ऊर्जा तथा इसी प्रकार उच्चतर आयनन ऊर्जा में वर्गीकृत की जा सकती है। तत्वों के विभिन्न वर्गों के आयनन ऊर्जा का योग संबंधी आंकड़ों के उपलब्ध नहीं है, इसलिए केवल प्रथम आयनन ऊर्जा से संबंधित प्रश्नोत्तर दिए गए हैं। किसी तत्व, किस तत्व की आयनन ऊर्जा न्यूनतम होती है? सीजियम। किस तत्व की आयनन आयनन ऊर्जा न्यूनतम होती है? सीजियम। जब एक उदासीन परमाणु के एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उसके फलस्वरूप उत्पन्न ऊर्जा को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉन बंधुता। जब कि एक उदासीन परमाणु के एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उसके फलस्वरूप उत्पन्न ऊर्जा को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉन बंधुता। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता किस तत्व की होती है? क्लोरीन की। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता किस तत्व की होती है? क्लोरीन की।
सबसे कम इलेक्ट्रॉन बंधुता किस तत्व की होती है? मरकरी की। सबसे कम इलेक्ट्रॉन बंधुता किस तत्व की होती है? मरकरी की। क्लोरीन सर्वाधिक शक्ति से अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है और जबकि मरकरी सर्वाधिक दुर्बलता से अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करता है। इस प्रकार क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता सर्वाधिक तथा मरकरी की इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे कम मानी जाती है। नोबल गैस सहित अनेक तत्वों की इलेक्ट्रॉन बंधुता ज्ञात नहीं नहीं है। जिन तत्वों की इलेक्ट्रॉन बंधुता ज्ञात है उसी आधार पर उपरोक्त उत्तर दिया गया है। जिन तत्वों की इलेक्ट्रॉन बंधुता ज्ञात नहीं ज्ञात है उनके संख्यात्मक मान की तुलना की जाए तो मरकरी के अतिरिक्त radon, hafnium, xenon, cadmium, krypton, zinc, manganese, argon, magnesium, neon, beryllium, helium सभी की इलेक्ट्रॉन बंधुता जीरो किलोग्राम प्रति मोल है। आवर्त सारणी गुण ऊपर से वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर, परमाणु का आकार त्रिज्या व्यास ऊपर से नीचे आने पर बढ़ता है, बाएं से दाएं जाने पर घटता है। विद्युत धनात्मकता ऊपर से नीचे आने पर बढ़ता है और बाएं से दाएं जाने पर घटता है। विद्युत ऋणात्मकता ऊपर से नीचे आने पर घटता है, बाएं से दाएं जाने पर बढ़ता है। आयनन ऊर्जा ऊपर से नीचे आने पर घटता है और बाएं से दाएं जाने पर बढ़ता है। इलेक्ट्रॉन बंधुता प्रीति ऊपर से नीचे आने पर घटता है, बाएं से दाएं जाने पर बढ़ता है। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के उपरोक्त प्रवृत्ति प्रवृत्ति के कुछ अपवाद भी हैं। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। दामित्री इवा दामित्री इकानोविच मेंडलीफ किस देश के नागरिक थे? उन्होंने अपना आवर्त नियम कब प्रस्तुत किया था? रूस के थे, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। दामित्री इकानोविच मेंडलीफ किस देश के नागरिक थे? उन्होंने अपना आवर्त नियम कब प्रस्तुत किया था? रूस के थे, 1869 में प्रस्तुत किए थे। तत्वों के वर्गीकरण का त्रिक नियम कब तथा किस रसायनज्ञ ने दिया था? 1817 ईस्वी में जोहान वुल्फगैंग डॉबराइनर ने, जर्मन के थे। तत्वों के वर्गीकरण का त्रिक नियम कब तथा किस रसायनज्ञ ने दिया था? 1817 ईस्वी में जोहान वुल्फगैंग डॉबराइनर जर्मन के। तत्वों के वर्गीकरण का अष्टक सिद्धांत कब तथा किस रसायनज्ञ ने दिया था? अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में जॉन न्यूलैंड्स इंग्लैंड के। तत्वों के वर्गीकरण के अष्टक सिद्धांत कब तथा किस रसायनज्ञ ने दिया था? अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में जॉन न्यूलैंड्स इंग्लैंड के। आधुनिक आवर्त सारणी में किस वर्ग की इलेक्ट्रॉन बंधुता उच्च होती है? वर्ग सत्रह। आधुनिक आवर्त सारणी में किस वर्ग की इलेक्ट्रॉन बंधुता उच्च होती है? वर्ग सत्रह।
वर्ग सत्रह को आधुनिक आवर्त सारणी के पुराने रूप में सेवन ए कहा जाता था। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग के इलेक्ट्रॉन बंधुता निम्न होती है? वर्ग अठारह, नोबल गैस। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग की इलेक्ट्रॉन बंधुता निम्न होती है? वर्ग अठारह, नोबल गैस। नोबल गैसों की बाह्यतम कक्षा पूर्ण होती है। इस प्रकार इलेक्ट्रॉन बंधुता के परिमाप के अनुसार इसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता शून्य मानी जाएगी, क्योंकि ये किसी प्रकार के रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेते हैं, अतः किसी प्रकार की ऊर्जा भी मुक्त नहीं करते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी के नवीनतम तत्व जिन्हें 2016 में शामिल किया गया था, निहोनियम, मोस्कोवियम, टेनेसाइन, ओगानेसन। Nihonium N H, moscovium M C, tennessine T S, ओगान ओगानेसन ओ जी की परमाणु संख्या क्रमशः 113, 115, 117, 118 है। निहोनियम, मोस्कोवियम, टेनेसाइन, ओगानेसन को शामिल किए जाने के बाद वर्तमान में आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों की कुल संख्या कितनी है? 118। निहोनियम, मोस्कोवियम, टेनेसाइन तथा ओगानेसन को आधुनिक आवर्त सारणी में कहाँ स्थान दिया गया है? सातवें आवर्त में। निहोनियम, कोस्कोवियम, टेनेसाइन, ओगानेसन को सातवें आवर्त में क्रमशः तेरहवें, पंद्रहवें, सत्रहवें तथा अठारहवें स्थान पर रखा गया है। आधुनिक आवर्त सारणी के किन तत्वों को सम्मिलित रूप से दुर्लभ मृदा तत्व रेयर सर्च एलिमेंट्स कहा जाता है, जिनका उपयोग विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक सामानों, disk drive, M P three players, chargeable battery, display, TV monitor, night vision चश्मा, मोबाइल फोन, मिसाइल निर्देश प्रणाली, जेट फाइटर इंजनों, अंडर वाटर माइन डिटेक्टर्स आदि के निर्माण में होता है। लेंथेनाइड श्रेणी के पंद्रह तत्व तथा स्कैंडियम व इट्रियम। लेंथेनाइड श्रेणी के पंद्रह तत्व तथा स्कैंडियम व इट्रियम। दुर्लभ मृदा तत्व के भंडार निक्षेप में प्रथम चार देश हैं चीन, ब्राजील, रूस, भारत। दुर्लभ मृदा तत्वों के भंडार निक्षेप में प्रथम चार देश हैं चीन, ब्राजील, रूस, भारत। इस संबंध में पांचवें स्थान पर ऑस्ट्रेलिया तथा छठे स्थान पर ग्रीनलैंड है। वर्तमान में दुर्लभ मृदा तत्वों के उत्पादन में प्रथम चार देश हैं चीन, ऑस्ट्रेलिया, रूस, ब्राजील। वर्तमान में दुर्लभ मृदा तत्वों के उत्पादन में प्रथम चार देश हैं चीन, ऑस्ट्रेलिया, रूस, ब्राजील। नोट: इस संबंध में पांचवें स्थान पर थाईलैंड व छठे स्थान पर भारत है। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग के तत्वों का गलनांक उच्च होता है? चौदह, वर्ग चौदह। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग के तत्वों का गलनांक उच्च होता है? वर्ग चौदह। वर्ग चौदह कार्बन वर्ग, वर्ग चौदह कार्बन वर्ग के कार्बन वर्ग को आधुनिक आवर्त सारणी के पुराने स्वरूप में वर्ग सी फोर ए कहा जाता था। वर्ग चौदह कार्बन वर्ग को आधुनिक आवर्त सारणी के पुराने स्वरूप में वर्ग फोर ए कहा जाता था। आधुनिक आवर्त सारणी में सर्वाधिक उच्च गलनांक वाला तत्व कौन सा है? कार्बन। आधुनिक आवर्त सारणी में सर्वाधिक उच्च गलनांक वाला तत्व कौन सा है? कार्बन।
कार्बन एक अधातु है तथा आधुनिक आवर्त सारणी में सर्वाधिक उच्च गलनांक वाला तत्व है, परंतु सामान्य वायुमंडलीय दाब पर यह गलने की जगह ऊर्ध्वपातित ठोस से द्रव में ना बदलकर सीधे वाष्प गैस में बदल जाता जाना होता है, अर्थात इसे द्रव में परिवर्तित करने के लिए और अधिक दाब की आवश्यकता होती है। सामान्यतः वायुमंडलीय दाब पर सभी तत्व धातु व अधातु में सर्वाधिक गलनांक वाला तत्व टंगस्टन है। केवल धातुओं में सर्वाधिक गलनांक वाला तत्व की बात की जाए तो टंगस्टन ही है। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग का गलनांक सर्वाधिक निम्न होता है? वर्ग अठारह नोबल गैस। आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग का गलनांक सर्वाधिक निम्न होता है? वर्ग अठारह नोबल गैस। आधुनिक आवर्त सारणी में सर्वाधिक निम्न गलनांक वाला तत्व कौन सा? हीलियम। आधुनिक आवर्त सारणी में सर्वाधिक निम्न गलनांक वाला तत्व कौन सा? हीलियम। हीलियम एक अधातु है। धातुओं में सर्वाधिक निम्न गलनांक वाला तत्व मरकरी है। रासायनिक बंधन, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। जब विभिन्न तत्वों के परमाणु रासायनिक अभिक्रिया करके अपने इलेक्ट्रॉन के पुनर्वितरण, ग्रहण या त्याग या स्थानांतरण अथवा साझेदारी के जरिए आपस में एक विशेष प्रकार के बंध का निर्माण करते हैं तो इस बंध को क्या कहते हैं? रासायनिक बंधन। जब विभिन्न तत्वों के परमाणु रासायनिक अभिक्रिया करके अपने इलेक्ट्रॉनों का पुनर्वितरण, ग्रहण, त्याग या स्थानांतरण अथवा साझेदारी के जरिए आपस में एक विशेष प्रकार के बंध का निर्माण करते हैं तो इस बंध को क्या कहते हैं? रासायनिक बंधन। रासायनिक बंधन मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? तीन। रासायनिक बंधन मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? तीन। जब परमाणुओं के बीच बंध का निर्माण इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है तो इस प्रकार के बंधन को क्या कहते हैं? वैद्युत संयोजक बंधन। जब परमाणुओं के बीच बंध का निर्माण इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है तो इस प्रकार के बंधन को क्या कहते हैं? वैद्युत संयोजक बंधन। जब परमाणुओं के बीच बंध का निर्माण इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से होती है तो इस प्रकार के बंधन को क्या कहते हैं? सहसंयोजक बंधन। जब परमाणुओं के बीच बंध का निर्माण इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से होती है तो इस प्रकार के बंधन को क्या कहते हैं? सहसंयोजक बंधन। जब परमाणुओं के बीच बंध का निर्माण एक इलेक्ट्रॉन जोड़ी की साझेदारी से होती है तथा यह इलेक्ट्रॉन जोड़ी सिर्फ एक ही परमाणु द्वारा प्रदत्त होती है तो इस प्रकार के बंधन को क्या कहते हैं? उपसहसंयोजी बंधन। जब परमाणुओं के बीच बंध का निर्माण एक इलेक्ट्रॉन जोड़ी की साझेदारी से होती है तथा यह इलेक्ट्रॉन जोड़ी सिर्फ एक ही परमाणु द्वारा प्रदत्त होती है, इस प्रकार के बंधन को क्या कहते हैं? उपसहसंयोजी बंधन। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। जब किसी विद्युत ऋणात्मक परमाणु से जुड़ा हाइड्रोजन परमाणु किसी अन्य विद्युत ऋणात्मक परमाणु के साथ एक विशेष प्रकार के आकर्षण बल से बंध जाता है तो इस बंधन को क्या कहते हैं? हाइड्रोजन बंधन। जब किसी विद्युत ऋणात्मक परमाणु से जुड़ा हाइड्रोजन परमाणु किसी अन्य विद्युत ऋणात्मक परमाणु के साथ एक विशेष प्रकार के आकर्षण बल से बंध जाता है तो इस बंधन को क्या कहते हैं? हाइड्रोजन बंधन।
जब दो परमाणुओं की उपकक्षा ऑर्बिटल एक दूसरे से एक रैखिक अक्ष पर अतिव्यापन करते हैं तब दोनों परमाणुओं के बीच बने बंधन को क्या कहते हैं? सिग्मा बंधन। जब दो परमाणुओं की उपकक्षा ऑर्बिटल एक दूसरे से एक रैखिक अक्ष पर अतिव्यापन करते हैं तब दोनों परमाणुओं के बीच बने बंधन को क्या कहते हैं? सिग्मा बंधन। जब दो पर, परमाणु उपकक्षाओं के पार्श्व का अतिव्यापन होता है तो इससे निर्मित बंधन को क्या कहते हैं? पाई बंधन। जब दो परमाणु उपकक्षाओं के पार्श्व का अतिव्यापन होता है तो इससे बने निर्मित बंधन को क्या कहते हैं? पाई बंधन। वह घोलक जिनका परावैद्युत परावैद्युत स्थिरांक उच्च होता है क्या कहलाता है? जल। वह घोलक जिनका परावैद्युत स्थिरांक उच्च होता है क्या कहलाता है? जल। सोडियम क्लोराइड NaCl में कौन सा रासायनिक बंधन है? वैद्युत संयोजक बंधन। सोडियम क्लोराइड NaCl में कौन सा रासायनिक बंधन है? वैद्युत संयोजक बंधन। क्लोरीन अणु में कौन सा रासायनिक बंधन है? सहसंयोजक बंधन। क्लोरीन अणु में कौन सा रासायनिक बंधन है? सहसंयोजक बंधन। अब हम लोग देखेंगे ऑक्सीकरण अवकरण, बेसिक प्रश्न और उनके उत्तर। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें ऑक्सीजन अथवा अन्य विद्युत ऋणात्मक तत्वों का संयोग होता है या किसी यौगिक से हाइड्रोजन अथवा अन्य किसी विद्युत ऋणात्मक तत्वों का निष्कासन होता है या किसी यौगिक की परमाणु संयोजकता में वृद्धि होती है या किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या बढ़ती है या इलेक्ट्रॉन का क्षय होता है या किसी तत्व अथवा यौगिक में विद्युत ऋणात्मक परमाणुओं या मूलकों का अनुपात बढ़ जाता है या किसी यौगिक में विद्युत धनात्मक परमाणुओं या मूलकों का अनुपात कम हो जाता है, क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें किसी आयन पर धन आवेश बढ़ जाता है अथवा ऋण आवेश कम हो जाता है, क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें किसी आयन पर धन आवेश बढ़ जाता है अथवा ऋण आवेश कम हो जाता है, क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें कोई परमाणु अथवा आयन एक या अधिक इलेक्ट्रॉन का त्याग कर उच्च विद्युत धनात्मक अवस्था या निम्न विद्युत ऋणात्मक अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें कोई परमाणु अथवा आयन एक या अधिक इलेक्ट्रॉनों का त्याग कर उच्च विद्युत धनात्मक अथवा अवस्था या निम्न विद्युत ऋणात्मक अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं, क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण। वह संख्या जो किसी तत्व के किसी अन्य अणु के या आयन के किसी परमाणु पर आवेश धनात्मक या ऋणात्मक की संख्या बताती है, क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण संख्या। वह संख्या जो किसी तत्व के किसी अणु या आयन के किसी परमाणु पर आवेश आवेश धनात्मक या ऋणात्मक की संख्या बताती है, क्या कहलाती है? ऑक्सीकरण संख्या। वह पदार्थ जो किसी यौगिक में ऑक्सीजन अथवा अन्य विद्युत ऋणात्मक तत्वों को जोड़ता है अथवा हाइड्रोजन या विद्युत धनात्मक तत्वों को किसी यौगिक से निष्कासित करता है अथवा किसी दूसरे पदार्थ की ऑक्सीकरण संख्या बढ़ा देता है, क्या कहलाता है? ऑक्सीकारक। ऑक्सीकारक।
वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें हाइड्रोजन अथवा वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें हाइड्रोजन अथवा किसी अन्य विद्युत धनात्मक तत्वों का संयोग होता है या किसी यौगिक से ऑक्सीजन अथवा अन्य किसी विद्युत ऋणात्मक तत्वों का निष्कासन होता है या किसी यौगिक की परमाणु संयोजकता में कमी होती है या किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या घटती है या इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति होती है या किसी तत्व की यौगिक अथवा यौगिक में विद्युत धनात्मक परमाणुओं या मूलकों का अनुपात बढ़ जाता है अथवा किसी यौगिक में विद्युत ऋणात्मक परमाणुओं का मूलकों का अनुपात कम हो जाता है, क्या कहलाती है? अवकरण। अवकरण। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें किसी आयन पर धन आवेश घट जाता है या ऋण आवेश बढ़ जाता है, क्या कहलाती है? अवकरण। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें किसी आयन पर धन आवेश घट जाता है या ऋण आवेश बढ़ जाता है, क्या कहलाती है? अवकरण। वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें कोई परमाणु अथवा आयन एक या अधिक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके निम्न विद्युत धनात्मक अवस्था या उच्च विद्युत ऋणात्मक अवस्था में परिवर्तित हो जाता है, क्या कहलाती है? अवकरण। वह पदार्थ जो किसी यौगिक में हाइड्रोजन अथवा अन्य विद्युत धनात्मक तत्वों को जोड़ता है और ऑक्सीजन अथवा अन्य विद्युत ऋणात्मक तत्वों को किसी यौगिक से निष्कासित करता है अथवा किसी दूसरे पदार्थ की ऑक्सीकरण संख्या को घटा देता है, क्या कहलाता है? अवकारक। अब हम लोग सम्मिश्रित प्रश्न उत्तर पे आते हैं दोस्तों। वह वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण और अवकरण की क्रियाएं साथ साथ होती है, क्या कहलाती है? रेडॉक्स अभिक्रियाएं। वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण और अवकरण की क्रियाएं साथ साथ होती है, क्या कहलाती है? रेडॉक्स अभिक्रिया। लोहे पर जंग लगना किस प्रकार की प्रक्रिया है? ऑक्सीकरण। लोहे पर जंग लगना किस प्रकार की प्रक्रिया है? ऑक्सीकरण। अब हम लोग देखेंगे दोस्तों अम्ल, भस्म एवं लवण, बेसिक प्रश्न और उनके उत्तर। वैसे यौगिक पदार्थ जिसमें एक या एक से अधिक विस्थापनशील हाइड्रोजन परमाणु हो और जिन्हें धातु या धातु समूह द्वारा आंशिक या पूर्ण रूप से विस्थापित करने पर लवण बनते हो तथा जल में घुलकर धनात्मक हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हो, क्या कहलाते हैं? अम्ल। वैसे यौगिक पदार्थ जिसमें एक या एक से अधिक विस्थापनशील हाइड्रोजन परमाणु हो और जिन्हें धातु या धातु समूह द्वारा आंशिक या पूर्ण रूप से विस्थापित करने पर लवण बनते हो तथा जो जल में घुलकर धनात्मक हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करते हो, क्या कहलाते हैं? अम्ल। आधुनिक संकल्पना के अनुसार वैसे पदार्थ जो किसी दूसरे पदार्थ को प्रोटॉन प्रदान करने की क्षमता रखते हो अथवा जिसमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी स्वीकार करने की प्रवृत्ति हो, क्या कहलाते हैं? अम्ल। आधुनिक संकल्पना के अनुसार वैसे पदार्थ जो किसी दूसरे पदार्थ को प्रोटॉन प्रदान करने की क्षमता रखते हो अथवा जिसमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी स्वीकार करने की प्रवृत्ति हो, क्या कहलाते हैं? अम्ल। अम्ल स्वाद में किस प्रकार के होते हैं? खट्टे। अम्ल स्वाद में किस प्रकार के होते हैं? खट्टे। सभी अम्लों का जलीय विलयन नीले ब्लू लिटमस पत्र तथा मेथिल ऑरेंज को किस रंग में बदल देता है? लाल। सभी अम्लों का जलीय विलयन नीले ब्लू लिटमस पत्र तथा मेथिल ऑरेंज को किस रंग में बदल देता है? लाल।
अम्ल तेज सक्रिय धातुओं के साथ क्रिया करके क्या बनाते हैं? लवण। अम्ल तेज सक्रिय धातुओं के साथ क्रिया करके क्या बनाते हैं? लवण। अम्ल तेज सक्रिय धातुओं के साथ क्रिया करके क्या मुक्त करते हैं? Hydrogen gas. अम्ल तेज सक्रिय धातुओं के साथ क्रिया करके क्या मुक्त करते हैं? Hydrogen gas. भस्म व क्षार से प्रतिक्रिया कर अम्ल क्या देते हैं? लवण व जल। भस्म व क्षार से प्रतिक्रिया कर अम्ल क्या देते हैं? लवण व जल। अच्छे व प्रबल अम्ल होते हैं विद्युत के सुचालक। अच्छे व प्रबल अम्ल होते हैं विद्युत के सुचालक। पदार्थ तथा उसमें पाए जाने वाला अम्ल। नींबू, नींबू में साइट्रिक अम्ल, नींबू में साइट्रिक अम्ल, कच्चा सेब मौलिक अम्ल, कच्चे सेब में मौलिक अम्ल, इमली में टार्टरिक अम्ल, इमली में टार्टरिक अम्ल। सोडा वाटर, सोडा वाटर में कार्बोनिक अम्ल, सोडा वाटर में कार्बोनिक अम्ल, अंगूर में टार्टरिक अम्ल, अंगूर में टार्टरिक अम्ल। खट्टे दूध दही में लैक्टिक अम्ल, खट्टे दूध दही में लैक्टिक अम्ल, संतरा में साइट्रिक अम्ल, संतरा में साइट्रिक अम्ल, नारंगी में साइट्रिक अम्ल, नारंग, नारंगी में साइट्रिक अम्ल, सिरका में एसिटिक अम्ल, सिरका में एसिटिक अम्ल, पेय पदार्थ में कार्बोनिक अम्ल, पेय पदार्थ में कार्बोनिक अम्ल, अचार में एसिटिक अम्ल, अचार में एसिटिक अम्ल, दुर्गंध युक्त मक्खन ब्यूटेरिक अम्ल, दुर्गंध युक्त मक्खन में ब्यूटेरिक अम्ल। चींटी के डंक स्टिंग, बिच्छू के डंक तथा मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? फॉर्मिक अम्ल। चींटी के डंक, बिच्छू के डंक तथा मधुमक्खी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? फॉर्मिक अम्ल। फॉर्मिक अम्ल को ही मिथेनोइक अम्ल भी कहते हैं। खाना पचाने में किस अम्ल का उपयोग होता है तथा यह अम्ल शरीर के किस भाग में पाया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल आमाशय में। खाना पचाने में किस अम्ल का उपयोग होता है तथा यह अम्ल शरीर के किस भाग में पाया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल आमाशय में। सोना तथा चांदी जैसी कीमती धातुओं के निष्कर्षण तथा शुद्धिकरण में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? नाइट्रिक अम्ल। सोना तथा चांदी जैसी कीमती धातुओं के निष्कर्षण में तथा शुद्धिकरण में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? नाइट्रिक अम्ल। धातुओं की सोल्डरिंग, टांका लगाने, टिनिंग, रांगे से परत चढ़ाने तथा और गैल्वेनाइजेशन, आयरन, आयरन और जिंक की परत चढ़ाने की क्रिया से पूर्व धातुओं की सफाई में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तांबे, पीतल अथवा कांस्य धातुओं पर नक्काशी और नाम लिखने के काम में किस अम्ल का प्रयोग होता है? नाइट्रिक अम्ल। तांबे, पीतल अथवा कांस्य धातुओं पर नक्काशी और नाम लिखने में किस काम आने में किस अम्ल का प्रयोग होता है? नाइट्रिक अम्ल। उर्वरकों, उर्वरकों, विभिन्न प्रकार के विस्फोटकों, इत्रों, रंग, दवाओं, रेयन, कृत्रिम सिल्क, प्लास्टिक, कागज, डिटर्जेंट आदि बनाने में किस अम्ल का प्रयोग होता है? नाइट्रिक या सल्फ्यूरिक अम्ल। उर्वरकों, विभिन्न प्रकार के विस्फोटकों, इत्रों, रंग, रंग, दवाओं, रेयन, कृत्रिम सिल्क, प्लास्टिक, कागज, डिटर्जेंट आदि बनाने में किस अम्ल का प्रयोग होता है? नाइट्रिक या सल्फ्यूरिक अम्ल। कपड़े से धब्बे हटाने के लिए किस अम्ल का प्रयोग होता है? ऑक्सैलिक अम्ल। कपड़े से धब्बे हटाने के लिए किस अम्ल का प्रयोग होता है? ऑक्सैलिक अम्ल।
पेट्रोलियम शोधक यंत्रों तथा बैटरियों में किस अम्ल का प्रयोग होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। पेट्रोलियम शोधक यंत्रों तथा बैटरियों में किस अम्ल का प्रयोग होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। ऐसे यौगिक जो अम्ल से प्रतिक्रिया कर लवण एवं जल देता है क्या कहलाते हैं? भस्म। ऐसे यौगिक जो अम्ल से प्रतिक्रिया कर लवण एवं भस्म जल देते हैं क्या कहलाते हैं? भस्म। आधुनिक संकल्पना के अनुसार ऐसे यौगिक जिनमें प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता अथवा जिनमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी प्रदान करने की क्षमता हो क्या कहलाते हैं? भस्म। आधुनिक संकल्पना के अनुसार ऐसे यौगिक जिनमें प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता है अथवा जिनमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी प्रदान करने की क्षमता होती है क्या कहलाती है? भस्म। भस्म कितने प्रकार के होते हैं? कौन कौन? दो, जल में विलय व जल में अविलय। भस्म कितने प्रकार के होते हैं? कौन कौन? दो, जल में विलय और जल में अविलय। वैसे भस्म जो जल में विलय है क्या कहलाते हैं? क्षार। वैसे भस्म जो जल में विलय है क्या कहलाते हैं? क्षार। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड किस प्रकार के भस्म है? जल में विलय। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड व सोडियम हाइड्रोक्साइड किस प्रकार के भस्म है? जल में विलय। जिंक ऑक्साइड व कॉपर हाइड्रोक्साइड किस प्रकार के भस्म है? जल में अविलय। जिंक ऑक्साइड और कॉपर हाइड्रोक्साइड किस प्रकार के भस्म है? जल में अविलय। लाल लिटमस पत्र को, लाल लिटमस पत्र को भस्म किस रंग में बदल देता है? नीला रंग में। लाल लिटमस पत्र को भस्म किस रंग में बदल देता है? नीला रंग में। भस्म स्वाद में किस प्रकार का होता है? तीखा या कड़वा। भस्म स्वाद में किस प्रकार का होता है? तीखा या कड़वा। भस्म मिथाइल ऑरेंज को किस प्रकार, किस रंग में बदल देता है? पीला। भस्म मिथाइल ऑरेंज को किस रंग में बदल देता है? पीला। अम्ल से प्रतिक्रिया कर भस्म क्या देता है? लवण व जल। अम्ल से प्रतिक्रिया कर भस्म क्या देता है? लवण व जल। प्रबल भस्म होता है विद्युत का सुचालक। प्रबल भस्म होता है विद्युत का सुचालक। साबुन बनाने में मुख्यतः किन भस्मों का प्रयोग किया जाता है? N A O H K O H. साबुन बनाने में मुख्यतः किन भस्मों का प्रयोग किया जाता है? N A O H K O H. हमारे पेट में अम्लता बढ़ जाने पर इस, इसे दूर करने के लिए किन भस्मों का उपयोग एंटासिड अम्ल या एसिड से क्रिया कर उसके प्रभाव को कम करने वाले के रूप में करते हैं? मैग्नीशियम या एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। हमारे पेट में अम्लता बढ़ जाने पर इसे दूर करने के लिए किन भस्मों का उपयोग एंटासिड, एंटी एसिड अम्ल या एसिड से क्रिया कर उसके प्रभाव को कम करने के रूप में करते हैं? मैग्नीशियम या aluminium hydroxide. Carbon dioxide gas को अवशोषित करने में किस भस्म का उपयोग किया जाता है? Potassium hydroxide. Carbon dioxide gas को अवशोषित करने में किस भस्म का उपयोग किया जाता है? Potassium hydroxide. पेट्रोलियम के शुद्धिकरण तथा कागज व कपड़ा बनाने में किस भस्म का उपयोग होता है? Sodium hydroxide. पेट्रोलियम के शुद्धिकरण अथवा कागज व कपड़ा बनाने में किस भस्म का उपयोग होता है? Sodium hydroxide. घरों में चूना पोतने तथा गारा व प्लास्टर बनाने में किस भस्म का उपयोग होता है? Calcium hydroxide. घरों में चूना पोतने तथा गारा व प्लास्टर में किन भस्म का उपयोग होता है? Calcium hydroxide. पानी साफ करने में उपयोगी ब्लीचिंग पाउडर बनाने, कपड़ा के चमड़ा के ऊपर का बाल साफ करने, जल को मृदु बनाने तथा जल के आ, अम्ल के जलन पर मरहम पट्टी करने में किस भस्म का उपयोग होता है? Calcium hydroxide. पानी साफ करने में उपयोगी ब्लीचिंग पाउडर बनाने, चमड़ा के ऊपर का ऊपर का बाल साफ करने, जल को मृदु बनाने तथा अम्ल को जलन अम्ल के जलन पर मरहम पट्टी करने के लिए किस भस्म का उपयोग होता है? Calcium hydroxide. अम्ल और भस्म परस्पर रासायनिक क्रिया कर एक दूसरे को संतुलित करते हुए अपने से भिन्न अर्थात अर्थात जो अम्ल है ना भस्म, जिस यौगिक का निर्माण करते हैं उसे क्या कहते हैं? लवण। लवण। आधुनिक संकल्पना के अनुसार वह यौगिक जो धनात्मक आयन हाइड्रोजन को छोड़कर एवं ऋणात्मक आयन हाइड्रोक्साइड या ऑक्सीजन को छोड़कर ऑक्सीजन रखता है क्या कहलाता है? लवण। आधुनिक संकल्पना के अनुसार वह यौगिक जो धनात्मक आयन हाइड्रोजन को छोड़कर एवं ऋणात्मक आयन हाइड्रोक्साइड या ऑक्सीजन रखता है क्या कहलाता है? लवण। खाने के रूप में एवं अचार के संरक्षण सुरक्षा में लिए गए लवण किसका प्रयोग होता है? Sodium chloride. खाने के रूप में एवं अचार के संरक्षण के लिए किस लवण का उपयोग होता है? Sodium chloride. पेट की अम्लीयता एसिडिटी दूर करने के लिए बनाई जाने वाली दवाओं में किस लवण का प्रयोग होता है? Sodium bicarbonate. पेट की अम्लीयता एसिडिटी को दूर करने के लिए बनाई जाने वाली दवाओं में किस लवण का प्रयोग होता है? Sodium bicarbonate. साबुन, कांच, डिटर्जेंट पाउडर तथा कास्टिक सोडा जिसका उपयोग पेट्रोलियम के शुद्धिकरण, कपड़ा व कागज बनाने में होता है, में किस लवण का प्रयोग किया जाता है? Sodium carbonate. का साबुन, कांच, डिटर्जेंट पाउडर तथा कास्टिक सोडा जिसका उपयोग पेट्रोलियम के शुद्धिकरण, कपड़ा व कागज बनाने में होता है, में किस लवण का प्रयोग किया जाता है? Sodium carbonate. बेकिंग पाउडर, खाना फुलाने वाला पाउडर बनाने में किस लवण का प्रयोग होता है? Sodium bicarbonate. बेकिंग पाउडर, खाना फुलाने वाला पाउडर बनाने में किस लवण का प्रयोग होता है? Sodium bicarbonate. बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है sodium hydrogen carbonate. Baking soda का रासायनिक नाम है sodium hydrogen carbonate. Gun powder बारूद जिसका उपयोग विस्फोटकों तथा आतिशबाजी में होता है के निर्माण में किस लवण का प्रयोग होता है? Potassium nitrate. Potassium nitrate. उर्वरकों के निर्माण में तथा उर्वरकों के निर्माण तथा का, कांच उद्योग में किस लवण का प्रयोग होता है? Potassium nitrate. उर्वरकों के निर्माण तथा कांच उद्योग में किस लवण का प्रयोग होता है? Potassium nitrate. किस लवण का प्रयोग कृषि में कवकनाशियों के निर्माण में होता है? Copper sulphate. किस लवण का प्रयोग कृषि में कवकनाशी के निर्माण में होता है? Copper sulphate. इलेक्ट्रोप्लेटिंग, रंग रंगाई छपाई आदि में किस लवण का प्रयोग होता है? Copper sulphate. इलेक्ट्रोप्लेटिंग, रंगाई छपाई में किस लवण का प्रयोग होता है? Copper sulphate. जल को शुद्ध करने तथा रुधिर स्तंभन कटने पर बहते हुए खून को रोकने के लिए किस लवण का प्रयोग किया जाता है? पोट, पोटास एलम फिटकरी। जल को शुद्ध करने तथा रुधिर स्तंभन कटने पर बहते हुए खून को रोकने के लिए किस लवण का प्रयोग किया जाता है? पोटास एलम फिटकरी।
फोटोग्राफी में किस धातु के लवण का प्रयोग किया जाता है? सिल्वर। फोटोग्राफी में किस धातु के लवण का प्रयोग किया जाता है? सिल्वर। माचिस उद्योग में किस लवण का प्रयोग किया जाता है? पोटा, पोटासियम क्लोरेट। माचिस उद्योग में किस लवण का प्रयोग किया जाता है? Potassium chlorate. अपने रंग में परिवर्तन करके किसी विलयन के अम्लीयता या क्षारीयता बताने वाले यौगिकों को क्या कहते हैं? सूचक। अपने रंग में परिवर्तन करके किसी विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता बताने वाले यौगिक को क्या कहते हैं? सूचक। लिटमस पत्र तथा मिथाइल ऑरेंज क्या है? सूचक। लिटमस पत्र तथा मिथाइल ऑरेंज क्या है? सूचक। फिर है किसी विलयन की अम्लीयता, किसी विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता को व्यक्त करने के लिए जिस पैमाने का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? पीएच। किसी विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता को व्यक्त करने के लिए जिस पैमाने का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? पीएच। किसी विलयन में हाइड्रोजन आयनों के सांद्रण के व्युत्क्रम के लघुगणक को क्या कहते हैं? उस विलयन का पीएच। किसी विलयन में हाइड्रोजन आयनों के सांद्रण के व्युत्क्रम के लघुगणक को क्या कहते हैं? उस विलयन का पीएच। पीएच में पी सूचक पुमा पुसांस पोचेस का है, जो कि एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ होता है शक्ति तथा हाइड्रोजन एच आयन की सांद्रता को सूचित करता है। पीएच का पूरा नाम पोटेशियल ऑफ हाइड्रोजन होता है। आगे दोस्तों प्रमुख पदार्थ तथा उनका पीएच, प्रमुख पदार्थ तथा उनका पीएच। शुद्ध जल का पीएच सात होता है, शुद्ध जल का पीएच सात होता है। पीने का पानी का, पीने का पानी सिक्स पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव के बीच का होता है पीएच उसका। नल का जल का पीएच सिक्स पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फोर के बीच होता है। समुद्री खारा जल का सेवन पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फोर के बीच होता है। मानव लार का फाइव पॉइंट सिक्स से फाइव सेवन पॉइंट नाइन के बीच होता है। लार खाना खाने से पहले सेवन पॉइंट फोर होता है, लार खाना खाने के बाद फाइव पॉइंट एट हो जाता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच दस होता है। सो नींबू का रस का दो से तीन होता है पीएच। गाजर का रस का पाँच दशमलव एक जीरो से छः दशमलव चार जीरो होता है। टमाटर का रस का चार दशमलव एक से चार दशमलव छः होता है। कॉफ़ी का चार दशमलव पाँच से पाँच दशमलव पाँच होता है। मानव मूत्र सामान्य सिक्स पॉइंट जीरो होता है। मानव रक्त सेवन पॉइंट थ्री फाइव से सेवन पॉइंट फोर फाइव के बीच होता है। रक्त रहित वातित पे सिक्स पॉइंट जीरो होता है। शराब का टू पॉइंट एट से थ्री पॉइंट एट होता है। फिर है सोडियम हाइड्रोक्साइड का विलयन का चौदह होता है। सिरका का टू पॉइंट फोर से थ्री पॉइंट फोर के बीच होता है। और फिर मानव जठर रस का वन पॉइंट फाइव से थ्री पॉइंट फाइव के बीच होता है। मानव जठर रस का वन पॉइंट फाइव से थ्री पॉइंट फाइव के बीच होता है। दूध का सिक्स पॉइंट फाइव से सिक्स पॉइंट सेवन के बीच होता है। दूध का सिक्स पॉइंट फाइव से सिक्स पॉइंट सेवन के बीच होता है। ऊपर लिखित पीएच, ऊपर लिखित पीएच मान में आंशिक अंतर हो सकता है। पीएच पैमाने में कहाँ से कहाँ तक का अंक अंकित होते हैं? जीरो से चौदह। पीएच पैमाने में कहाँ से कहाँ तक का अंक अंकित होते हैं? जीरो से चौदह।
पीएच पैमाने का मध्य बिंदु उदासीन बिंदु कितने अंक पर स्थित होता है जिस अंक पर विलयन ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय? सात। पीएच पैमाने का मध्य बिंदु उदासीन बिंदु कितने अंक पर स्थित होता है जिस अंक पर विलयन ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय? सात। यदि किसी विलयन के पीएच का मान सात अंक से कम हो तो विलयन किस प्रकार का होगा? अम्लीय। यदि किसी विलयन का पीएच मान सात अंक से कम हो तो विलयन विलयन किस प्रकार का होगा? अम्लीय। यदि किसी विलयन के पीएच का मान सात अंक से अधिक है तो विलयन किस प्रकार का होगा? क्षारीय। यदि किसी विलयन का पीएच का मान सात अंक से अधिक हो तो विलयन किस प्रकार का होगा? क्षारीय। तो इस प्रकार दोस्तों अब हम लोग का सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर है। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर पहला कह रहा है रसायन रसायन रसायनों का राजा, रसायनों का राजा किस अम्ल को कहा जाता है? रसायनों का राजा किस अम्ल को कहा जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। रसायनों का राजा किस अम्ल को कहा जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। प्रबलता अधिक से कम की दृष्टि से अग्रलिखित तीन अम्लों हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल का क्रमशः कौन सा स्थान है? प्रथम, द्वितीय व तृतीय। प्रथम, द्वितीय व तृतीय। प्रबल प्रबलता अधिक से अधिक से कम की दृष्टि से अग्रलिखित अग्रलिखित तीन अम्लों में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल का क्रमशः कौन सा स्थान है? प्रथम, द्वितीय व तृतीय। प्रथम, द्वितीय व तृतीय। तीन अनुपात एक के अनुपात में तीन अनुपात एक के अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल के ताजे मिश्रण को क्या कहते हैं? अम्लराज। तीन अनुपात एक के अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल के ताजे मिश्रण को क्या कहते हैं? अम्लराज। हमारे शरीर का हमारे शरीर कितने पीएच रेंज के बीच कार्य करता है? सेवन पॉइंट जीरो से सेवन पॉइंट एट, सेवन पॉइंट जीरो से सेवन पॉइंट एट। वर्षा के जल की पीएच का मान कितने से कम हो जाता है तो वह अम्लीय वर्षा कहलाती है? फाइव पॉइंट सिक्स से। वर्षा के जल की पीएच का मान कितने से कम हो जाता है तो वह अम्लीय वर्षा कहलाती है? फाइव पॉइंट सिक्स से। हमारा उदर पेट कौन सा अम्ल उत्पन्न करता है जो उसे हानि पहुंचाए बिना भोजन के पाचन में सहायक होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। हमारा उदर पेट कौन सा अम्ल उत्पन्न करता है जो उसे हानि पहुंचाए बिना भोजन के पाचन में सहायक होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अपच की स्थिति में उदर अत्यधिक अत्यधिक मात्रा में अम्ल उत्पन्न करता है, जिसके कारण उदर में दर्द एवं जलन का अनुभव होता है। इस दर्द एवं जलन से मुक्त होने के लिए किसका उपयोग किया जाता है जो कि अम्ल की अधिक मात्रा को उदासीन करता है? एंटासिड जैसे क्षारकों का। अपच की स्थिति में उदर अत्यधिक मात्रा में अम्ल उत्पन्न करता है, जिसके कारण उदर में दर्द एवं जलन का अनुभव होता है। इस दर्द एवं जलन से मुक्त होने के लिए किसका उपयोग किया जाता है जो कि अम्ल की आधिक्य मात्रा को उदासीन करता है? एंटासिड जैसे क्षारकों का।
उदर में दर्द एवं जलन को दूर करने के लिए सामान्यतः किस एंटासिड का उपयोग किया जाता है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का। उदर में दर्द एवं जलन को दूर करने के लिए सामान्यतः किस एंटासिड का उपयोग किया जाता है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक दुर्बल क्षारक है जिसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक दुर्बल क्षारक है जिसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं। मुंह के पीएच का मान कितने से कम होने पर दांत का क्षय आरंभ प्रारंभ हो जाता है? 5.5 से। मुंह के पीएच का मान कितने से कम होने पर दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है? 5.5 से। हमारे शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है दांतों का इनेमल। हमारे शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है दांतों का इनेमल। दांतों का इनेमल दंतवल्क किस किस किससे बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट से। दांतों का इनेमल दंतवल्क किससे बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट से। दांतों का इनेमल जल में नहीं घुलता, लेकिन मुंह की पीएच का मान कितना से कम होने पर यह संक्षारित हो जाता है? 5.5। दांतों का इनेमल जल में नहीं घुलता, लेकिन मुंह का पीएच मान कितना से कम होने पर यह संक्षारित हो जाता है? 5.5। मुंह में बैक्टीरिया उपस्थित बैक्टीरिया भोजन के पश्चात मुंह में अवशिष्ट शेष बचा हुआ शर्करा एवं खाद्य पदार्थों का निम्नीकरण करके अम्ल उत्पन्न करते हैं। इससे बचने के लिए भोजन के बाद मुंह को अच्छी तरह सफाई करनी चाहिए तथा क्षारकीय दंत मंजन का उपयोग करना चाहिए, जो अम्ल की आधिक्य मात्रा को उदासीन कर दंत क्षय को रोकता है। आगे है दोस्तों, अम्ल अम्लता और क्षारीयता को मापने के लिए पीएच की अवधारणा सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत की थी? S P L Sorensen. S P L Sorensen. अम्ल अम्लता और क्षारीयता को मापने के लिए के पैमाना पीएच की अवधारणा सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत की थी? S P L Sorensen. Soren Peder Lauritz Sorensen Denmark के रसायनज्ञ थे, जिन्होंने 1909 ईस्वी में कार्ल्सबर्ग प्रयोगशाला कोपेनहेगन डेनमार्क में अपनी इस अवधारणा को की प्रस्तुत किया था। रासायनिक उद्योग में किसे रसायनों का राजा माना जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल को। रासायनिक उद्योग में किसे रसायनों का राजा माना जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल को। अध्याय आठ विलयन बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। दो या दो से अधिक पदार्थों के परस्पर मिश्रण से जो समांग मिश्रण वैसा मिश्रण जिसके प्रत्येक भाग के गुण व संगठन समान होते हैं प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? विलयन। दो या दो से अधिक पदार्थों के परस्पर मिश्रण से दो समांग मिश्रण वैसे मिश्रण जिनके प्रत्येक भाग के गुण व संगठन समान होते हैं प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? विलयन। ठोस और ठोस का विलयन, कॉपर और टीन का विलयन। ठोस और ठोस का विलयन, कॉपर और टीन का विलयन। विलयन के प्रकार ठोस और ठोस और द्रव का विलयन, पानी और चीनी का विलयन, ठोस और कपूर का विलयन, वायु कपूर और वायु का विलयन, द्रव तथा ठोस का विलयन। ये सभी विलयन जो है ना, गैस और गैस का विलयन वायु, गैस और गैस का विलयन वायु, ठोस और गैस का विलयन कपूर व वायु, द्रव और ठोस का विलयन पारा और लेड का विलयन, द्रव और द्रव का विलयन जल और अल्कोहल का विलयन, द्रव और गैस का विलयन जल और कार्बन डाइऑक्साइड का विलयन, गैस और गैस ठोस का विलयन धुआं, गैस और द्रव का विलयन कोहरा बादल, गैस और गैस का विलयन वायु।
किसी विलयन में जो पदार्थ अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में होता है उसे क्या कहते हैं? विलायक। किसी विलयन में जो पदार्थ अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में होता है उसे क्या कहते हैं? विलायक। किसी विलयन में जो पदार्थ अपेक्षाकृत कम मात्रा में होता है उसे क्या कहते हैं? विलेय। किसी विलयन में जो पदार्थ अपेक्षाकृत कम मात्रा में होता है उसे क्या कहते हैं? विलेय। जल हो गया विलायक और विलेय हो गया नमक, चीनी, फिटकरी, अल्कोहल। एसीटोन हो गया विलायक और विलेय हो गया वार्निश, रेयन, सेल्यूलोज, कृत्रिम रेशम। अल्कोहल हो गया विलायक, इसमें विलय हो गया वार्निश, पॉलिश, कपूर, आयोडीन, चमड़ा, लाख। ईथर हो गया विलायक और विलयन विलय हो गया इसमें चर्बी, मोम, तेल। कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया विलायक और इसमें विलय हो गया तेल, वसा, घी, मोम। नेफ्था हो गया विलायक और इसमें विलय हो गया रबर। तारपीन हो गया विलायक और इसमें विलय हो गया पेंट व रेजिन। कार्बन डाइऑक्साइड हो गया विलायक और इसमें विलय हो गया गंधक, फास्फोरस। किसी निश्चित ताप और दाब पर 100 ग्राम विलायक में घुलने वाली विलेय की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं? विलेय की विलायक में विलेयता। किसी निश्चित ताप और दाब पर 100 ग्राम विलायक में घुलने वाली विलेय की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं? विलेय की विलायक में विलेयता। विलेय पदार्थ की विलायक विलायक में विलेयता विलेय की मात्रा गुना 100 भागा विलायक की मात्रा। किसी पदार्थ की विलायक में विलेयता विलायक तथा विलेय की प्रकृति के साथ साथ किस पर निर्भर करती है? विलायक के ताप व दाब पर। विलायक की ताप व दाब पर। किसी विलयन की सांद्रता किस पर निर्भर करती है? विलेय व विलायक की मात्रा पर। किसी विलयन की सांद्रता किस पर निर्भर करती है? विलेय और विलायक की मात्रा पर। यदि किसी विलयन में विलायक की मात्रा विलेय से बहुत अधिक होती है तो विलयन क्या कहलाता है? तनु विलयन। यदि किसी विलयन में विलायक की मात्रा विलेय से बहुत अधिक होता है तो विलयन क्या कहलाता है? तनु विलयन। यदि किसी विलयन में विलेय पदार्थ की मात्रा अपेक्षाकृत अधिक होता है तो विलयन को क्या कहते हैं? सांद्र विलयन। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। विभिन्न औषधियों जैसे टिंचर आयोडीन, आयोडेक्स आदि बनाने के लिए किसका विलयन उपयोग में लाया जाता है? आयोडीन व स्पिरिट। विभिन्न औषधियों औषधियाँ जैसे टिंचर आयोडीन, आयोडेक्स आदि बनाने के लिए किसका विलयन उपयोग में लाया जाता है? आयोडीन व स्पिरिट। ड्राई क्लीनिंग निर्जल धुनाई के लिए किस विलयन का प्रयोग किया जाता है? बेंजीन व पेट्रोल। ड्राई क्लीनिंग निर्जल धुनाई के लिए किस विलयन का प्रयोग किया जाता है? बेंजीन व पेट्रोल। साइकिल का पंक्चर जोड़ने में किसका विलयन प्रयोग में लाया जाता है? रबर व नेफ्था। साइकिल का पंक्चर जोड़ने के लिए किसका विलयन प्रयोग में लाया जाता है? रबर व नेफ्था। वैसा विलयन जो अम्ल या क्षार की साधारण मात्राओं को अपनी प्रभावी अम्लता या क्षारता में पर्याप्त परिवर्तन किए बिना अवशोषित कर लेता है उसे क्या कहते हैं? Buffer solutions. वैसा विलयन जो कि अम्ल या क्षार की साधारण मात्राओं को अपनी प्रभावी अम्लता या क्षारता में पर्याप्त परिवर्तन किए बिना अवशोषित कर लेता है उसे क्या कहते हैं? Buffer solutions.
सोडियम एसीटेट व एसिटिक एसिड का विलयन किस प्रकार का विलयन का उदाहरण है? Buffer solutions. सोडियम एसीटेट व एसिटिक एसिड का विलयन किस प्रकार के विलयन का उदाहरण है? Buffer solutions. विलायक में किसे सार्वत्रिक विलायक यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं? जल। विलायक में किसे सार्वत्रिक विलायक यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं? जल। ताप बढ़ाने पर ठोस पदार्थों की विलेयता पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ती है। ताप बढ़ाने पर ठोस पदार्थों की विलेयता पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ती है। चैप्टर नाइन उत्प्रेरण, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। वह रासायनिक वह रासायनिक प्रक्रिया जिसके वेग को उसमें आ, कोई अन्य विशेष पदार्थ जिसका गुण धर्म व संरचना रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप अप्रभावित रहता है मिलाकर बढ़ा दिया जाता है, क्या कहलाती है तथा वह विशेष पदार्थ क्या कहलाता है? उत्प्रेरण व उत्प्रेरक। वह रासायनिक क्रिया जिसके वेग को उसमें कोई अन्य विशेष पदार्थ जिसका गुण धर्म व संरचना रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप अप्रभावित रहता है मिलाकर बढ़ा दिया जाता है, क्या कहलाती है? उत्प्रेरण। तथा वह विशेष पदार्थ क्या कहलाता है? उत्प्रेरक। उत्प्रेरक की खोज का श्रेय किस रसायनज्ञ को है? जॉन्स जैकब बर्जेलियस को। उत्प्रेरक की खोज का श्रेय किस रसायनज्ञ को है? जॉन्स जैकब बर्जेलियस को, स्वीडन के थे। उत्प्रेरकों का उपयोग वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में निकिल, वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में निकिल, अल्कोहल से ईथर बनाने में गर्म एलुमिना, अल्कोहल से ईथर बनाने में गर्म एलुमिना, शक्कर सुक्रोज से ग्लूकोज व फ्रक्टोज बनाने में इन्वर्टेज एंजाइम, शक्कर सुक्रोज से ग्लूकोज व फ्रक्टोज बनाने में इन्वर्टेज एंजाइम, शक्कर से सिरका बनाने में माइकोडर्मा एसिडी एसिटी, शक्कर से सिरका बनाने में माइकोडर्मा एसिटी, दूध से लैक्टिक अम्ल बना, बनाने में लैक्टिक वैसिली, दूध से लैक्टिक अम्ल बनाने में लैक्टिक वैसिली, एंजाइम ग्लूकोज से एथिल शराब बनाने में एंजाइम जाइमेज एंजाइम ग्लूकोज से एथिल शराब बनाने में। अब है दोस्तों अध्याय दस, अपरूपता, कार्बन और उसके यौगिक बेसिक प्रश्न और उनके उत्तर। किसी भी तत्व के विभिन्न रूपों में पाए जाने पाए जाने को तथा उसके प्रत्येक रूप को वैज्ञानिक भाषा में क्रमशः क्या कहते हैं? अपरूपता, अपरूप। किसी भी तत्व के विभिन्न रूपों में पाए जाने को तथा उसके प्रत्येक रूप को वैज्ञानिक भाषा में क्रमशः क्या कहते हैं? अपरूपता, अपरूप। अपरूपता एलिट्रॉपी प्रदर्शित करने वाले तत्व के विभिन्न रूपों के रासायनिक गुण होते हैं समान। अपरूपता एलिट्रॉपी प्रदर्शित प्रदर्शित करने वाले विभिन्न तत्वों के रासायनिक गुण होते हैं समान। अपरूप तत्वों के विभिन्न रूपों में के भौतिक गुण होते हैं भिन्न। अपरूप तत्वों के विभिन्न रूपों के भौतिक गुण होते हैं भिन्न। अपरूपता प्रदर्शित करने वाले कुछ तत्वों का उदाहरण दें।
S, sulphur, potassium, P, phosphorus, फिर tin, sulphur, phosphorus, tin, carbon और फिर सिलिकॉन। कार्बन क्या है? कार्बन एक अधातु है। कार्बन क्या है? कार्बन एक अधातु है। कार्बन की परमाणु संख्या कितनी है तथा इसे आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग समूह में रखा गया है? छः, चौदह। कार्बन की परमाणु संख्या कितनी है तथा इसे आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग समूह में रखा गया है? कार्बन का परमाणु संख्या छः है तथा इसे आधुनिक आवर्त सारणी के वर्ग चौदह में रखा गया है। कार्बन को आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त में रखा गया है? प्रथम। कार्बन को आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त में रखा गया? प्रथम। रसायन क्षेत्र की अग्रणी व नियामक संस्थान International Union of Pure and Applied Chemistry तथा एनसीईआरटी की दसवीं की विज्ञान की पुस्तक पृष्ठ संख्या छियानवे में दिए गए कुछ आधुनिक आवर्त सारणी के चित्र के अनुसार अब उपवर्गों का उल्लेख नहीं होता है। पूर्व में जब उपवर्गों का उल्लेख होता था या फोर ए वर्ग तथा प्रथम आवर्त में रखा जाता था। कार्बन के दो मुख्य अपरूप कौन कौन है? हीरा व ग्रेफाइट। कार्बन के दो मुख्य अपरूप कौन कौन है? हीरा व ग्रेफाइट। शुद्ध हीरा होता है पारदर्शक व रंगहीन। शुद्ध हीरा होता है पारदर्शक व रंगहीन। हीरा कुचालक होता है ताप ताप एवं विद्युत का। हीरा कुचालक होता है ताप एवं विद्युत का। हीरे के रव, रवों का आकार किस प्रकार का होता है? घन। हीरे के रवों का आकार किस प्रकार का होता है? घन। हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? Two point four one seven. हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? Two point four one seven. हीरे के बहुत अधिक चमकने का क्या कारण है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। हीरे के बहुत अधिक चमकने का क्या कारण है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। शीशा काटने में, चट्टानों में छेद करने में, पत्थरों पर पॉलिश करने में किस प्रकार के हीरे का प्रयोग किया जाता है? काला। शीशा काटने में, चट्टानों में छेद करने में, पत्थरों पर पॉलिश करने में किस प्रकार के हीरा का प्रयोग किया जाता है? काला। हीरा का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? 3.53 ग्राम पर क्यूब सेंटीमीटर। हीरा का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? 3.53 ग्राम प्रति क्यूब सेंटीमीटर। ग्रेफाइट होता है विद्युत का सुचालक। ग्रेफाइट होता है विद्युत का सुचालक। ग्रेफाइट का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? 2.26 ग्राम पर क्यूब सेंटीमीटर। ग्रेफाइट का अपेक्षित घनत्व होता है 2.26 पर ग्राम ग्राम पर क्यूब सेंटीमीटर। ग्रेफाइट को कागज पर रगड़ने से किस रंग का निशान बन जाता है? काला। ग्रेफाइट को कागज पर रगड़ने पर किस रंग का निशान बन जाता है? काला। ग्रेफाइट को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? काला सीसा। ग्रेफाइट को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? काला सीसा। ग्रेफाइट का उपयोग क्या बनाने में किया जाता है? पेंसिल व पेंट। ग्रेफाइट का उपयोग क्या बनाने में किया जाता है? पेंसिल व पेंट। ग्रेफाइट का उपयोग किस रूप में किया जाता है? इलेक्ट्रोड व स्नेहक। ग्रेफाइट का उपयोग किस रूप में किया जाता है? इलेक्ट्रोड व स्नेहक। फिर सम्मिश्रित प्रश्न होता है, दुनिया की सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ किसे माना गया है जो किसी भी द्रव में नहीं घुलता तथा जिस पर अम्ल, क्षार तथा आदि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता? हीरा। दुनिया के सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ किसे माना गया है जो किसी भी द्रव में नहीं घुलता है तथा जिस पर अम्ल, क्षार आदि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता? हीरा। कार्बन एवं हाइड्रोजन के यौगिकों को यौगिक को क्या कहते हैं? हाइड्रोकार्बन। कार्बन एवं हाइड्रोजन के यौगिक को क्या कहते हैं? हाइड्रोकार्बन।
हाइड्रोकार्बन का मुख्य प्राकृतिक स्रोत क्या है? पेट्रोलियम पदार्थ। हाइड्रोकार्बन के मुख्य प्राकृतिक स्रोत क्या है? पेट्रोलियम पदार्थ। हाइड्रोकार्बन के उदाहरण है मीथेन व बेंजीन। मीथेन बेंजीन हाइड्रोकार्बन के उदाहरण है मीथेन बेंजीन। दो या दो से अधिक वे यौगिक, दो या दो से अधिक वे यौगिक जिनके अणुसूत्र समान परंतु भौतिक व एवं रासायनिक गुण भिन्न भिन्न होते हैं, एक दूसरे के क्या कहलाते हैं तथा इस घटना गुण को क्या कहते हैं? समावयवी समावयवता। यौगिकों के बीच समावयवता पाए जाने का कारण परमाणुओं के बीच भिन्न बंध व प्रबंध है। बहुलीकरण व प्लास्टिक, बहुलीकरण व प्लास्टिक बेसिक, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। वह अभिक्रिया जिसमें किसी यौगिक के दो या दो से अधिक अणु आपस में जुड़कर कोई अधिक अणुभार वाला बड़ा अणु बनाते हैं, क्या कहलाती है? बहुलीकरण। वह अभिक्रिया जिसमें किसी यौगिक के दो या दो से अधिक अणु आपस में जुड़कर कोई अधिक अणुभार वाला बड़ा अणु बनाते हैं, क्या कहलाती है? बहुलीकरण। बहुलीकरण में भाग लेने वाले अणुओं को क्या कहा जाता है? एकलक मोनोमर। बहुलीकरण में भाग लेने वाले अणुओं को क्या कहा जाता है? एकलक मोनोमर। बहुलीकरण की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पाद को कहते हैं बहुलक पॉलीमर। बहुलीकरण की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पाद को कहते हैं बहुलक पॉलीमर। बहुलक का अणुभार मूल यौगिकों के अणुभार का होता है गुणक। बहुलक का अणुभार मूल यौगिकों के अणुभार का होता है गुणक। प्राकृतिक बहुलक के उदाहरण है स्टार्च व सेल्यूलोज। प्राकृतिक बहुलक के उदाहरण है स्टार्च व सेल्यूलोज। बहुत से हाइड्रोकार्बन जैसे एथिलीन, प्रोपिलीन आदि बहुलिक बहुलकीकरण की क्रिया के पश्चात जो उच्च बहुलक बनाते हैं उसे क्या कहा जाता है? प्लास्टिक। बहुत से हाइड्रोकार्बन जैसे एथिलीन, प्रोपिलीन आदि बहुलकीकरण की क्रिया के पश्चात जो उच्च बहुलक बनाते हैं उसे क्या कहा जाता है? प्लास्टिक। प्लास्टिक कितने प्रकार का होता है? कौन कौन? दो, प्राकृतिक व कृत्रिम। प्लास्टिक कितने प्रकार का होता है? कौन कौन? दो, प्राकृतिक व कृत्रिम। प्ला, प्राकृतिक प्लास्टिक जो कि गर्म किए जाने पर मुलायम तथा ठंडा किए जाने पर कठोर हो जाता है का एक उत्तम उदाहरण है लाख। प्राकृतिक प्लास्टिक जो गर्म किए जाने पर मुलायम तथा ठंडा किए जाने पर कठोर हो जाता है का एक उत्तम उदाहरण है लाख। खिलौने, बोतल, बाल्टी, पाइप, तार के ऊपर के आवरण, पैकिंग, थालियाँ, थैलियाँ आदि के बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है? Polythene plastic. खिलौने, बोतल, बाल्टी, पाइप, तार के ऊपर के आवरण, पैकिंग, थैलियाँ आदि बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है? Polythene plastic. पॉलीथीन प्लास्टिक किस हाइड्रोकार्बन को उच्च ताप व उच्च दाब पर बहुलकीकरण के फलस्वरूप प्राप्त किया जाता है? एथिलीन। पॉलीथीन प्लास्टिक किस हाइड्रोकार्बन के को उच्च ताप व उच्च दाब पर बहुलकीकरण के फलस्वरूप प्राप्त किया जाता है? एथिलीन। पतली चादरें, फिल्म, बरसाती सीट कवर, पर्स आदि बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है? Polyvinyl chloride. पतली चादरें, फिल्म, बरसाती सीट कवर, पर्स आदि बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है? Polyvinyl chloride. Polyvinyl chloride PVC plastic किस हाइड्रोकार्बन के बहुलकीकरण से प्राप्त होता है? Vinyl chloride. Polyvinyl chloride PVC plastic किस हाइड्रोकार्बन के बहुलकीकरण से प्राप्त होता है? Vinyl chloride. अम्ल रखने की बोतलों व सेलों के कवर आदि बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है? पॉलीस्टाइरीन।
पॉलीस्टायरोन। अम्ल रखने की बोतलों व सेलों की कवर आदि बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है? पॉलीस्टायरोन। पॉलीस्टायरोन प्लास्टिक किस हाइड्रोकार्बन के बहुलकीकरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है? Phenyl ethylene. पॉलीस्टायरोन प्लास्टिक किस हाइड्रोकार्बन के बहुलकीकरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है? Phenyl ethylene. Phenyl ethylene को स्टायरोन भी कहा जाता है। फेनिल एथिलीन को स्टायरोन भी कहा जाता है। रेडियो टेलीविजन के आवरण बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है? बैकेलाइट। रेडियो टेलीविजन के कवर बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है? बैकेलाइट। बैकेलाइट प्लास्टिक किस हाइड्रोकार्बन के बहुलकीकरण से प्राप्त होता है? फिनॉल व फॉर्मेल्डिहाइड। बैकेलाइट प्लास्टिक किस हाइड्रोकार्बन के बहुलकीकरण से प्राप्त होता है? फिनॉल व फॉर्मेल्डिहाइड। सजावट करने वाली वस्तुओं को बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है? यूरिया और फॉर्मेल्डिहाइड। सजावट करने वाली वस्तुओं को बनाने में किस प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है? यूरिया और फॉर्मेल्डिहाइड। यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड प्लास्टिक किसके जलीय विलयन को गर्म करके बनाया जाता है? यूरिया व फॉर्मेल्डिहाइड। यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड प्लास्टिक किसके जलीय विलयन को गर्म करके बनाया जाता है? यूरिया व फॉर्मेल्डिहाइड। रबर क्या है? रबर एक बहुलक है। रबर क्या है? रबर बहुलक है। रबर कितने प्रकार के होते हैं? दो। रबर कितने प्रकार के होते हैं? दो। प्राकृतिक रबर किससे बनता है? पेड़ों के पेड़ों से निकलने वाले लेटेक्स से। प्राकृतिक रबर किससे बनता है? पेड़ों से निकलने वाले लेटेक्स से। प्राकृतिक रबर किस प्राकृतिक रबर किस हाइड्रोकार्बन का एक बहुलक होता है? आइसोप्रीन। प्राकृतिक रबर किस एक हाइड्रोकार्बन का बहुलक होता है? आइसोप्रीन। चूंकि चूंकि प्राकृतिक रबड़ चूंकि प्राकृतिक रबर काफ़ी मुलायम होता है, अतः इसे कठोर बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है ताकि इसका उपयोग ट्यूब, टायर आदि बनाने में किया जा सके? कार्बन। चूँकि प्राकृतिक रबर काफ़ी मुलायम होता है, अतः इसे कठोर बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है ताकि इसका उपयोग ट्यूब, टायर आदि बनाने में किया जा सके? कार्बन। किस क्रिया द्वारा रबर एक निश्चित आकार ग्रहण कर लेता है और जिसके बाद इसका उपयोग दस्ताना, रबर बैंड आदि बनाने में होता है? वल्कीकरण। वल्कीकरण। किस क्रिया द्वारा रबर एक निश्चित आकार ग्रहण कर लेता है और जिसके बाद इसका उपयोग दस्ताना, रबर बैंड आदि बनाने में किया जाता है? वल वल्कीकरण। प्राकृतिक रबर को सल्फर के साथ मिलाकर गर्म करने की क्रिया वल्कीकरण कहलाती है। प्राकृतिक रबर को रबर को सल्फर के साथ मिलाकर गर्म करने की क्रिया वल्कीकरण कहलाती है। रबर किसमें आसानी से घुल जाता है? कार्बन डाइसल्फाइड में। रबर किसमें आसानी से घुल जाता है? कार्बन डाइसल्फाइड में। कृत्रिम रबर कितने प्रकार के होते हैं? दो। कृत्रिम रबर कितने प्रकार के होते हैं? दो। किस प्रकार के कृत्रिम रबर या संश्लिष्ट रबर का उपयोग विद्युत तार को ढकने के लिए तथा कन कन्वेयर बेल्ट बनाने में होता है? नियोप्रीन। किस प्रकार के कृत्रिम रबर या संश्लिष्ट रबर का उपयोग विद्युत तार को ढकने के लिए तथा कन कन्वेयर बेल्ट बनाने में किया जाता है? नियोप्रीन।
नियोप्रीन किस हाइड्रोकार्बन के बहुलकीकरण से बनाया जाता है? टू क्लोरोब्यूटाडाइन, टू क्लोरोब्यूटाडाइन। विलायक जमा करने वाले टैंक बनाने में किस प्रकार के रबर का उपयोग किया जाता है? थाइकोल। विलायक जमा करने वाले टैंक बनाने में किस प्रकार के रबर का प्रयोग किया जाता है? थाइकोल। थाइकोल किसके बहुलकीकरण से बनाया जाता है? डाइक्लोरोइथेन व पॉलीसल्फाइड। थाइकोल किसके बहुलकीकरण से बनाया जाता है? डाइक्लोरोइथेन व पॉलीसल्फाइड। खनिज तेल से खनिज तेल से ले जाने वाले पाइप बनाने में किस प्रकार के रबर का उपयोग होता है? थाइकोल। खनिज तेल ले जाने वाले पाइप बनाने में किस प्रकार के रबर का उपयोग होता है? थाइकोल। किस प्रकार के रबर का उपयोग ऑक्सीजन मुफ्त मुक्त करने वाले रसायनों के साथ मिलाकर रॉकेट इंजनों के में ठोस ईंधन के रूप में किया जाता है? थाइकोल। वे श्रृंखला युक्त ठोस जिनकी लंबाई चौड़ाई की तुलना में सैकड़ों या हजारों गुना अधिक हो क्या कहलाते हैं? रेशे। वे श्रृंखला युक्त ठोस जिनकी लंबाई चौड़ाई की तुलना में सैकड़ों या हजारों की गुना अधिक हो क्या कहलाते हैं? रेशे। नायलॉन किस प्रकार के रेशे का उदाहरण है? पॉलीएमाइड। नायलॉन किस प्रकार के रेशे का उदाहरण है? पॉलीएमाइड। पॉलीएमाइड रेशा किसके बहुलकीकरण से प्राप्त होता है? एमाइड। पॉलीएमाइड रेखा किसके बहुलकीकरण से प्राप्त होता है? एमाइड। महिलाओं के जुराबे, मछली पकड़ने के जाल, पैराशूट का कपड़ा, टायर, दांत ब्रश, पर्वतारोहण के लिए रस्सी आदि बनवाने के लिए किस रासायनिक रेशे का उपयोग होता है? नायलॉन। महिलाओं के जुराबे, मछली पकड़ने के जाल, पैराशूट का कपड़ा, दांत, टायर, ब्रश, पर्वतारोहण के लिए रस्सी आदि बनाने में किस रासायनिक रेशे का उपयोग होता है? नायलॉन। कपड़ा बनाने, कालीन बनाने तथा चिकित्सा क्षेत्र में लिंट या जाली पट्टी बनाने में किस रासायनिक रेशे का उपयोग होता है? रेयॉन। रेयॉन। कपड़े के रूप में पाल, नौकाओं का पाल बनाने में, अग्निशमन में प्रयुक्त हौज पाइप बनाने में किस तरह के रासायनिक रेशे का प्रयोग होता है? पॉलिएस्टर। पॉलिएस्टर। कपड़े के रूप में पाल, नौकाओं का पाल बनाने में, अग्निशमन में प्रयुक्त हौज पाइप बनाने में किस तरह के रासायनिक रेशे का प्रयोग होता है? पॉलिएस्टर। अंतरिक्ष यान तथा खेलकूद की सामग्री बनाने में किस प्रकार के रासायनिक रेशे का प्रयोग होता है? Carbon fibre. अंतरिक्ष यान तथा खेलकूद की सामग्री बनाने में किस प्रकार के रासायनिक रेशे का प्रयोग होता है? Carbon fibre. सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। सेल्यूलोज से बने कृत्रिम रेशे क्या कह, को क्या कहते हैं? रेयॉन। सेल्यूलोज से बने कृत्रिम रेशे को क्या कहते हैं? रेयॉन। रेयॉन बनाने के लिए सेल्यूलोज किससे किससे बनाया जाता है? कागज की लुगदी या काष्ठ। रेयॉन बनाने के लिए सेल्यूलोज किससे बनाया जाता है? कागज की लुगदी या काष्ठ। रेयॉन रासायनिक दृष्टि से किसके समान है? सूत। रेयॉन रासायनिक दृष्टि से किसके समान है? सूत। रेयॉन की खोज किसने की थी? Joseph Swan, England. Rayon की खोज किसने की थी? Joseph Swan, England. Polyester सर्वप्रथम किस देश में विकसित किया गया था? इंग्लैंड। पॉलिएस्टर सर्वप्रथम किस देश में विकसित किया गया था? इंग्लैंड। रेक्सिन क्या है? कृत्रिम चमड़ा। रेक्सिन क्या है? कृत्रिम चमड़ा। रेक्सिन का निर्माण किससे होता है? सेल्यूलोज वनस्पति। सेल्यूलोज या वनस्पति। रेक्सिन का निर्माण किससे होता है? सेल्यूलोज या वनस्पति। प्लास्टिक का आविष्कार किसने किया था? Alexander Parkes. प्लास्टिक का आविष्कार किसने किया था? Alexander Parkes.
फिर मानव द्वारा मानव द्वारा निर्मित निर्मित पहला रेशा कौन सा था तथा इसका निर्माण सर्वप्रथम कब किया गया था? नायलॉन 1935 ईस्वी में। नायलॉन शब्द किन दो शहरों के नाम पर बना है? न्यूयॉर्क व लंदन। न्यूयॉर्क व लंदन। आगे दोस्तों अध्याय बारह ईंधन। अध्याय बारह ईंधन। बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। वे पदार्थ जो जलाने पर उष्मा व प्रकाश उत्पन्न करते हैं क्या कहलाते हैं? ईंधन। वे पदार्थ जो जलाने पर उष्मा व प्रकाश उत्पन्न करते हैं क्या कहलाते हैं? ईंधन। उष्मा की वह मात्रा जो किसी ईंधन के एक ग्राम को, को वायु या ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के पश्चात प्राप्त होती है क्या कहलाती है? उस ईंधन की उष्मीय मान। उष्मा की वह मात्रा जो किसी ईंधन के एक ग्राम को वायु या ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के पश्चात प्राप्त होती है क्या कहलाती है? उस ईंधन का उष्मीय मान। वह ताप जिस पर कोई ईंधन सुलग जल उठती है क्या कहलाती है? उस ईंधन का प्रज्वलन ताप। वह ताप जिस पर कोई ईंधन सुलग जल उठती है क्या कहलाती है? उस ईंधन का प्रज्वलन ताप। एक अच्छे ईंधन में एक सामान्य बातों के अलावा पहला प्रमुख गुण क्या होना चाहिए? उच्च उष्मीय मान। एक अच्छे ईंधन में अन्य सामान्य बातों के अलावा पर पहला प्रमुख गुण क्या होना चाहिए? उच्च उष्मीय मान। एक अच्छे ईंधन में अन्य सामान्य बातों के अलावा दूसरे प्रमुख गुण क्या होनी चाहिए? उच्च प्रज्वलन ताप। एक एक साम, अच्छे ईंधन में अन्य सामान्य बातों के अलावा दूसरे प्रमुख गुण क्या होना चाहिए? उच्च प्रज्वलन ताप। कुछ विशेष प्रकार के ईंधन के कुछ विशेष प्रकार के ईंधनों के वायु मिश्रण इंजनों के सिलेंडर के सिलेंडर में समय से पहले जल उठते हैं, जिससे उष्मा पूर्णता पूर्णतया कार्य में परिवर्तित न होकर धात्विक ध्वनि उत्पन्न करने में नष्ट हो जाती है। यह धात्विक ध्वनि क्या कहलाती है? अपस्फोटन, नॉकिंग। उच्च उपयोग के लिए अपस्फोटन काम करने के उद्देश्य से ईंधन में क्या मिला दिया जाता है? अपस्फोट रोधी यौगिक। उचित उपयोग के लिए अपस्फोटन कम करने के उद्देश्य से ईंधन में क्या मिला दिया जाता है? अपस्फोट अपस्फोट रोधी यौगिक। सबसे अच्छा अपस्फोट रोधी रोधी यौगिक है टेट्रा एथिल लेड। सबसे अच्छा अपस्फोट रोधी यौगिक है टेट्रा एथिल लेड। अपस्फोटन को किसमें व्यक्त किया जाता है? ऑक्टेन संख्या में। अपस्फोटन को किसमें व्यक्त किया जाता है? ऑक्टेन संख्या में। जिस ईंधन का ऑक्टेन संख्या जितना अधिक होती है उसका अपस्फोटन होता है उतना ही कम। जिस ईंधन का ऑक्टेन संख्या जितनी अधिक होती है उसका अपस्फोटन होता है उतना ही कम। ईंधन कितने प्रकार के होते हैं? तीन। ईंधन कितने प्रकार के होते हैं? तीन। ठोस ईंधन। ठोस ईंधन में सर्वप्रमुख है कोयला। ठोस ईंधन में सर्वप्रमुख है कोयला। कार्बन की मात्रा के अनुसार कोयले के कितने प्रकार होते हैं? चार। कार्बन की मात्रा के अनुसार कोयले कितने प्रकार होते हैं? चार। सबसे निम्न कोटि के कोयले को क्या कहते हैं जिसे जलाने पर अधिक राख एवं धुआँ निकलता है? पीट कोयला। सबसे निम्न कोटि के कोयले को क्या कहते हैं जिसे जलाने पर अधिक राख एवं धुआँ निकलता है? पीट कोयला। पीट कोयलों में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? पचास से साठ प्रतिशत।
पीट कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? पचास से साठ प्रतिशत। कोयले का वह प्रकार जिसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है तथा जिसका रंग भूरा होता है लिग्नाइट। कोयले का वह प्रकार जिसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है तथा जिसका रंग भूरा होता है लिग्नाइट। लिग्नाइट कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? पैंसठ से सत्तर प्रतिशत। लिग्नाइट कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? पैंसठ से सत्तर प्रतिशत। कोयले के किस प्रकार को मुलायम कोयला कहा जाता है जिसका घरेलू उपयोग कार्यों में होता है? बिटुमिनस कोयला। कोयले के किस प्रकार को मुलायम कोयला कहा जाता है जिसका उपयोग घरेलू कार्यों में होता है? बिटुमिनस कोयला। बिटुमिनस कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? सत्तर से पचासी प्रतिशत। बिटुमिनस कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? सत्तर से पचासी प्रतिशत। कोयले का सबसे उत्तम प्रकार है एंथ्रासाइट। कोयले का सबसे उत्तम प्रकार है एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? पचासी प्रतिशत से अधिक। एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? पचासी प्रतिशत से अधिक। द्रव ईंधन। प्रमुख द्रव ईंधन petrol, diesel, kerosene, ether, petroleum के उत्पाद क्या है? प्रमुख द्रव ईंधन डीजल, पेट्रोल, केरोसिन, ईथर क्या है? पेट्रोलियम के उत्पाद। पेट्रोलियम क्या है? हाइड्रोकार्बन के मिश्रण। पेट्रोलियम क्या है? हाइड्रोकार्बन के मिश्रण। फिर है प्रमुख द्रव ईंधन तथा उनके उपयोग। पेट्रोल या गैसोलीन ईंधन उपयोग सूखी धुलाई व विलायक के रूप में। किरासन तेल, मिट्टी तेल प्रकाश करने तथा घरेलू स्टोव के ईंधन के रूप में। डीजल वाहनों व मशीनों के ईंधन के रूप में। ईथर चर्बी, वसा, तेल आदि के विलायक के रूप में। पेट्रोलियम के उत्पाद प्राकृतिक गैस, रसोई गैस के रूप में, पेट्रोल या गैसोलीन मोटर ईंधन एवं स्पिरिट के रूप में। नेफ्था कृत्रिम रेशे के उत्पादन में, किरासन तेल लैंप एवं स्टोव जलाने के लिए, डीजल डीजल इंजन में ईंधन के रूप में, स्नेहक तेल स्नेहक एवं दवा बनाने में, पेट्रोलियम जेली वैसलीन स्नेहक क्रीम मरहम बनाने में, पेट्रोलियम ईथर चर्बी वसा तेल आदि के विलायक के रूप में, पाराफिन मोम मोमबत्ती पॉलिश ग्रामोफोन रिकॉर्ड जलरोधी बनाने में। फिर है दोस्तों कोलतार पिच सड़क को समतल बनाने में, कोलतार पिच सड़क को समतल बनाने में। आगे है दोस्तों हम लोग का अब गैसीय ईंधन। प्राकृतिक गैस क्या है? प्राकृतिक गैस क्या है? प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम के उत्पाद है। प्राकृतिक गैस क्या है? प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम के उत्पाद है। प्राकृतिक गैस में कितने प्रतिशत हाइड्रोकार्बन पाया जाता है? पंचानवे प्रतिशत। प्राकृतिक गैस में कितने प्रतिशत हाइड्रोकार्बन पाया जाता है? पंचानवे प्रतिशत। प्राकृतिक गैस में सर्वाधिक पचासी प्रतिशत से अधिक पाया जाने वाला हाइड्रोकार्बन है मीथेन। प्राकृतिक गैस में सर्वाधिक पचासी प्रतिशत से अधिक पाया जाने वाला हाइड्रोकार्बन है मीथेन। नोट, प्राकृतिक गैस में मीथेन के अतिरिक्त इथेन, नाइट्रोजन व कार्बन डाइऑक्साइड भी पाया जाता है। प्राकृतिक गैस में मीथेन के अतिरिक्त इथेन, नाइट्रोजन व कार्बन डाइऑक्साइड भी पाया जाता है।
फिर है दोस्तों, घरेलू सिलेंडर में भरी हुई एलपीजी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस किन हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण है जिसे दाब पर द्रवित कर सिलेंडरों में भर दिया जाता है? Butane, propane, ethane. Butane, propane, ethane. आगे, सुरक्षित, सुरक्षा की दृष्टि से एलपीजी के रिसाव की, रिसाव को इसके गंध से पहचानने के लिए इसमें क्या मिला दिया जाता है? Methyl mercaptan, methyl mercaptan. गोबर गैस जो गोबर पशुओं के मल सड़ने से बनती है क्या कहलाती है? Methane gas. Producers gas मुख्यतः किन गैसों का मिश्रण है? नाइट्रोजन व कार्बन मोनोऑक्साइड। प्रोड्यूसर्स गैस में सत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन, पच्चीस प्रतिशत कार्बन मोनोऑक्साइड के अतिरिक्त अन्य कौन कौन सी गैस पाई जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड व मीथेन। प्रोड्यूसर्स गैस में सत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन, पच्चीस प्रतिशत कार्बन मोनोऑक्साइड के अतिरिक्त कौन कौन सी गैस पाई जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड व मीथेन। प्रोड्यूसर्स गैस का उपयोग कांच व इस्पात उद्योग, धातु निष्कर्षण व भट्टी गर्म करने के रूप में किया जाता है। सस्ते ईंधन। प्रोड्यूसर्स गैस का उपयोग कांच व इस्पात उद्योग, धातु निष्कर्षण व भट्टी निर्माण गर्म करने के रूप में किया जाता है। सस्ते ईंधन। जल गैस मुख्यतः किसका किसका मिश्रण है? हाइड्रोजन व कार्बन सीओ का, कार्बन मोनोऑक्साइड का। जल मुख्यतः किसका मिश्रण है? हाइड्रोजन व सीओ का। जल गैस में हाइड्रोजन उनचास प्रतिशत तथा कार्बन मोनोऑक्साइड पैंतालीस प्रतिशत के अतिरिक्त अन्य कौन सी गैस पाई जाती है? Carbon dioxide. कोल गैस किस प्रकार की गैस है? रंगहीन तीक्ष्ण गंध वाली। कोल गैस किस प्रकार की गैस है? रंगहीन तीक्ष्ण गंध वाली। जल गैस में हाइड्रोजन उनचास प्रतिशत, कार्बन मोनोऑक्साइड पचास पैंतालीस प्रतिशत के अतिरिक्त और कौन सी गैस पाई जाती है? Carbon dioxide. कोल गैस किस प्रकार प्राप्त की, की जाती है? कोयले के भंजक के आसवन से। कोल गैस किस प्रकार प्राप्त की जाती है? कोयले के भंजक के आसवन से। कोल गैस मुख्यतः किन गैसों का मिश्रण है? हाइड्रोजन व मीथेन के। कोल गैस मुख्यतः किन गैसों का मिश्रण है? हाइड्रोजन व मीथेन के। कोल गैस में हाइड्रोजन चौवन प्रतिशत तथा मीथेन पैंतीस प्रतिशत के अतिरिक्त और कौन कौन सी गैसें पाई जाती है? सीओ व सीओ टू, कार्बन मोनोऑक्साइड व कार्बन डाइऑक्साइड। कोल गैस में हाइड्रोजन चौवन प्रतिशत, मीथेन पैंतीस प्रतिशत कौन कौन सी गैस पाई गैसें पाई जाती है? सीओ व सीओ टू। पेट्रोल गैस किसका मिश्रण है? वायु व पेट्रोल का। पेट्रोल गैस किसका मिश्रण है? वायु व पेट्रोल का। पेट्रोल गैस किस प्रकार प्राप्त किया जाता है? पेट्रोल के भंजक आसवन से। पेट्रोल गैस किस प्रकार प्राप्त किया जाता है? पेट्रोल के भंजक व आसवन से। पेट्रोल गैस का उपयोग मुख्यतः कहाँ किया जाता है? रासायनिक प्रयोगशाला में। पेट्रोल गैस का उपयोग मुख्यतः कहाँ किया जाता है? रासायनिक प्रयोगशाला में। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। सभी ईंधनों में किसका ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? हाइड्रोजन का। सभी ईंधनों में किसका ऊष्मीय मान सर्वाधिक होता है? हाइड्रोजन का। सर्वाधिक ऊष्मीय मान होने के बावजूद हाइड्रोजन ईंधन का उपयोग आमतौर पर नहीं किया जाता है, क्यों? सुरक्षित भंडारण का अभाव। सर्वाधिक ऊष्मीय मान होने के बावजूद हाइड्रोजन ईंधन का उपयोग आमतौर पर नहीं किया जाता है, क्यों? सुरक्षित भंडार का भंडारण का अभाव। हाइड्रोजन का उपयोग कहाँ किया जाता है? रॉकेट ईंधन के रूप में। हाइड्रोजन का उपयोग कहाँ किया जाता है? रॉकेट ईंधन के रूप में।
हाइड्रोजन का उपयोग रॉकेट ईंधन के अतिरिक्त और कहाँ किया जाता है? उच्च तापीय ज्वालकों में। हाइड्रोजन का उपयोग रॉकेट ईंधन के अतिरिक्त और कहाँ किया जाता है? उच्च तापीय ज्वालकों में। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन का को। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन को। सर्वाधिक सुविधाजनक ईंधन किसे माना माना गया है? गैस ईंधन को। सर्वाधिक सुविधाजनक ईंधन किसे माना गया? गैस ईंधन को। घरेलू सिलेंडरों में भरी हुई घरी घरेलू सिलेंडरों में भरी हुई एलपीजी वास्तव में क्या है? द्रवित प्राकृतिक गैस। घरेलू सिलेंडर में भरी हुई एलपीजी वास्तव में क्या है? द्रवित पेट्रोलियम गैस, प्राकृतिक गैस। ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत पावर एल्कोहल किसका मिश्रण है? अल्कोहल व पेट्रोल का। ऊर्जा का वैकल्पिक स्रोत पावर अल्कोहल किसका मिश्रण है? अल्कोहल व पेट्रोल का। कोल गैस किसके साथ मिलकर विस्फोटक मिश्रण बनाती है? वायु के साथ। कोल गैस किसके साथ मिलकर विस्फोटक मिश्रण बनाती है? वायु के साथ। और धातुएं, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। ऐसे तत्व ऐसे तत्व ऐसे तत्व हाइड्रोजन के अतिरिक्त जो इलेक्ट्रॉन का त्याग कर धनायन धनायन उत्पन्न करते हैं, क्या कहलाते हैं? धातु। ऐसे तत्व जो हाइड्रोजन के अतिरिक्त जो इलेक्ट्रॉन का त्याग कर धनायन उत्पन्न करते हैं, क्या कहलाते हैं? धातु। धातुएं तांबा को छोड़कर जो इसके साथ प्रतिक्रिया नहीं करता, तनु अम्ल से क्रिया कर कौन सी गैस विस्थापित करती है? हाइड्रोजन। धातुएं तांबा को छोड़कर जो इसके साथ प्रतिक्रिया नहीं करता, तनु अम्ल से क्रिया कर कौन सी गैस विस्थापित करती है? हाइड्रोजन। धातुएं के धातुओं के दो प्रमुख गुण हैं, तन्यता व आघातवर्धीयता। धातुओं के दो प्रमुख गुण हैं, तन्यता व आघातवर्धीयता। धातुएं विद्युत का सुचालक या कुचालक होती है? सुचालक। धातुएं विद्युत का सुचालक होती है कुचालक? कुछ सुचालक। सामान्यतः धातुएं ठोस अवस्था में पाई जाती है, परंतु इसके अपवाद हैं पारा, गैलियम व सीजियम। सामान्यतः धातुएं ठोस अवस्था में पाई जाती है, इस परंतु इसके अपवाद हैं पारा, गैलियम व सीजियम। ऐसा धातु जो द्रव अवस्था में रहता है क्या कहलाता है? पारा। ऐसा धातु जो द्रव अवस्था में रहता है क्या कहलाता है? पारा। धातुओं में किसकी ऊष्मा एवं उच्च विद्युत चालकता सबसे कम होती है? सीसा। धातुओं में किसकी ऊष्मा एवं विद्युत चालकता सबसे कम होती है? सीसा। सामान्यतः धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति होती है क्षारकीय। सामान्यतः धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति होती है क्षारकीय। धातु ऑक्साइड जो अपवाद स्वरूप अम्लीय प्रकृति का होता है क्रोमियम ऑक्साइड। धातु ऑक्साइड जो अपवाद स्वरूप अम्लीय प्रकृति का होता है क्रोमियम ऑक्साइड। किन धातुओं के ऑक्साइड उभयधर्मी अम्लीय व क्षारीय दोनों होते हैं? Aluminium, zinc, lead. किन धातुओं के ऑक्साइड उभयधर्मी अम्लीय व क्षारकीय दोनों होते हैं? Aluminium, zinc, lead. धातुओं का मुख्य स्रोत है पृथ्वी की भूपर्पटी। धातुओं का मुख्य स्रोत है पृथ्वी की भूपर्पटी। पृथ्वी की भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला धातु है एल्यूमिनियम। पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला धातु है एल्यूमिनियम।
पृथ्वी की भूपर पट्टी में एल्यूमिनियम के बाद दूसरा व तीसरा सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला तत्व क्रमशः है लोहा, कैल्शियम। पृथ्वी की भूपर पट्टी में एल्यूमिनियम के बाद दूसरा व तीसरा सर्वाधिक मात्रा में मिलने वाला तत्व क्रमशः है लोहा, कैल्शियम। पृथ्वी के भूपर पट्टी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला तत्व या यौगिक को क्या कहते हैं? खनिज। पृथ्वी के भूपर पट्टी में सब प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला तत्व या यौगिक को क्या कहते हैं? खनिज। वे खनिज जिनसे धातुओं को निष्कर्षित किया जा सकता है क्या कहलाते हैं? अयस्क। वे खनिज जिनसे धातुओं को निष्कर्षित किया जा सकता है क्या कहलाते हैं? अयस्क। अयस्कों से धातुओं के निष्कर्षण तथा परिष्करण परिष्करण में सम्मिलित विभिन्न प्रक्रमों को क्या कहते हैं? धातुकर्म, मेटालर्जी। अयस्कों से धातुओं के निष्कर्षण तथा परिष्करण में सम्मिलित विभिन्न विभिन्न प्रक्रमों को क्या कहते हैं? धातुकर्म, मेटालर्जी। अयस्क अयस्क में मिले गैंग अशुद्ध पदार्थ को हटाने के लिए बाहर से मिलाए गए पदार्थ को क्या कहा जाता है? फ्लक्स। अयस्क में मिले गैंग अशुद्ध पदार्थ को हटाने के लिए बाहर से मिलाए गए पदार्थ को क्या कहा जाता है? फ्लक्स। वायु एवं आर्द्रता के अभाव में धातुओं की सतह का धीरे धीरे नष्ट होने की क्रिया क्या कहलाती है? संक्षारण। वायु एवं आर्द्रता के प्रभाव से धातुओं की सतह का धीरे धीरे नष्ट होने की क्रिया क्या कहलाती है? संक्षारण। लोहे में जंग लगना, तांबे की सतह पर गहरे हरे रंग की परत चढ़ना एवं चांदी की वस्तुओं का काला हो जाना उदाहरण है संक्षारण का। लोहे में जंग लगना, तांबे की सतह पर हरे रंग का परत चढ़ना एवं चांदी की वस्तुओं का काला हो जाना उदाहरण है संक्षारण का। लोहे के जंग लगने से क्या बना पदार्थ क्या है? फेरिसोफेरिक ऑक्साइड। लोहे के जंग लगने से बना पदार्थ क्या है? फेरिसोफेरिक ऑक्साइड। पेंट करने या ग्रीस या तेल तेल लगाने के अतिरिक्त अन्य किन विधियों से लोहे लोहे की लोहे को जंग लगाने से बचाया जा सकता है? यशद लेपन और क्रोमियम लेपन। यशद लेपन व क्रोमियम लेपन। लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर जस्ते की पतली परत चढ़ाने की विधि यशद लेपन गैल्वेनाइजेशन कहलाता है। वायु में उपस्थित आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड से प्रतिक्रिया के फलस्वरूप तांबे पर हरे रंग की परत चढ़ जाती है। यह हरा पदार्थ क्या होता है? Copper carbonate. वायु में उपस्थित आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड से प्रतिक्रिया के फलस्वरूप तांबे पर हरे रंग की परत चढ़ जाती है तथा यह हरा पदार्थ क्या होता है? Copper carbonate. खुली वायु में चांदी की वस्तुओं को छोड़ देने पर वायु में उपस्थित सल्फर से प्रतिक्रिया कर काली हो जाती है। यह कालापन किसके बना होता है? सिल्वर सल्फाइड से। खुली वायु में चांदी की वस्तुओं को छोड़ देने पर वायु की उपस्थिति सल्फर से प्रतिक्रिया कर काली हो जाती है। ये कालापन किसके बना किसके बनने से होता है? सिल्वर सल्फाइड से। अयस्क से संबंधित धातुएं Chile saltpetre sodium, Chile saltpetre sodium, Chile saltpetre sodium, माणिक्य एल्यूमिनियम, माणिक्य एल्यूमिनियम, बिस्मुथाइट bismuth, bismuthite bismuth, iron pyrite लोहा, आयरन पायराइट लोहा, anhydrite sulphate calcium, anhydrite sulphate calcium, chalcocite तांबा, चेल्कोसाइट तांबा, चेल्कोपायराइट तांबा, चेल्कोपायराइट तांबा, लाइमोनाइट लोहा, लाइमोनाइट लोहा, इप्सम लवण मैग्नीशियम, इप्सम लवण magnesium, fluoro fluorapatite calcium, fluorapatite calcium, dolomite magnesium व कैल्शियम, डोलामाइट डोलोमाइट मैग्नीशियम व calcium, phosphorite calcium, phosphorite calcium, cobaltite arsenic, cobaltite arsenic, asbestos magnesium, asbestos magnesium, horn silver silver, horn silver silver, alunite aluminium, alunite aluminium, kieserite magnesium, kieserite magnesium, magnesite magnesium, glance तांबा, ग्लांस तांबा, बोरेक्स सोडियम, बोरेक्स सोडियम। अयस्क धातु, अयस्क धातु, बहुत सारा अयस्क है और उसके धातु हैं। सिल्वर ग्लांस, सिल्वर ग्लांस चांदी, सिल्वर ग्लांस चांदी, orpiment arsenic, orpiment arsenic, copper silver glance चांदी, कॉपर सिल्वर ग्लांस चांदी, कैल्कोपायराइट लोहा, कैल्कोपायराइट लोहा, साधारण नमक सोडियम, साधारण नमक सोडियम, स्पार या कैल्साइट कैल्शियम, स्पार या कैल्साइट कैल्शियम, पायर पायराजेरट, पायराजेरट की चांदी, मिसिपकेल, मिस मिस्पिकेल arsenic, fluorspar calcium, trona sodium, calcite calcium, kaolin aluminium, kaolin aluminium, barite barium, barite barium, talc magnesium, talc magnesium, cassiterite tin, cassiterite tin, siderite लोहा, सिडेराइट लोहा, smectite cobalt, smectite cobalt, millerite nickel, millerite nickel, nickel glance arsenic, nickel glance arsenic, psora potassium, psora potassium, cryo cryolite aluminium, cryolite aluminium, संगमरमर, संगमरमर कैल्शियम, संगमरमर calcium, heavy spar barium, heavy spar barium, metro metro metrolochite tin, metro metro metrolochite tin, Neelam aluminium, Neelam aluminium, feldspar potassium, feldspar potassium, crocoite chromium, crocoite chromium, crainite potassium, crainite potassium, azurite तांबा, एजुराइट तांबा, लिमोनाइट लोहा, लिमोनाइट लोहा, bauxite aluminium, bauxite aluminium, willemite zinc, willemite zinc, cinnabar पारा, chromite chromium, chromite chromium, pyrolusite manganese, pyrolusite manganese, pitchblende uranium, uranium, pitchblende uranium, hausmannite, hausmannite manganese, hausmannite manganese, sonite, sonite potassium, sonite potassium, sylvanite सोना, सिल्वेनाइट सोना, सिल्वेनाइट सोना, corundum aluminium, corundum aluminium, nitre potassium, nitre potassium, cele celestine strontium, celestine strontium, carnallite magnesium, carnallite magnesium, gypsum calcium, gypsum calcium, Witherite, witherite barium, witherite barium, feldspar aluminium, feldspar aluminium, carnallite potassium, carnallite potassium, sphalerite zinc, sphalerite zinc, diaspore, diaspore aluminium, sylvine potassium, sylvine potassium, malachite तांबा, मैलेकाइट तांबा, कैलवेराइट सोना, कैलवेराइट सोना, franklinite zinc, franklinite zinc, stibnite antimony, stibnite antimony, bornite manganese, bornite manganese, psilomelane manganese, psilomelane manganese, लाल रूबी एल्यूमिनियम, लाल ruby aluminium, calamine zinc, calamine zinc, केरांजीराइट चांदी, केरांजीराइट चांदी, मैग्नेटाइट लोहा, मैग्नेटाइट लोहा, चूने का पत्थर कैल्शियम, चूने का पत्थर कैल्शियम, स्ट्रोंशियनाइट, स्ट्रोंशियनाइट स्ट्रोंशियम, क्यूपराइट तांबा, क्यूपराइट तांबा, पेटसाइट सोना, पेटसाइट सोना, zincite zinc, zincite zinc, galena lead, galena lead. फिर है greenockite, greenockite cadmium, greenockite cadmium, hematite लोहा, हेमाटाइट लोहा। फिर है chalk calcium, chalk calcium, मैग्नाट magnetite manganese, magnetite manganese, carnotite uranium, carnotite uranium, cerussite tin, cerussite tin. Note, पायरार्जिराइट को रूबी सिल्वर, आर्जेंटाइट को सिल्वर ग्लांस, एस्फेले एस्फेलेराइट को जिंक ब्लेंड, मैग्नेटाइट को सिलोविलिन, जिंक स्पार को केलेमाइन, क्यूपराइट को, को रूबी कॉपर भी कहते हैं। अगला है दोस्तों सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। विद्युत का सर्वश्रेष्ठ सुचालक किस धातु को माना जाता है? चांदी। विद्युत का सर्वश्रेष्ठ सुचालक किस धातु को माना जाता है? चांदी। चांदी के बाद दूसरा सर्वश्रेष्ठ विद्युत सुचालक धातु है तांबा। चांदी के बाद दूसरा सर्वश्रेष्ठ विद्युत सुचालक धातु है तांबा। ऐसे धातु जो अम्ल में, ऐसे धातु जो जल में तैरते हैं sodium, potassium, lithium, rubidium, francium, caesium. ऐसे धातु जो जल में तैरते हैं sodium, potassium, lithium, rubidium, francium, caesium. ऐसे धातु जिसका उपयोग कागज पर लिखने में किया जाता है लेड। ऐसे धातु जिसका उपयोग कागज पर लिखने में किया जाता है लेड। ऐसे धातु जिसे हवा में निकालने से ही जल उठता है फास्फोरस। ऐसे धातु जिसे हवा में निकालने से ही जल उठता है फास्फोरस। टंगस्टन धातु का गलनांक लगभग कितना होता है? पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। टंगस्टन धातु का गलनांक लगभग होता है पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। रेल की पटरी एवं मशीनी पुर्जों की दरारों को जोड़ने के लिए आयरन ऑक्साइड के साथ एल्यूमिनियम की अभिक्रिया कराई जाती है। यह अभिक्रिया क्या कहलाती है? थर्मिट अभिक्रिया। रेल की पटरियों एवं मशीनी पुर्जों की दरारों को जोड़ने के लिए आयरन ऑक्साइड के साथ एल्यूमिनियम की अभिक्रिया कराई जाती है। यह अभिक्रिया क्या कहलाती है? थर्मिट अभिक्रिया। सबसे भारी या सबसे अधिक घनत्व वाला धातु है ओस्मियम। सबसे भारी तथा सबसे अधिक घनत्व वाला धातु है ओस्मियम। सभी प्रकार के तत्वों, धातु या अधातु में भी ओस्मियम सर्वाधिक भारी या सबसे अधिक घनत्व वाला है। और धातुओं में सर्वाधिक घनत्व आयोडीन का होता है।
लोहे की कमी से एनीमिया रोग होता है। लोहे की अधिकता से कौन सा रोग होता है? सीडरोसिस, लोहमयता, लोहमयता। लोहे की कमी से एनीमिया रोग होता है। लोहे की अधिकता से कौन सा रोग होता है? सीडरोसिस, लोहमयता। मानव शरीर में तांबा का, तांबा की मात्रा की वृद्धि होने से कौन सा रोग होता है? Will, Wilson रोग। मानव शरीर में तांबा की मात्रा के में वृद्धि के होने से कौन सा रोग होता है? विल्सन रोग। चूहा मारने के लिए विष के रूप में किसका उपयोग करते हैं? जिंक फॉस्फाइड का। चूहा मारने के लिए विष के रूप में किसका उपयोग करते हैं? जिंक फॉस्फाइड का। वह धातु जो ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन दोनों में जलता है, जिरकोनियम। वह धातु जो ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन दोनों में जलता है, जिरकोनियम। सबसे कठोर धातु है क्रोमियम। सबसे कठोर धातु है क्रोमियम। सभी प्राकृतिक धातु तत्वों, धातु व अधातु सभी में हीरे की हीरा सर्वाधिक कठोर तत्व है, परंतु यह एक अधातु है। धातुओं में सर्वाधिक कठोर क्रोमियम है। एस्मेल्टाइट किस धातु का अयस्क है? निकेल। एस्मेल्टाइट किस धातु का अयस्क है? निकेल। न्यूट्रॉनों को अवशोषित करने के गुणों के कारण किन धातुओं का उपयोग नाभिकीय रिएक्टर में किया जाता है? जिरकोनियम, कैडमियम व बोरोन। न्यूट्रॉनों को अवशोषित करने के गुणों के कारण किन धातुओं का उपयोग नाभिकीय रिएक्टरों में किया जाता है? जिरकोनियम, कैडमियम व बोरोन। टीन की अधिक मात्रा युक्त कांसा को क्या कहते हैं? श्वेत कांसा। टीन की अधिक मात्रा युक्त कांसा को क्या कहते हैं? श्वेत कांसा। बेराइल किस धातु का मुख्य अयस्क है? बेरिलियम। बेराइल किस धातु का मुख्य अयस्क है? बेरिलियम। लकड़ी के वस्तुओं पर कीड़ा लगने से बचाने के लिए उन पर किसका लेपन किया जाता है? Zinc chloride. लकड़ी के वस्तुओं पर कीड़ा लगने से बचाने के लिए उन पर किनका लेपन किया जाता है? Zinc chloride. उत्कृष्ट धातुओं के वर्ग में किन धातुओं को रखा गया है? सोना, प्लेटिनम, चांदी, मरकरी। बेडिलेआइट किस धातु का अयस्क है? जिरकोनियम। बेडिलेआइट किस धातु का अयस्क है? जिरकोनियम। आतिशबाजी के दौरान हरा रंग किस धातु की उपस्थिति के कारण होता है? बेरियम। आतिशबाजी के दौरान हरा रंग किस धातु की उपस्थिति के कारण होता है? बेरियम। एक रेडियो सक्रिय द्रव धातु का नाम दे फ्रांसियम। एक रेडियो सक्रिय द्रव धातु का नाम दे फ्रांसियम। आतिशबाजी के दौरान लाल चटक रंग किस धातु की उपस्थिति के कारण होता है? स्ट्रोंशियम। आतिशबाजी के दौरान लाल लाल चटक रंग किस धातु की उपस्थिति के कारण होता है? स्ट्रोंशियम। धातु के किस यौगिक को झूठा सोना कहते हैं? Iron sulphide pyrites. धातु के किस यौगिक को झूठा सोना कहते हैं? Iron sulphide pyrites. धातु के किस यौगिक को मो, मोसाइक सोना, कृत्रिम या बनावटी सोना कहते हैं? इसका उपयोग पेंट रूप में किया जाता है। Stannous sulphide. धातु के किस यौगिक को मोसाइक सोना, कृत्रिम या बनावटी सोना कहते हैं, जिसका उपयोग पेंट के रूप में किया जाता है? Stannous sulphide. जस्ते का फूल किस धातु यौगिक के यौगिक को कहते हैं? Zinc oxide. सबसे कम घनत्व वाला धातु है लिथियम। सबसे कम घनत्व वाला धातु है लिथियम। नोट, सभी तत्वों धातु व अधातु में सबसे कम घनत्व वाला तत्व हाइड्रोजन है, परंतु एक अधातु है, धातुओं से कम घनत्व लिथियम का होता है।
पानी की टंकी में शैवाल को नष्ट करने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? Copper sulphate. पानी की टंकी में शैवाल को नष्ट करने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? Copper sulphate. सबसे हल्का धातु तथा सबसे हल्का ठोस, ठोस हल्का तत्व लिथियम। सबसे हल्का धातु तथा सबसे ठोस हल्का तत्व है लिथियम। सर्वाधिक हल्का तत्व हाइड्रोजन है जो कि एक अधातु है। धातुओं में सर्वाधिक हल्का लिथियम है। सर्वाधिक मजबूत धातु है टंगस्टन। सर्वाधिक मजबूत धातु है टंगस्टन। सबसे प्रबल अपचायक होता है लिथियम। सबसे प्रबल अपचायक होता है लिथियम। फोटो इलेक्ट्रिक सेल में किस धातु का उपयोग होता है? सेलेनियम। फोटो इलेक्ट्रिक सेल में किस धातु का उपयोग होता है? सेलेनियम। अपरूपता प्रदर्शित करने वाले एक तत्व का नाम दे टीन। अपरूपता प्रदर्शित करने वाले एक तत्व का नाम दे टीन। कैंसर के इलाज में किस धातु का समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? कोबाल्ट। कैंसर के इलाज में किस धातु के समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? कोबाल्ट। फिर है व्हाइट या चाइनीज व्हाइट के नाम से सफ़ेद पेंटो तथा मरहम तथा चेहरे की क्रीम बनाने में किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? Zinc oxide. White या चाइनीज व्हाइट के नाम से सफ़ेद पेंटो या मर तथा मरहम तथा चेहरे की क्रीम बनाने में किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? Zinc oxide. धातुओं में सबसे अधिक आघातवर्ध्य है चांदी, सोना, चांदी व निकेल। सोना व चांदी या निकेल। फोटोक्रोमेटिक कांच में प्रयुक्त किस धातु के यौगिक को हॉर्न सिल्वर कहा जाता है? Silver chloride. Silver chloride. स्वर्ण लेपन में किसका प्रयोग विद्युत अपघटक के रूप में होता है? Potassium auricyanide. Potassium auricyanide. स्वर्ण लेपन में किसका प्रयोग विद्युत अपघटक के रूप में होता है? Potassium auricyanide. विद्युत धारा के प्रवाह में अन्य धातुओं की तुलना में अधिक प्रतिरोध उत्पन्न करने वाले धातु कौन कौन है? पारा व लोह। विद्युत धारा के प्रवाह में अन्य धातुओं की तुलना में अधिक प्रतिरोध उत्पन्न करने वाले धातु कौन कौन है? पारा व लोह। पारा व लोहा। पनडुब्बी तथा अस्पतालों में आदि में बंद बंद दवा शुद्ध करने में किस धातु यौगिक का उपयोग होता है? Sodium peroxide. पनडुब्बी तथा अस्पताल आदि की बंद हवा को शुद्ध करने में किस धातु यौगिक का उपयोग होता है? Sodium peroxide. कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाने वाला धातु है गैलियम या पारा। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाने वाला धातु है गैलियम कोमा पारा। जियोलाइट का प्रयोग किसमें किया जाता है? जल को मृदु बनाने में। जियोलाइट का प्रयोग किसमें किया जाता है? जल को मृदु बनाने में। किस प्रकार के लोहा में लोहे में कार्बन की मात्रा सबसे कम होता है? पिटवा लोहा। किस प्रकार के लोहा में कार्बन की मात्रा सबसे कम होता है? पिटवा लोहा। रेडियम का निष्कर्षण किस अयस्क से किया जाता है? Pitch blende. रेडियम का निष्कर्षण किस अयस्क से किया जाता है? Pitch blende. मैडम क्यूरी ने किस अयस्क से रेडियम का निष्कर्षण किया था? पिच ब्लेंड से। मैडम क्यूरी ने किस अयस्क से रेडियम का निष्कर्षण किया था? पिच ब्लेंड से। कृत्रिम वर्षा कराने में किस धातु यौगिक का उपयोग किया जाता है? Silver iodide. कृत्रिम वर्षा कराने में किस धातु यौगिक का उपयोग किया जाता है? Silver iodide. ग्रोनाकाइट ग्रोन ग्रोनोकाइट किस धातु का अयस्क है? कैडमियम। ग्रोनोकाइट किस धातु के अयस्क है? कैडमियम। वायुयान के निर्माण में किस धातु का उपयोग किया जाता है? पैलेडियम। वायुयान के निर्माण में किस धातु का उपयोग किया जाता है? कैलेडियम।
आवर्त सारणी में एक्टिनाइड समूह किस प्रकार के तत्वों का समूह है? रेडियो सक्रिय। आवर्त सारणी में एक्टिनाइड समूह किस प्रकार के तत्वों का समूह है? रेडियो सक्रिय। चुनाव के समय मतदाताओं की उंगलियों पर जो स्याही लगाई जाती है वह वास्तव में किस धातु का यौगिक होता है? Silver nitrate. चुनाव के समय मतदाताओं की उंगलियों पर जो स्याही लगाई जाती है वह वास्तव में किस धातु का यौगिक होता है? Silver nitrate. अधिकांश संक्रमण धातु तथा उनके यौगिक होते हैं रंगीन। अधिकांश संक्रमण धातु तथा उनके यौगिक होते हैं रंगीन। किस धातु को यौगिक को फ्लाई पर्ल एस कहा जाता है? Potassium carbonate. किस धातु के यौगिक को पर्ल एस कहा जाता है? Potassium carbonate. किस धातु को रणनीतिक धातु स्ट्रेटेजिक मेटल कहते हैं? क्योंकि इसका उपयोग रक्षा उत्पा-, रक्षा उत्पादन में होता है, टाइटेनियम। किस धातु को रणनीतिक धातु स्ट्रेटेजिक मेटल, स्ट्रेटेजिक मेटल कहते हैं? क्योंकि इसका उपयोग रक्षा उत्पादन में होता है, टाइटेनियम। कपड़ों को अदाह्यता बनाने तथा जलरोधी कपड़े तैयार करने में धातु के किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? Aluminium hydroxide. Aluminium hydroxide. कपड़ों को अदाह्यता बनाने तथा जलरोधी कपड़े तैयार करने में धातु के किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? Aluminium hydroxide. सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? तांबा व चांदी। सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? तांबा व चांदी। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? चौबीस। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? चौबीस। आभूषण बनाने के लिए कितने कैरेट सोने की और सोने का उपयोग किया जाता है? बाईस। आभूषण बनाने के लिए कितने कैरेट सोने का उपयोग किया जाता है? बाईस। क्विक सिल्वर किस धातु को कहा जाता है? क्विक सिल्वर किस धातु को कहा जाता है? पारा। क्विक सिल्वर किस धातु को कहा जाता है? पारा। ट्यूब लाइट में सामान्यतः क्या भरा होता है? पारा का वाष्प व आर्गन गैस। पारा का वाष्प व आर्गन गैस। ट्यूबलाइट में सामान्यतः क्या भरा होता है? पारा का वाष्प व आर्गन गैस। सबसे अधिक अस्थायी तत्व है सीसा। सबसे अधिक अस्थायी तत्व है सीसा। सफेदा व्हाइट लेड के नाम से किस धातु के यौगिक को जाना जाता है? Basic lead carbonate. Basic lead carbonate. सफेदा व्हाइट लेड के नाम से किस धातु के यौगिक को जाना जाता है? Basic lead carbonate. आस, आशा की धातु किसे कहते हैं? यूरेनियम को। आशा की धातु किसे कहते हैं? यूरेनियम को। सफेद स्वर्ण किसे कहा कहते हैं? प्लेटिनियम को। सफेद स्वर्ण किसे कहते हैं? प्लेटिनियम को। यूरेनियम का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? Pitch blende. Uranium का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? पिच ब्लेंड से। सबसे भारी, सबसे भारी द्रव पदार्थ है पारा। सबसे भारी द्रव पदार्थ है पारा। सबसे भारी द्रव पदार्थ है पारा। हिरोशिमा एवं नागासाकी पर गिराए गए बम, परमाणु बम किस रेडियो सक्रिय धातु के बने थे? प्लूटोनियम। हिरोशिमा एवं नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम किस रेडियो सक्रिय धातु के बने थे? प्लूटोनियम। अगला चैप्टर है धातु अधातु, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। वैसे तत्व जिनमें धातुओं के गुण नहीं पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं? अधातु। वैसे तत्व जिनमें धातुओं के गुण नहीं पाए जाते क्या कहलाते हैं? अधातु। अधातुएं कठोर होते हैं या भंगुर, जल्द टूट फूट जाने वाले को भंग भंगुर होते हैं। अधातुएं कठोर होते हैं या भंगुर, जल्द टूट फूट जाने वाले भंगुर होते हैं अधातु। अधातु सामान्यतः धातु के कुचालक होते हैं। अधातु सामान्यतः धातु की अधातु सामान्यतः विद्युत के कुचालक होते हैं या सुचालक, कुचालक होते हैं। अधातु सामान्यतः विद्युत के कुचालक होते हैं या सुचालक, कुचालक होते हैं। और धातुओं की अपेक्षा धातुओं का गलनांक कम होता है या अधिक कम होता है। और धातुओं की अपेक्षा धातुओं का गलनांक कम होता है या अधिक कम होता है। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार अधातुओं की संख्या कितनी है? बाईस। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार अधातुओं की संख्या कितनी है? बाईस। अगला है नोट्स दोस्तों। धातुओं धातुओं और धातुओं व उपधातुओं की परिभाषा पर विवाद के कारण इनकी कुल संख्या पर विवाद है, परंतु आधुनिक आवर्त सारणी में अधिकतम बाईस या तेईस तत्व अधातु हो सकते हैं, जिनमें सत्रह निश्चित रूप से अधातु हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में सभी अधातु तत्वों को किस ओर रखा गया है? दाईं ओर। आधुनिक आवर्त सारणी में सभी अधातु तत्वों को किस ओर रखा गया है? दाईं ओर। द्रव अवस्था में पाए जाने वाला एकमात्र अधातु है ब्रोमीन। द्रव अवस्था में पाए जाने वाला एकमात्र अधातु है ब्रोमीन। सामान्यतः सामान्यतः अधातुएं ऊष्मा व विद्युत का कुचालक होती है, परंतु एकमात्र अधातु जो विद्युत का सुचालक है ग्रेफाइट। सामान्यतः अधातुएं ऊष्मा व विद्युत का कुचालक होती है, एक परंतु एकमात्र अधातु जो विद्युत का सुचालक है ग्रेफाइट। हाइड्रोजन प्रमुख अधातु है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन एक किस प्रकार की गैस है? अत्यंत क्रियाशील। हाइड्रोजन किस प्रकार की गैस है? अत्यंत क्रियाशील, गंधहीन, रंगहीन, गंधहीन होती है। हाइड्रोजन किस प्रकार की गैस है? अत्यंत क्रियाशील, रंगहीन व गंधहीन। हाइड्रोजन गैस ऊष्मा का सुचालक या कुचालक है? सुचालक। हाइड्रोजन गैस ऊष्मा का सुचालक है या कुचालक है? सुचालक है। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? कौन कौन? तीन, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? तीन। तीन कौन कौन? Protium, deuterium, tritium. स्वतंत्र अवस्था में हाइड्रोजन कहाँ पाया जाता है? ज्वालामुखीय गैसों में। स्वतंत्र अवस्था में हाइड्रोजन कहाँ पाया जाता है? ज्वालामुखीय गैसों में। संयुक्त अवस्था में हाइड्रोजन की अधिकांश मात्रा कहाँ पाई जाती है? जल में। संयुक्त अवस्था में हाइड्रोजन की अधिकांश मात्रा कहाँ पाई जाती है? जल में। शुद्ध जल किस प्रकार का पदार्थ है? रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन। शुद्ध जल किस प्रकार का पदार्थ है? रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन। शुद्ध जल का विद्युत का शुद्ध जल विद्युत का कुचालक है या सुचालक? कुचालक। शुद्ध जल विद्युत का कुचालक है या सुचालक? कुचालक। शुद्ध जल में क्या मिला देने से यह विद्युत का सुचालक हो जाता है? अम्ल। शुद्ध जल में क्या मिला देने से यह विद्युत का सुचालक हो जाता है? अम्ल। शुद्ध जल कितने डिग्री सेल्सियस पर सफेद बर्फ में परिवर्तित हो जाता है? शून्य। शुद्ध जल कितने डिग्री सेल्सियस पर सफेद बर्फ में परिवर्तित हो जाता है? शून्य। जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का भार अनुपात कितना होता है? एक अनुपात आठ। जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का भार अनुपात कितना होता है? एक अनुपात आठ। जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का आयतन अनुपात कितना होता है? दो अनुपात एक। जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का आयतन अनुपात कितना होता है? दो अनुपात एक।
फिर है, जल कितने प्रकार का होता है? दो। जल कितने प्रकार का होता है? दो। दो, जो जल साबुन के साथ आसानी से व शीघ्रता से झाग देता है उसे कहते हैं मृदु जल। जो जल साबुन के साथ आसानी व शीघ्रता से झाग देता है उसे कहते हैं मृदु जल। जो जल साबुन के साथ आसानी से झाग नहीं देता उसे कहते हैं कठोर जल। जो जल साबुन के साथ आसानी से झाग नहीं देता उसे कहते हैं कठोर जल। जल की, जल में कठोरता कितने प्रकार की होती है? कौन कौन? दो, अस्थायी व अस्थायी कठोरता। जल में कठोरता कितने प्रकार की होती है? दो। कौन कौन? अस्थायी व अस्थायी कठोरता। जल में अस्थायी कठोरता किन धातुओं के लवणों में लवणों की इसमें घुले होने के कारण हो, होता है? कैल्शियम व मैग्नीशियम। जल में अस्थायी कठोरता किन धातुओं के लवणों के इसमें घुले होने के कारण होता है? कैल्शियम व मैग्नीशियम। जल के जल में अस्थायी कठोरता कैल्शियम व मैग्नीशियम के किन यौगिकों के कारण होता है? बाइकार्बोनेट यौगिक, बाइकार्बोनेट यौगिक। जल की अस्थायी कठोरता किस प्रकार दूर की जाती है? उबाल कर। जल की अस्थायी कठोरता किस प्रकार दूर की जाती है? उबाल कर। उबालने के अतिरिक्त जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की अन्य महत्वपूर्ण विधि क्या है? क्लार्क विधि। उबाल के उबालने के अतिरिक्त जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की अन्य महत्वपूर्ण विधि क्या है? क्लार्क विधि। जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की क्लार्क विधि के में किस प्रकार के जल की कठोरता को दूर की जाती है? बूझा या दूधिया चूना डालकर। बूझा या दूधिया चूना डालकर। किन धातुओं के लवणों के घुले होने के कारण जल में अस्थायी कठोरता होती है? कैल्शियम व मैग्नीशियम। किन धातुओं के लवणों के घुले होने के कारण जल में अस्थायी कठोरता होती है? कैल्शियम व मैग्नीशियम। कैल्शियम व मैग्नीशियम के किनके साथ मिलकर बने लवण के कारण जल में अस्थायी कठोरता होती है? Sulphate chloride nitrate. Sulphate chloride nitrate. Calcium व मैग्नीशियम के किनके साथ मिलकर बने लवण के कारण जल में अस्थायी कठोरता होती है? सल्फेट क्लोराइड व नाइट्रेट। सल्फेट क्लोराइड व नाइट्रेट। जल की अस्थायी व अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर करने की सरलतम विधि है सोडा विधि। जल की अस्थायी व अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर करने की सरलतम विधि है सोडा विधि। जल की कठोरता जल की कठोरता दूर करने की सोडा विधि में जल को किसके साथ मिलाकर उबाला जाता है? Sodium carbonate. जल की कठोरता दूर करने की सोडा विधि में जल को किसके साथ मिलाकर उबाला जाता है? Sodium carbonate. पानी की अस्थायी कठोरता दूर करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त यौगिक कौन सी है? Potassium chloride. पानी की अस्थायी कठोरता दूर करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त यौगिक कौन सी है? Potassium chloride. जल की अस्थायी अस्थायी कठोरता दूर करने की विधियों में सर्वप्रमुख है परम्यूटिट विधि। जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की विधियों में सर्वप्रमुख है परम्यूटिट विधि। जल की अस्थायी कठोरता को दूर करने की परम्यूटिट विधि में जल को किसके साथ मिलाकर उबाला जाता है? Sodium zeolite. जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की परम्यूटिट विधि में जल को किसके साथ मिलाकर उबाला जाता है? Sodium zeolite.
सोडियम और एल्यूमिनियम का मिश्रित मिश्रित सिलिकेट को ही सोडियम जिओलाइट व या परम्यूटिट कहते हैं। हाइड्रोजन के समस्थानिकों ड्यूटेरियम के ऑक्साइड को क्या कहते हैं? भारी जल। हाइड्रोजन के समस्थानिकों ड्यूटेरियम के ऑक्साइड को क्या कहते हैं? भारी जल। साधारण जल के लगभग सात हजार भाग में कितना भारी भाग भारी जल का होता है? एक। साधारण जल के लगभग सात हजार भाग में कितना भाग भारी जल का होता है? एक। भारी जल का गलनांक तथा क्वथनांक क्रमशः कितना होता है? Three point eight degree Celsius comma one hundred one point four degree Celsius. भारी जल का उपयोग मुख्यतः कहाँ किया जाता है? नाभिकीय रिएक्टरों में। भारी जल का उपयोग मुख्यतः कहाँ किया जाता है? नाभिकीय रिएक्टरों में। फिर है भारी जल जल का उपयोग नाभिकीय रिएक्टरों में किस रूप में किया जाता है? न्यूट्रॉन मंदक के रूप में। भारी जल का उपयोग नाभिकीय रिएक्टरों में किस रूप में किया जाता है? न्यूट्रॉन मंदक के रूप में। नाभिकीय रिएक्टरों में आयनिक व अनआयनिक हाइड्रोजन में विभेद करने में किसका उपयोग किया जाता है? भारी जल का। नाभिकीय रिएक्टरों में आयनिक व अनआयनिक हाइड्रोजन में विभेद करने में किसका उपयोग किया जाता है? भारी जल का। अब हम लोग दोस्तों पढ़ेंगे ऑक्सीजन। दोस्तों हम लोग ऑक्सीजन देखते हैं। ऑक्सीजन ऑक्सीजन गैस की खोज किसने की थी? सीले, स्वीडन। ऑक्सीजन गैस की खोज किसने की थी? सीले ने, वो स्वीडन के थी। ऑक्सीजन किस प्रकार की गैस है दोस्तों? रंगहीन गंधहीन वायु से कुछ भारी गैस है। ऑक्सीजन किस प्रकार की गैस है? रंगहीन गंधहीन वायु से कुछ भारी। ऑक्सीजन के कितने समस्थानिक होते हैं और कौन कौन? ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं। पहला एट ओ सिक्सटीन, फिर सेवनटीन, फिर एटीन। ये तीनों ऑक्सीजन के समस्थानिक हैं। समस्थानिक उसे कहते हैं जिनका परमाणु संख्या तो समान होते हैं परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न होते हैं। ऑक्सीजन के कितने अपरूप पाए जाते हैं? कौन कौन? ऑक्सीजन के दो अपरूप, ऑक्सीजन तथा ओजोन। ओजोन का फॉर्मूला ओ थ्री होता है दोस्तों। सल्फर, सल्फर गंधक को कितने प्रकार के अपरूप होते हैं और कौन कौन गंधक के रवेदार और बेरवेदार अपरूप होते हैं? गंधक का सबसे अस्थायी अपरूप है विष विषमल विषलंबाक्ष गंधक। गंधक का सबसे अस्थायी अपरूप है विषम लंबाक्ष गंधक। विषम लंबाक्ष गंधक को अष्टफलकीय या अल्फा सल्फर भी कहते हैं। सल्फर गंधक से प्राप्त होने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक रसायन कौन है जिसका उपयोग उर्वरकों के निर्माण में किए जाने के साथ साथ पेट्रोलियम शोधन तथा संचायक बैटरी में भी किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। सल्फर गंधक से प्राप्त होने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक रसायन कौन है जिसका उपयोग उर्वरकों के निर्माण में तथा में किए जाने के साथ साथ पेट्रोलियम शोधन तथा संचायक बैटरियों में भी किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन किस प्रकार की गैस है? एक गंधहीन गैस है। नाइट्रोजन किस प्रकार की गैस है? एक गंधहीन गैस है। वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग आणविक नाइट्रोजन का है? 78.79%। वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग आणविक नाइट्रोजन का है? 78.79।
वायुमंडलीय नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के विभिन्न यौगिकों में परिवर्तन क्या कहलाता है? नाइट्रोजन का यौगिकीकरण। वायुमंडलीय नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के विभिन्न यौगिकों में परिवर्तन क्या कहलाता है? नाइट्रोजन का यौगिकीकरण। प्रकृति में नाइट्रोजन से व्युत्पन्न विभिन्न यौगिकों का निर्माण, उनका उपयोग तथा उपयोग के बाद पुनः नाइट्रोजन का बनना क्या कहलाता है? नाइट्रोजन चक्र। प्रकृति में नाइट्रोजन से से व्युत्पन्न विभिन्न यौगिकों का निर्माण, उनका उपयोग तथा उपयोग के बाद पुनः नाइट्रोजन का बनाना क्या कहलाता है? नाइट्रोजन चक्र। आगे है, नाइट्रोजन के यौगिकों में सर्वप्रथम सर्वप्रमुख कौन है जिसका उपयोग बर्फ, नाइट्रिक अम्ल, उर्वरक, यूरिया, विस्फोटक, कृत्रिम रेशम आदि में बनाने में होता है? अमोनिया। नाइट्रोजन के यौगिकों में सर्वप्रमुख कौन है जिसका उपयोग बर्फ, नाइट्रिक अम्ल, उर्वरक, यूरिया, विस्फोटक, कृत्रिम रेशम आदि बनाने में होता है? अमोनिया। औद्योगिक रूप से अमोनिया गैस का निर्माण किस विधि से होता है? हैबर विधि। औद्योगिक रूप से अमोनिया गैस का निर्माण किस विधि से होता है? हैबर विधि। अब हम लोग आएंगे फास्फोरस। फास्फोरस के विभिन्न अपरूप किन रंगों में पाया जाता है? पीला, लाल, सिंदूरी, बैंगनी, काला। फास्फोरस के विभिन्न अपरूप किन रंगों में पाया जाता है? पीला, लाल, सिंदूरी, बैंगनी, काला। फास्फोरस के सभी अपरूपों में सबसे अधिक क्रियाशील है श्वेत फास्फोरस। फास्फोरस के सभी अपरूपों में सबसे अधिक क्रियाशील है श्वेत फास्फोरस। सुरक्षित दिया सलाई बनाने में फास्फोरस के किस अपरूप का उपयोग किया जाता है? लाल फास्फोरस। सुरक्षित दिया सलाई बनाने में फास्फोरस के किस अपरूप का प्रयोग किया जाता है? लाल फास्फोरस। चूहानाशक विष व विभिन्न प्रकार के विस्फोटकों, आतिशबाजी तथा अन्य के लिए अन्य के लिए बनाने में फास्फोरस के किस अपरूप का उपयोग किया जाता है? पीला फास्फोरस। चूहानाशक विष व विभिन्न प्रकार के विस्फोटकों, आतिशबाजी तथा अन्य के लिए के बनाने में फास्फोरस के किस अपरूप का उपयोग किया जाता है? पीला फास्फोरस। फास्फोरस के यौगिकों में सर्वप्रथम कौन है जो कि एक रंगहीन तथा सड़ी मछली सी गंध वाली गैस है तथा जिसका उपयोग धुएं के पर्दे तथा होम सिग्नल दूर से आने वाली जहाज़ों के लिए समुद्र में सिग्नल देने हेतु बनाने में किया जाता है? फॉस्फीन। फास्फोरस के यौगिकों में सर्वप्रथम कौन है जो कि एक रंगहीन तथा सड़ी मछली सी गंध वाली गैस है तथा जिसका उपयोग धुएं के पर्दे तथा होम सिग्नल दूर से आने वाले जहाज़ों के लिए समुद्र में सिग्नल देने हेतु बनाने में किया जाता है? फॉस्फीन। हैलोजन। हैलोजन किस भाषा का शब्द है तथा इसका क्या अर्थ है? ग्रीक भाषा का शब्द है, इसका अर्थ लवण उत्पादक होता है। हैलोजन किस भाषा का शब्द है तथा इसका क्या अर्थ है? हैलोजन ग्रीक भाषा का शब्द है, इसका अर्थ होता है लवण उत्पादक। हैलोजन परिवार के सदस्य कौन कौन है? हैलोजन परिवार के सदस्य fluorine, chlorine, bromine, iodine. Halogen परिवार के सदस्य कौन कौन है? हैलोजन परिवार के सदस्य फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन है। नवीन कृत्रिम तत्व टेनेसाइन को भी हैलोजन परिवार में रखा गया है। नवीन कृत्रिम तत्व टेनेसाइन को भी हैलोजन परिवार में रखा गया है। हैलोजन परिवार के सदस्यों को आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग में रखा गया है? सत्रह। हैलोजन परिवार के सदस्यों को आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग में रखा गया है? सत्रह।
आगे है आधुनिक आवर्त सारणी के वर्ग इकहत्तर में हैलोजन सदस्यों के साथ वह सदस्य कौन है जो एक रेडियो सक्रिय तथा अस्थायी तत्व है जिसे कृत्रिम विधियों द्वारा बनाया जाता है, जिस कारण इसका अध्ययन हैलोजन के साथ ना करके अलग वर्ग में किया जाता है? एस्टाटीन। एस्टाटीन। आधुनिक आवर्त सारणी के इकहत्तर में वर्ग एक इकहत्तर में, में हैलोजन सदस्य के साथ साथ वह कौन सदस्य है जो एक रेडियो सक्रिय अथवा तथा अस्थायी तत्व जिसे कृत्रिम विधियों द्वारा बनाया जाता है, जिस कारण इसका अध्ययन हैलोजन के साथ ना करके अलग वर्ग में किया जाता है? एस्टाटीन। आगे है फ्लोरीन। फ्लोरीन किस रूप में तथा किस रंग में पाई जाती है? फ्लोरीन गैस रूप में पाई जाती है, हल्का पीला रंग में। फ्लोरीन किस रूप में तथा किस रंग में पाई जाती है? फ्लोरीन गैस रूप में पाई जाती है, हल्का पीला रंग में। फ्लोरीन से बनने वाले किस यौगिक का उपयोग परमाणु ऊर्जा उत्पादन में किया जाता है? U F six, uranium hexafluoride, uranium hexafluoride. Fluorine से बनने वाले किस यौगिक का उपयोग परमाणु ऊर्जा में उत्पादन में किया जाता है? U F six, uranium hexafluoride. Fluorine से बनने वाले किस यौगिक का उपयोग परावैद्युतिकी में किया जाता है? S F six, sulphur hexafluoride. Fluorine से बनने वाले किस यौगिक का उपयोग परावैद्युतिकी में किया जाता है? S F six, sulphur hexafluoride. Fluorine से बनने वाले किस यौगिक का उपयोग क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक के संश्लेषण में किया जाता है, जो कि रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के रूप में उपयोग किया जाता है? H F, hydrofluoric acid. Fluorine से बनने वाले किस यौगिक का उपयोग क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक के संश्लेषण में किया जाता है, जो कि रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के रूप में उपयोग किया जाता है? H F, hydro hydrofluoric acid, hydrofluoric acid. Chlorine, chlorine किस रूप में पाई जाती है? क्लोरीन गैस रूप में पाई जाती है। क्लोरीन किस रूप में पाई जाती है? क्लोरीन गैस रूप में पाई जाती है। क्लोरीन का रंग किस प्रकार का होता है? क्लोरीन का रंग हरा पीला रंग का होता है। क्लोरीन का रंग किस प्रकार का होता है? क्लोरीन का रंग हरा पीला रंग का होता है। ब्रोमीन, ब्रोमीन किस अवस्था में रहने वाला तत्व है तथा इसका रंग किस प्रकार का होता है? ब्रोमीन द्रव अवस्था में रहने वाला तत्व, इसका रंग लाल बादामी कलर का होता है। ब्रोमीन के किस यौगिक का उपयोग नींद की दवा के रूप में होता है? Potassium bromide. ब्रोमीन के किस यौगिक का उपयोग नींद की दवा के रूप में होता है? पोटेशियम ब्रोमाइड का उपयोग। ब्रोमीन के किस यौगिक का उपयोग फोटोग्राफी में किया जाता है? ब्रोमीन के सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग फोटोग्राफी में किया जाता है। ब्रोमीन, ब्रोमीन के किस यौगिक का उपयोग सीसाकृत, सीसाकृत पेट्रोल में किया जाता है? एथिलीन ब्रोमाइड का। ब्रोमीन के किस यौगिक का उपयोग सीसाकृत पेट्रोल में किया जाता है? एथिलीन ब्रोमाइड को। आयोडीन, आयोडीन किस अवस्था में पाया जाता है तथा इसका रंग किस प्रकार का होता है? ठोस अवस्था में पाया जाता है, इसका रंग बैंगनी काला कलर का होता है। आयोडीन किस अवस्था में पाया जाता है तथा इसका रंग किस प्रकार का होता है? आयोडीन ठोस अवस्था में पाया जाता है, इसका रंग बैंगनी काला कलर का होता है।
आयोडीन के किस यौगिक का उपयोग कटे छिले शारीरिक अंगों पर पर लगाने के लिए रोगाणुनाशक के रूप में होता है? Tincture iodine. आयोडीन के किस यौगिक का उपयोग कटे छिले शारीरिक अंगों पर लगाने के लिए रोगाणुनाशक के रूप में होता है? Tincture iodine. आयोडीन की कमी से मानव शरीर में होने वाला रोग है गलगंड। आयोडीन की कमी से मानव शरीर में होने वाला रोग है गलगंड, गलगंड। अक्रिय गैस, निष्क्रिय गैस या उत्कृष्ट गैस, नोबल गैसेस। अक्रिय गैसों को आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग में रखा गया है? शून्य। अक्रिय गैसों को आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग में रखा गया है? शून्य। आधुनिक आवर्त सारणी के शून्य वर्ग में कितने तत्वों को रखा गया है? छः। आधुनिक आवर्त सारणी के शून्य वर्ग में कितने तत्वों को रखा गया है? छः। शून्य वर्ग में तत्व helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. शून्य वर्ग के तत्व helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. सभी अक्रिय गैसें होती है रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन। सभी अक्रिय गैसें होती है रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन। अक्रिय गैसों में अक्रिय गैसों में वायुमंडल में नहीं पाई जाती है रेडॉन। अक्रिय गैसों में वायुमंडल में नहीं पाई जाती है रेडॉन। अक्रिय गैसों में सबसे हल्की कौन है? हीलियम। अक्रिय गैसों में सबसे हल्की कौन है? हीलियम। किस अक्रिय गैस का उपयोग वायुयानों में तथा गुब्बारों में भरने में किया जाता है? हीलियम। किस अक्रिय गैस का उपयोग वायुयानों में तथा गुब्बारों को भरने में किया जाता है? हीलियम। किस अक्रिय गैस का उपयोग उच्च तापीय धातु कार्मिक प्रक्रियाओं में निष्क्रिय वातावरण उत्पन्न करने व बिजली बल्ब भरने में किया जाता है? आर्गन। किस अक्रिय गैस का उपयोग उच्च तापीय धातु कार्मिक प्रक्रियाओं में निष्क्रिय वातावरण उत्पन्न करने व बिजली बल्ब भरने में किया जाता है? आर्गन। किस अक्रिय गैस को ऑक्सीजन के साथ मिलाकर गहरे समुद्र में गोताखोर अपने श्वसन में प्रयोग करते हैं? हीलियम। किस अक्रिय गैस को ऑक्सीजन के साथ मिलाकर गहरे समुद्र में गोताखोर अपने श्वसन में प्रयोग करते हैं? हीलियम। आगे है, किस अक्रिय गैस का प्रयोग किस अक्रिय गैस का प्रयोग नाभिकीय प्रयोगों, शरीर की दोषपूर्ण वृद्धि के रेडियो एक्टिव उपचार तथा कैंसर जैसे मारक रोग के उपचार में किया जाता है? रेडॉन। किस अक्रिय गैस का प्रयोग नाभिकीय प्रयोगों, शरीर के दोषपूर्ण वृद्धि के रेडियो एक्टिव उपचार तथा कैंसर जैसे मारक रोग के उपचार में किया जाता है? रेडॉन। दमा रोग के उपचार में किस अक्रिय गैस का उपयोग किया जाता है? हीलियम। दमा रोग के उपचार में किस अक्रिय गैस का उपयोग किया जाता है? हीलियम। किस अक्रिय गैस का प्रयोग वायुयान चालकों के संकेतक संकेत संप्रेषण प्रकाश में विज्ञापन के लिए उपयोगी प्रतिदीप्त बल्बों में तथा ट्रैफिक व्यवस्था में लगे रंगीन प्रकाश आधारित संकेतों में किया जाता है? नियॉन। किस अक्रिय गैस का प्रयोग वायुयान चालकों के संकेत संप्रेषण प्रकाश में विज्ञापन के लिए उपयोगी प्रतिदीप्त बल्बों में तथा ट्रैफिक व्यवस्था में लगे रंगीन प्रकाश आधारित संकेतों में किया जाता है? नियॉन। ताप दीप्ति ताप दीप्ति बल्बों की कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए इसमें आर्गन की जगह किन अक्रिय गैसों को भरा जाता है? क्रिप्टन और जेनॉन। ताप दीप्ति बल्बों की कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए इसमें आर्गन की जगह किन अक्रिय गैसों को भरा जाता है? क्रिप्टन व जेनॉन। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर।
भारी जल की खोज किस वैज्ञानिक की किस जोड़ी ने की थी? यूरे व वासबर्न ने। भारी जल की खोज वैज्ञानिक की किस जोड़ी ने की थी? यूरे व वासबर्न ने। नाइट्रोजन गैस की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। नाइट्रोजन गैस की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। सभी हैलोजन में सबसे कम मात्रा में उपलब्ध है आयोडीन। सभी हैलोजनों में सबसे कौन सबसे कम मात्रा में उपलब्ध है? आयोडीन। अश्रु गैस, रंजक, दवाओं इत्यादि के निर्माण में हैलोजन वर्ग के किस तत्व का उपयोग किया जाता है? क्लोरीन। अश्रु गैस, रंजक, दवाओं इत्यादि के निर्माण में हैलोजन वर्ग के किस तत्व का उपयोग किया जाता है? क्लोरीन। हैबर विधि से अमोनिया गैस बनाने में किस गैस का प्रयोग होता है? हाइड्रोजन। हैबर विधि से अमोनिया गैस बनाने में किस गैस का प्रयोग होता है? हाइड्रोजन। सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों को रोककर तथा उसके दुष्प्रभाव से हमें बचाने वाली गैस कौन सी है? ओजोन। सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों को रोककर इसके दुष्प्रभाव से हमें बचाने वाली गैस कौन सी है? ओजोन। गुब्बारे में गुब्बारे भरने में हीलियम के साथ किस गैस का उपयोग होता है? हाइड्रोजन। गुब्बारे भरने में हीलियम के साथ किस गैस का उपयोग होता है? हाइड्रोजन। वनस्पति घी बनाने में किस गैस का उपयोग अपचायक के रूप में होता है? हाइड्रोजन। वनस्पति घी बनाने में किस गैस का उपयोग अपचायक के रूप में होता है? हाइड्रोजन। सभी हैलोजनों में सबसे अधिक क्रियाशील है फ्लोरीन। सभी हैलोजनों में सबसे अधिक अभिक्रियाशील है फ्लोरीन। सभी हैलोजन में सबसे कम क्रियाशील है आयोडीन। सभी हैलोजनों में सबसे कम क्रियाशील है आयोडीन। हैलोजन वर्ग के किस तत्व का उपयोग गैमेक्सिन, डीडीटी, डाइक्लोरोडाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन और फिर तथा ब्लीचिंग पाउडर, विरंजक चूर्ण जैसे महत्वपूर्ण यौगिकों के निर्माण में किया जाता है? क्लोरीन। क्लोरीन का। हैलोजन वर्ग के किस तत्व का प्रयोग उपयोग गैमेक्सिन, डीडीटी, डाइक्लोरोडाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन तथा ब्लीचिंग पाउडर, विरंजक चूर्ण जैसे महत्वपूर्ण यौगिकों के निर्माण में किया जाता है? क्लोरीन। हैलोजन वर्ग के किस तत्व का उपयोग हैलोजन वर्ग के किस तत्व का उपयोग कपड़ों व लकड़ी की गुद्दियों या लुगदियों जो कागज निर्माण में प्रयुक्त होते हैं के विरंजन में जल को रोगाणु मुक्त करने में दवाओं व विस्फोटकों के निर्माण में होता है क्लोरीन। हैलोजन वर्ग के किस तत्व का उपयोग कपड़ों व लकड़ी के गुद्दियों या लुगदियों जैसे जो कागज के निर्माण में प्रयुक्त होते हैं के विरंजन में जल को रोगाणु मुक्त करने दवाओं व विस्फोटकों के निर्माण में होता है क्लोरीन। मानव शरीर में गलकंड या घेंघा या कंडमाला या ग्वाइटर रोग हैलोजन वर्ग के किस तत्व की कमी से होता है? आयोडीन। मानव शरीर में गलकंड या घेंघा या कंडमाला या ग्वाइटर रोग हैलोजन वर्ग के किस तत्व की कमी से होता है? आयोडीन। गैसीय तत्वों की में सबसे भारी है रेडॉन। गैसीय तत्वों में सबसे भारी है रेडॉन। स्ट्रेंजर गैस या विचित्र गैस किसे कहते हैं? जेनॉन को। स्ट्रेंजर गैस या विचित्र गैस किसे कहते हैं? जेनॉन को।
जिन तत्वों में धातु व अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उपधातु। जिन तत्वों में धातु व अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उपधातु। Germanium, arsenic, antimony, boron, silicon, tellurium, polonium क्या है? उपधातु। Germanium, arsenic, antimony, boron, silicon, tellurium, polonium क्या है? उपधातु। किस तत्व को रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई? हाइड्रोजन। किस तत्व को रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है? हाइड्रोजन। फिर है मिश्र धातु, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। धातुओं एवं अधातुओं के या परस्पर धातु धातुओं के एक दूसरे से एक निश्चित अनुपात में मिलाने पर बने पदार्थ को क्या कहते हैं? मिश्र धातु। धातुओं और अधातुओं या परस्पर धातुओं को एक दूसरे से, से में से एक निश्चित अनुपात में मिलाने पर बने पदार्थ को क्या कहते हैं? मिश्र धातु। मिश्र धातुओं के भौतिक गुण उनके अवयवी धातुओं के गुण से भिन्न होते हैं या समान भिन्न होते हैं। मिश्र धातुओं के भौतिक गुण उनके अवयवी धातुओं के गुणों से भिन्न होते हैं या समान भिन्न होते हैं। मिश्र धातुएं उनके अवयव प्रतिशत में तथा उपयोग। नाम घटक प्रतिशत में जिनके निर्माण में उपयोगी। बेल घंटा तांबा अस्सी टीन बीस घंटियां। पीतल तांबा सत्तर जिंक जस्ता तीस बर्तन बनाने में। कांसा तांबा नब्बे टीन दस मूर्तियां सिक्के आभूषण बनाने में। रोल्ड गोल्ड तांबा नब्बे एल्यूमिनियम दस सस्ते आभूषण बनाने में। टांका सोल्डर टीन सड़सठ सीसा तैंतीस धातुओं में टांका लगाने में। जंगरोधी इस्पात लोहा तिहत्तर क्रोमियम अठारह निकल आठ कार्बन एक मोटर गाड़ी साइकिल बर्तन बनाने में। कृत्रिम सोना तांबा नब्बे एल्यूमिनियम दस आभूषण बनाने में। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर लोहा एवं 0.1 से 1.5 परसेंट कार्बन की मिश्र धातु को क्या कहा जाता है? इस्पात। लोहा एवं 0.1 से 1.5 परसेंट कार्बन की मिश्र धातु को क्या कहा जाता है? इस्पात। मिश्र धातु नाइक्रोम में किन धातुओं का मिश्रण होता है? निकेल, लोहा, क्रोमियम, मैंगनीज। मिश्र धातु नाइक्रोम में किन धातुओं का मिश्रण होता है? निकिल, लोहा, क्रोमियम, मैंगनीज। जिरकोनियम धातु का प्रयोग किस प्रकार के मिश्र धातुओं के निर्माण में किया जाता है? अभेद गोली सह। जिरकोनियम धातु का उपयोग किस प्रकार की मिश्र धातु के निर्माण में किया जाता है? अभेद गोली सह। इस्पात को उच्च ताप पर गर्म कर धीरे धीरे ठंडा करने पर उसकी कठोरता घट जाती है। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एनीलिंग। इस्पात को उच्च ताप पर गर्म कर धीरे धीरे ठंडा करने पर उसकी कठोरता घट जाती है। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एनीलिंग। पारा के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? अमलगम। पारा के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? अमलगम। मिश्र धातुएं अपनी अवयवी धातुओं की तुलना में होती है अधिक कठोर व अधिक संक्षारण रोधी। मिश्र धातुएं अपनी अवयवी धातुओं की तुलना में होती है अधिक कठोर व अधिक संक्षारण रोधी।
सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर। बाजार में कैल्शियम नाइट्रेट को किस नाम से जाना जाता है? नॉर्वेजी, नॉर्वेजिनियन साल्टपीटर। बाजार में कैल्शियम नाइट्रेट को किस नाम से जाना जाता है? नॉर्वेजिनियन साल्टपीटर। कार्बन के साथ कैल्शियम साइनाइड का मिश्रण बाजार के में, में किस नाम से जाना जाता है? नाइट्रोली, नाइट्रोलिम, नाइट्रोलिम। कार्बन के साथ कैल्शियम साइनाइड का मिश्रण बाजार में किस नाम से जाना जाता है? नाइट्रोलिम। आगे अध्याय सोलह, मानव निर्मित पदार्थ, बेसिक प्रश्न तथा उनके उत्तर। सीमेंट, चूना पत्थर या खड़िया को मृत्तिका, लाल मिट्टी या शैल चट्टान के साथ अधिक देर तक गर्म करने से प्राप्त होने वाला पदार्थ कहलाता है सीमेंट। चूना पत्थर या खड़िया को मृत्तिका, लाल मिट्टी या शैल चट्टान के साथ अधिक देर तक गर्म करने से प्राप्त होने वाला पदार्थ कहलाता है सीमेंट। सीमेंट प्रमुख रूप से किसके एल्यूमिनेटो एवं सिलिकेटो का मिश्रण है? कैल्शियम। सीमेंट प्रमुख रूप से किसके एल्यूमिनेटो एवं सिलिकेटो का मिश्रण है? कैल्शियम। सीमेंट में मुख्य रूप से किन तत्वों के ऑक्साइड मिले होते हैं? चूना व सिलिका। सीमेंट में मुख्य रूप से किन तत्वों के ऑक्साइड मिले होते हैं? चूना व सिलिका। सीमेंट में चूना व सिलिका के अतिरिक्त अन्य किन तत्व, किन किन तत्वों के ऑक्साइड मिले होते हैं? Aluminium, magnesium, magnesium, Fe, ferrum, sulphur, फिर सोडियम। अब हम लोग सीमेंट में दृढ़ता प्रदान करने के उद्देश्य से जल, जल के साथ मिलाया जाता है जिप्सम। सीमेंट में दृढ़ता प्रदान करने के लिए जल के साथ मिलाया जाता है जिप्सम। सीमेंट का प्रयोग सर्वप्रथम किस ईस्वी में किसने तथा किस नाम से किया था? 1824 ईस्वी में जोसेफ एस्पिडन ने पोर्टलैंड सीमेंट के नाम से किया था। सीमेंट का प्रयोग सर्वप्रथम किस ईस्वी में किसने तथा किस नाम से किया था? 1824 ईस्वी में जोसेफ एस्पिडन ने Portland cement. Joseph Aspdin England के निवासी थे तथा पोर्टलैंड इंग्लैंड में एक स्थान का नाम है। जब सीमेंट के साथ बालू व जल मिलाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? मोर्टार या गारा। जब सीमेंट के साथ बालू व जल मिलाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? मोर्टार या गारा। मोर्टार का उपयोग मुख्यतः इमारत के किस भाग के निर्माण में किया होता है? फर्श। मोर्टार का उपयोग मुख्यतः इमारत के किस भाग के निर्माण में होता है? फर्श के निर्माण में। जब सीमेंट के साथ बालू छ बालू जल छोटे छोटे कंकड़ पत्थर मिलाए जाते हैं तो इस मिश्रण को क्या कहा जा, कहा जाता है? कंक्रीट। जब सीमेंट के साथ बालू जल व छोटे छोटे कंकड़ पत्थर मिलाए जाते हैं तो इस मिश्रण को क्या कहा जाता है? कंक्रीट। कंक्रीट का प्रयोग मुख्यतः क्या बनाने में किया जाता है? छत, पुल व बांध। कंक्रीट का प्रयोग मुख्यतः क्या बनाने में किया जाता है? छत, पुल व बांध। कांच, कांच क्या है? कांच एक, एक अतिशीतलित, अतिशीतित द्रव है। कांच क्या है? एक अतिशीतित द्रव है। कांच किस रूप में पाया जाता है? अक्रिस्टलीय रूप में। कांच किस रूप में पाया जाता है? अक्रिस्टलीय रूप में। कैल्शियम व सोडियम के कार्बोनेटों को सिलिका के साथ गर्म करने पर जल या अम्लों में अविलय जो मिश्रण विलयन प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? कांच कहते हैं।
कैल्शियम व सोडियम के कार्बोनेटों को सिलिका के साथ गर्म करने पर जल या अम्लों में अविलय जो मिश्रण विलयन प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? कांच कहते हैं। कांच की वस्तुओं को बनाने में, बनाने के बाद उन्हें विशेष प्रकार की भट्टियों में धीरे धीरे ठंडा करने की क्रिया क्या कहलाती है? कांच का तापानुशीतलन या अनिलीकरण। कांच की वस्तुओं को बनाने के बाद उन्हें विशेष प्रकार की भट्टियों में धीरे धीरे ठंडा करने की क्रिया क्या कहलाती है? कांच का तापानुशीतलन या अनिलीकरण। आगे है दोस्तों, कांच का रंग मिश्रित पदार्थ, कांच का रंग मिश्रित पदार्थ, नारंगी लाल सिलेनियम ऑक्साइड, नारंगी लाल सिलेनियम ऑक्साइड, चटक लाल क्यूप्रस ऑक्साइड व कैडमियम सल्फाइड, नींबू जैसा पीला क्यूप्रस लवण, नींबू जैसा पीला क्यूप्रस लवण, हरा व हरा पीला, हरा व हरा पीला पोटेशियम डाइक्रोमेट, रूबी लाल, रूबी लाल गोल्ड क्लोराइड, रूबी लाल गोल्ड क्लोराइड, प्रतिदीप्तशील पीला फेरिक लवण या सोडियम यूरेनेट, प्रतिदीप्तशील पीला फेरिक लवण या सोडियम यूरेनेट, पीकॉक मयूर नीला क्यूप्रिक लवण, पीकॉक मयूर नीला क्यूप्रिक लवण, हरा सोडियम क्रोमेट या फेरस ऑक्साइड, हरा सोडियम क्रोमेट या फेरस ऑक्साइड। साबुन, साबुन उच्च वसीय अम्लों जैसे कि स्टीयरिक, पामिटिक अथवा ओलिक अम्ल के सोडियम अथवा पोटेशियम लवणों को के मिश्रण क्या कहलाते हैं? साधारण साबुन। उच्च वसीय अम्लों जैसे स्टीयरिक, पामिटिक अथवा ओलिक अम्ल के सोडियम अथवा पोटासियम लवणों के मिश्रण क्या कहलाते हैं? साधारण साबुन। साबुन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? साबुनीकरण। साबुन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? साबुनीकरण। वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण होते हैं तथा कपड़ा धोने में काम आते हैं क्या कहलाते हैं? कड़े साबुन। वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण होते हैं तथा कपड़ा धोने के काम में, कपड़ा धोने में काम आते हैं क्या कहलाते हैं? कड़े साबुन। वे साबुन जो वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के पोटासियम लवण होते हैं तथा जिनका उपयोग स्नान करने में किया जाता है क्या कहलाते हैं? मुलायम साबुन। वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के पोटासियम लवण होते हैं तथा जिनका उपयोग स्नान करने में किया जाता है क्या कहलाते हैं? मुलायम साबुन। साबुन बनाने के लिए कच्चा पदार्थ कहाँ से प्राप्त होता है? पेट्रोलियम से। साबुन बनाने के लिए कच्चा पदार्थ कहाँ से प्राप्त होता है? पेट्रोलियम से। डिटर्जेंट, डिटर्जेंट क्या है? डिटर्जेंट लंबी श्रृंखला के हाइड्रोकार्बन है। डिटर्जेंट क्या है? डिटर्जेंट लंबी श्रृंखला के हाइड्रोकार्बन है। डिटर्जेंट किन आयनों के साथ अघुलनशील लवण नहीं बनाते हैं जिस कारण ये साबुन से श्रेष्ठ माने जाते हैं? C A plus plus, M G plus plus, F E three plus. Detergent बनाने के लिए कच्चा माल कहाँ से प्राप्त होता है? वनस्पति तेल से। डिटर्जेंट बनाने के लिए कच्चा माल कहाँ से प्राप्त होता है? वनस्पति तेल से। सोडियम एल्काइल सल्फोनेट तथा सोडियम एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट क्या है? डिटर्जेंट है। सोडियम एल्काइल सल्फोनेट तथा सोडियम एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट क्या है? डिटर्जेंट है। फिर है डिटर्जेंट को एंजाइम के साथ मिलाकर एकदम स्वच्छ धुलाई करने को क्या कहते हैं? माइक्रोसिस्टम धुलाई। डिटर्जेंट को एंजाइम के साथ मिलाकर एकदम स्वच्छ धुलाई करने को क्या कहते हैं? माइक्रोसिस्टम धुलाई। डायनामाइट, डायनामाइट क्या है? एक विस्फोटक है। डायनामाइट क्या है? एक विस्फोटक है। कुछ समय पहले तक किस पदार्थ को किसी अक्रिय गैसों जैसे लकड़ी के बुरादे में अवशोषित करके डायनामाइट बनाया जाता था? नाइट्रोग्लिसरीन। कुछ समय पहले तक किस पदार्थ को किसी अक्रिय गैसों जैसे लकड़ी के बुरादे में अवशोषित करके डायनामाइट बनाया जाता था? नाइट्रोग्लिसरीन। फिर आधुनिक डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की जगह किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? Sodium nitrate. आधुनिक डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की जगह किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? Sodium nitrate. Trinitrotoluene, trinitrotoluene, trinitrotoluene क्या है? एक विस्फोटक है। ट्राइनाइट्रोटोलुइन क्या है? एक विस्फोटक है। ट्राइनाइट्रोटोलुइन किस प्रकार का पदार्थ है? क्रिस्टलीय ठोस। ट्राइनाइट्रोटोलुइन किस प्रकार का पदार्थ है? क्रिस्टलीय ठोस। ट्राइनाइट्रोटोलुइन का रंग किस प्रकार का होता है? हल्का पीला। ट्राइनाइट्रोटोलुइन का रंग किस प्रकार का होता है? हल्का पीला। ट्राइनाइट्रोटोलुइन बनाने के लिए टोलुइन को किनके साथ क्रिया कराया जाता है? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल व नाइट्रिक अम्ल। ट्राइनाइट्रोटोलुइन बनाने के लिए टोलुइन को किसके साथ क्रिया कराया जाता है? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल व नाइट्रिक अम्ल। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन टीएनजी, ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन क्या एक विस्फोटक है? ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन क्या एक विस्फोटक है? ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन किस प्रकार का पदार्थ है? रंगहीन तैलीय द्रव। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन किस प्रकार का पदार्थ है? रंगहीन तैलीय द्रव। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन को बनाने के लिए ग्लिसरीन को किसके साथ क्रिया कराया जाता है? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल व नाइट्रिक अम्ल। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन को बनाने के लिए ग्लिसरीन को किसके साथ क्रिया कराया जाता है? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल व नाइट्रिक अम्ल। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन का उपयोग कहाँ किया जाता है? डायनामाइट बनाने में। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन का उपयोग कहाँ किया जाता है? डायनामाइट बनाने में। ट्राइनाइट्रोफिनॉल टीएनएफ, ट्राइनाइट्रोफिनॉल किस प्रकार का पदार्थ है? क्रिस्टलीय ठोस। ट्राइनाइट्रोफिनॉल किस प्रकार का पदार्थ है? क्रिस्टलीय ठोस। ट्राइनाइट्रोफिनॉल का रंग किस प्रकार का होता है? हल्का पीला। ट्राइनाइट्रोफिनॉल का रंग किस प्रकार का होता है? हल्का पीला। ट्राइनाइट्रोफिनॉल को किस अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? पिक्रिक अम्ल। ट्राइनाइट्रोफिनॉल को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? पिक्रिक अम्ल। ट्राइनाइट्रोफिनॉल बनाने के लिए फिनॉल को किसके साथ अभिक्रिया कराई जाती है? सांद्र नाइट्रिक अम्ल। ट्राइनाइट्रोफिनॉल बनाने के लिए फिनॉल को किसके साथ अभिक्रिया कराई जाती है? सांद्र नाइट्रिक अम्ल। गन पाउडर, गन पाउडर किसका किनका मिश्रण है? गन पाउडर पोटासियम या सोडियम नाइट्रेट चारको चारकोल कोमा सल्फर का। गन पाउडर किनका मिश्रण है? गन पाउडर पोटासियम या सोडियम नाइट्राइट चारकोल या सल्फर का। गन पाउडर में पोटासियम या सोडियम नाइट्राइट चारकोल तथा सल्फर का अनुपात क्या होता है? पंद्रह अनुपात तीन अनुपात दो, पंद्रह अनुपात तीन अनुपात दो। सम्मिश्रित प्रश्नोत्तर।
फोटोक्रोमेटिक फोटोक्रोमेटिक कांच किसकी उपस्थिति के कारण धूप में स्वतः काला हो जाता है? Silver bromide. फोटोक्रोमेटिक कांच किसकी उपस्थिति के कारण धूप में स्वतः काला हो जाता है? Silver bromide. किस रासायनिक यौगिक को पर्पल ऑफ कसियस भी कहते हैं? Gold chloride. किस रासायनिक यौगिक को पर्पल ऑफ कैसियस भी कहते हैं? Gold chloride. डायनामाइट का आविष्कार किस ईस्वी में तथा किसने किया था? अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में अल्फ्रेड नोबेल ने। डायनामाइट का आविष्कार किस ईस्वी में तथा किसने किया था? अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में अल्फ्रेड नोबेल ने। नोबेल का तेल, नोबेल का तेल के नाम से किस विस्फोटक को जाना जाता है? ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन। ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन को नोबेल का तेल के नाम से किस विस्फोटक को जाना जाता है? ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन। किस विस्फोटक को विस्फोटकों का अग्रदूत कहा जाता है? Gun powder. किस विस्फोटक को विस्फोटकों का अग्रदूत कहा जाता है? Gun powder. गन पाउडर की खोज किसने की थी? गन पाउडर की खोज रोजर बैंकन ने की थी। गन पाउडर की खोज किसने की थी? गन पाउडर की खोज रोजर बैंकन ने की थी। आगे है अध्याय सत्रह, कुछ प्रमुख रा, आ, कुछ प्रमुख रासायनिक यौगिकों के व्यापारिक व रासायनिक नाम। कुछ प्रमुख रासायनिक यौगिकों के व्यापारिक व रासायनिक नाम। साधारण नमक सोडियम क्लोराइड, साधारण नमक सोडियम क्लोराइड, लाल सिंदूर लेड परऑक्साइड, लाल सुंदर लेड परऑक्साइड, लाल दवा सो, सोडियम पोटेशियम परमैंगनेट ले, लाल दवा पोटेशियम परमैंगनेट, सुहागा बोरेक्स, सुहागा borax, gypsum calcium sulphate, gypsum calcium sulphate, फिटकरी पोटासियम एल्यूमिनेट एल्यूमिनियम सल्फेट, फिटकरी पोटासियम एल्यूमिनियम सल्फेट, खाने का सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट, खाने का सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट, धोने का सोडा सोडियम कार्बोनेट, धोने का soda sodium carbonate, caustic soda sodium hydroxide, caustic soda sodium hydroxide, caustic potash potassium hydroxide, caustic potash potassium hydroxide, शुष्क बर्फ कार्बन डाइऑक्साइड, शुष्क बर्फ कार्बन डाइऑक्साइड, चाक लिखने में उपयोगी कैल्शियम कार्बोनेट, चौक लिखने में उपयोगी कैल्शियम कार्बोनेट, नीला थोथा कॉपर सल्फेट, नीला थोथा copper sulphate, spirit methyl alcohol, spirit methyl alcohol, विरंजक चूर्ण कैल्शियम हाइड्रोक्लोराइड, विरंजक चूर्ण कैल्शियम हाइड्रोक्लोराइड। फिर है नौसादर अमोनियम क्लोराइड, नौसादर अमोनियम क्लोराइड। आगे है दोस्तों व्यापारिक नाम रासायनिक नाम। सोडा का व्यापारिक व्यापारिक नाम सोडा, रासायनिक नाम पोटासियम नाइट्रेट है। चूना व्यापारिक नाम है, रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्साइड है। सिलिका व्यापारिक नाम है, रासायनिक नाम सिलिकॉन ऑक्साइड है। मंड व्यापारिक नाम है और इसका रासायनिक नाम स्टार्च है। एल्कोहल व्यापारिक नाम, इसका रासायनिक नाम एथिल एल्कोहल है। सिरका व्यापारिक नाम, इसका रासायनिक नाम एसिटिक एसिड घोल है। अंगूर का रस व्यापारिक नाम है, रासायनिक नाम ग्लूकोज है। चूना पत्थर व्यापारिक नाम, रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट, व्यापारिक नाम फिनॉल और रासायनिक नाम कार्बोनिक कार्बोनिल अम्ल। हरा कसीम व्यापारिक नाम, रासायनिक नाम फेरस सल्फेट। नीला कसीम व्यापारिक नाम और नाम हो गया कॉपर सल्फेट। लिथोर्ज व्यापारिक नाम, रासायनिक नाम लेड ऑक्साइड।
प्रमुख रासायनिक तत्व तथा उनके खोजकर्ता। प्रमुख रासायनिक तत्व उनके खोजकर्ता। Hydrogen Henry Cavendish, hydrogen Henry Cavendish. Magnesium Joseph Black, magnesium Joseph Black. Phosphorus Hennig Brand, phosphorus Hennig Brand. Argon Lord रे, रेलेई व William Ramsay, argon Lord Rayleigh व William Ramsay. Nitrogen Daniel Rutherford, nitrogen Daniel Rutherford. Oxygen Carl Wilhelm Scheele. Helium Pierre Janssen व Norman Lockyer. Aluminium Hans Christian Oersted, aluminium Hans Christian Oersted. फिर silicon Jöns Jacob Berzelius, Jöns Jacob Berzelius. Tungsten, tungsten Carl Wilhelm Scheele, tungsten Carl Wilhelm Scheele. Sodium Humphry Davy, sodium Humphry Davy. Chlorine Carl Wilhelm Scheele, chlorine Carl Wilhelm Scheele. Manganese Carl Wilhelm Scheele. Nickel Axel Frederick Cronstedt, Cronstedt. Nickel Axel Frederick Cronstedt. Potassium Humphry Davy, potassium Humphry Davy. Bismuth Claude Francois Klaproth. Uranium Martin Heinrich Klaproth. Cobalt George George Brønsted, cobalt George Brønsted. Krypton gas, krypton gas William Ramsay व Morris Travers Travers. Xenon William Ramsay व Morris Morris Travers. Neon William Ramsay व Morris Travers. Germanium Clemens Winkler, germanium Clemens Winkler. Platinum Antonio de Ulloa. Radon Friedrich Ernst Ernst Dorn. Thorium Jöns Jacob Berzelius. Radium Marie Curie व Pierre Curie. Plutonium Seaborg Maximilian Macmillan व Kennedy. Calcium Humphry Davy, calcium Humphry Davy. Bromine Antoine Jerome Balard व Carl Jacob Löwig. Barium Carl Wilhelm Scheele. Iodine Bernard Courtois. Magnesium की खोज 1755 ईस्वी में जॉर्ज जोसेफ ब्लैक ने की थी, परंतु सबसे पहले इसका नामकरण, इसका पृथक्करण आइसोलेशन 1808 ईस्वी में हम्फ्री डेवी ने मैग्नीशियम ऑक्साइड से की थी। ऑक्सीजन का आविष्कार स्वीडन के रसायनज्ञ कार्ल विल्हेम शीले ने 1772 ईस्वी में की थी, परंतु दुर्भाग्यवश प्रकाशन 1777 ईस्वी में हुआ था। परंतु ब्रिटिश रसायनज्ञ जोसेफ प्रिस्टले द्वारा 1774 ईस्वी में खोजी गई ऑक्सीजन का प्रकाशन 1775 ईस्वी में ही हो गया था। इसलिए जोसेफ प्रिस्टले द्वारा ऑक्सीजन के खोजकर्ता के रूप में अपना दावा किया गया था। रेडॉन गैसों की खोज 1900 ईस्वी में जर्मन भौतिकवेत्ता एफ ई डॉर्न ने की थी, जबकि रेडॉन से निकलने वाली अल्फा विकिरण की खोज 1899 ईस्वी में अर्नस्ट अर्नस्ट रदरफोर्ड तथा रॉबर्ट बॉबी ओवर्स ने की थी, ओवेंस ने की थी। बेरियम की खोज सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कार्ल विल्हेम सीले ने की थी, परंतु इसकी पहली बार इसका पृथक्करण अठारह सौ आठ ईस्वी में हम्फ्री डेवी ने की थी। कार्बन, आयरन, लोहा, sulphur, antimony, gold, copper, silver, tin, lead, सीसा, मरकरी की खोजकर्ता अज्ञात हैं। रसायन विज्ञान से संबंधित प्रमुख आविष्कारक, आविष्कार व उनके आविष्कारक। पहला बुनसन बर्नर रॉबर्ट बुनसन, परमाणु विखंडन ऑटो हॉन, वायु दाबमापी बैरोमीटर इवान गेलिस्ता टॉरिसेली, विद्युत संचायक बैटरी गॉस्टन प्लांटे, गॉस्टन प्लांटे, अल्फा कण अर्नेस्ट रदरफोर्ड, परमाणुवीय नाभिक अर्नेस्ट रदरफोर्ड, फिर बीटा कण अर्नेस्ट रदरफोर्ड, परमाणु की संरचना नील्स बोर, शुष्क शुष्क सेल बैटरी जॉर्ज लेक्लांसे, शुष्क सेल बैटरी जॉर्ज लेक्लांसे, परमाणुवाद जॉन डाल्टन, परमाणुवाद John Dalton, neon lamp George Claude, neon lamp George Claude, विद्युत battery Alessandro Volta, Alessandro Volta, safety lamp Humphry Davy, safety lamp Humphry Davy, nylon wireless कैथो कैरोथर्स। नोट, विद्युत संचायक बैटरी एक लीड एसिड बैटरी थी जो आगे चलकर पहली बार रिचार्जेबल इलेक्ट्रॉनिक बैटरी बन गई। अगला अध्याय है बीस, संपूर्ण रसायन विज्ञान के संबंध में मिश्रित प्रश्नोत्तर। तो चलते हैं दोस्तों, हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला, देखते हैं टॉपिक कह रहा है रसायन विज्ञान का विकास सर्वप्रथम किस देश में हुआ? मिस्र में। रसायन विज्ञान का विकास सर्वप्रथम किस देश में हुआ? मिस्र में। Chemistry शब्द की उत्पत्ति किस देश से हुई? मिस्र से। Chemistry शब्द की उत्पत्ति किस देश से हुई? मिस्र से। पृथ्वी की आयु निर्धारण करने में कौन सी विधि का प्रयोग करते हैं? Uranium dating. पृथ्वी की आयु निर्धारित करने में कौन सी विधि का उपयोग करते हैं? Uranium dating. फिर होल मार्क का चिन्ह किन उत्पादों पर लगाया जाता है? स्वर्णाभूषण। होल मार्क का चिन्ह किन उत्पादों पर लगाया जाता है? स्वर्णाभूषण। शौचालयों में दुर्गंधनाशी के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? ऑर्थोक्लोरोफिनॉल। ऑर्थोक्लोरोफिनॉल का शौचालयों में दुर्गंधनाशी के रूप में प्रयोग किसका प्रयोग किया जाता है? ऑर्थोक्लोरोफिनॉल। शराब का निर्माण किस क्रिया के परिणाम स्वरूप होता है? किण्वन। शराब का निर्माण किस क्रिया के परिणाम स्वरूप होता है? किण्वन। पुरातत्व अवशेषों तथा अथवा जीवाश्मों की आयु निर्धारित करने के लिए किस तत्व का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है? रेडियो सक्रिय कार्बन सी फोर्टीन। पुरातत्व अवशेषों अथवा जीवाश्मों की आयु निर्धारित करने के लिए किस तत्व का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है? रेडियो सक्रिय कार्बन सी फोर्टीन। यदि किसी द्रव में घुलनशील पदार्थ मिलाया जाए तो उसके पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ता है। यदि किसी द्रव में घुलनशील पदार्थ मिलाया जाए तो उसके पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ता है। यदि क्लोरोफॉर्म बेहोश करने वाली दवा को सूर्य के प्रकाश में वायुमंडल में छोड़ दिया जाए तो उस पर क्या प्रभाव पड़ता है? फॉस्जीन में बदल जाएगी। फॉस्जीन में बदल जाएगी। फॉस्जीन एक विषैली गैस है। फॉस्जीन एक विषैली गैस है।
आगे, मिट्टी का क्षारकत्व को घटाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? जिप्सम। मिट्टी का क्षारकत्व घटाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? जिप्सम। टेलकम पाउडर के निर्माण में किस खनिज का प्रयोग किया जाता है? थियोफेस्टस। टेलकम, टेलकम पाउडर के निर्माण में किस खनिज का प्रयोग किया जाता है? थियोफेस्टस। शुष्क बर्फ अर्थात ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को गर्म करने पर किसमें करने पर यह किसमें परिवर्तित हो जाती है? सीधे ठोस में। शुष्क अर्थात ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को गर्म करने पर यह किसमें परिवर्तित हो जाती है? सीधे ठोस में। पिक्रिक अम्ल क्या है? इसका उपयोग कहाँ तथा किस रूप में किया जाता है? पिक्रिक अम्ल कार्बनिक यौगिक है और प्रयोगशालाओं में अभिकर्मक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। पिक्रिक अम्ल क्या है? इसका कहाँ उपयोग कहाँ तथा किस रूप में किया जाता है? पिक्रिक अम्ल कार्बनिक यौगिक है, इसका प्रयोग प्रयोगशालाओं में अभिकर्मक के रूप में किया जाता है। सामान्यतः सामान्यतः दूध का वह रूप जिसमें वसा की मात्रा अधिक तथा पानी की मात्रा कम होती है, क्या कहते हैं? क्रीम। सामान्यतः दूध का वह रूप जिसमें वसा की मात्रा अधिक तथा पानी की मात्रा कम होती है, क्या कहते हैं? क्रीम। हंसाने वाली गैस को किस गैस कहते हैं, को किस गैस को कहते हैं? Nitrous oxide. हंसाने वाली गैस किस गैस को कहते हैं? Nitrous oxide. हड्डियों में कितना प्रतिशत फास्फोरस पाया जाता है? आठ। हड्डियों में कितना प्रतिशत फास्फोरस पाया जाता है? आठ। फॉस्जिन, फॉस्फिन गैस का उपयोग कहाँ किया जाता है? समुद्री यात्रा में होम्स सिग्नल देने। फॉस्फिन गैस का उपयोग कहाँ किया जाता है? समुद्री यात्रा में होम्स सिग्नल देने में। फूलों की का उड़ाने वाली गैस है, फूलों का उड़ाने वाली गैस है क्लोरीन। फूलों को उड़ाने वाली गैस है क्लोरीन। बर्तनों की कलाई करने में, बर्तनों की कलाई करने में किसका प्रयोग किया जाता है? Ammonium chloride. बर्तनों की कलाई करने में किसका प्रयोग किया जाता है? Ammonium chloride. आगे है दोस्तों, शुद्ध अल्कोहल में क्या मिलाकर पावर अल्कोहल के रूप में हवाई जहाज के ईंधन के लिए प्रयोग किया जाता है? बेंजीन या ईथर। बेंजीन या ईथर। शुद्ध अल्कोहल में क्या मिलाकर पावर अल्कोहल के रूप में हवाई जहाज के ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है? बेंजीन या ईथर। कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? Ethyl acetate. कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? Ethyl acetate. प्रयोगशाला में बनाया गया पहला कार्बनिक पदार्थ है यूरिया। प्रयोगशाला में बनाया गया पहला कार्बनिक पदार्थ है यूरिया। एसिट, एसिटिलीन का प्रयोग कहाँ किया जाता है? प्रकाश उत्पन्न करने में। एसिटिलीन का प्रयोग कहाँ किया जाता है? प्रकाश उत्पन्न करने में। रक्त का प्रवाह रोकने के लिए किस यौगिक का प्रयोग किया जाता है? Ferric chloride. रक्त का प्रवाह रोकने के लिए किस यौगिक का प्रयोग किया जाता है? Ferric chloride. सौर सेलों में कौन सा पदार्थ प्रयुक्त होता है? सीजियम। सौर सेलों में कौन सा पदार्थ प्रयुक्त होता है? सीजियम। यदि दूध से क्रीम अलग कर दिया जाए तो उसके घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बढ़ जाएगा। यदि दूध से क्रीम अलग कर दिया जाए तो उसके, उसके घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बढ़ जाएगा। अस्पतालों में कृत्रिम सांस के लिए प्रयुक्त सिलेंडरों में किन गैसों का मिश्रण होता है? ऑक्सीजन व हीलियम। अस्पतालों में कृत्रिम सांस के लिए प्रयुक्त सिलेंडर में कौन सा गैस प्रयुक्त होता है? ऑक्सीजन व हीलियम। ठंडे देशों में हिमांक कम करने के लिए कारों के रेडिएटरों में क्या मिलाया जाता है? Ethylene glycol. ठंडे देशों में हिमांक कम करने के लिए कारों के रेडिएटरों में क्या मिलाया जाता है? Ethylene glycol. पुराने तैलचित्रों के रंग, पुराने तैल चित्रों के रंगों को फिर से उभारने के लिए किस यौगिक का प्रयोग उपयोग किया जाता है? Hydrogen hydrogen peroxide hydrogen peroxide. तो पुराने तैल चित्रों के रंगों को फिर से उभारने के लिए किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? Hydrogen peroxide. सोडियम को कहाँ रखा जाता है? मिट्टी के तेल में। सोडियम को कहाँ रखा जाता है? मिट्टी के तेल में। फिर किस रासायनिक यौगिकों को गंधक अम्ल, ऑयल ऑफ विट्रोल कहा जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। किस रासायनिक यौगिक को गंधक अम्ल, ऑयल ऑफ विट्रोल कहा जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। सोना पारा में डूब जाता है क्योंकि सोना का घनत्व पारा से होता है अधिक। सोना पारा में डूब जाता है क्योंकि सोना का घनत्व पारा से होता है अधिक। ग्लोबर साल्ट किसे कहते हैं? सोडियम सल्फेट को। ग्लोबर साल्ट किसे कहते हैं? सोडियम सल्फेट को। क्विक सिल्वर किसे कहते हैं? मरकरी को। क्विक सिल्वर किसे कहते हैं? मरकरी को। क्विक लाइम किसे कहते हैं? कैल्शियम ऑक्साइड को। क्विक लाइम किसे कहते हैं? कैल्शियम ऑक्साइड को। रेड लेड या सिंदूर किसे कहते हैं? P B three O four को। रेड लेड या सिंदूर किसे कहते हैं? P B three O four को। जंग का जंग का रासायनिक संगठन है F E two O three X H two O. जंग का रासायनिक संगठन क्या है? F E two O three X H two O. Marble का रासायनिक सूत्र क्या है? C S C O three. Marble का रासायनिक सूत्र क्या है? C S C O three. जल कांच किसे कहते हैं? Sodium silicate. जल कांच किसे कहते हैं? Sodium silicate. आयोडीन के अल्कोहली विलयन को क्या कहते हैं? Iodine tincture. आयोडीन के अल्कोहली विलयन को क्या कहते हैं? Iodine tincture. फॉर्मिक अम्ल किनसे प्राप्त होता है? लाल चींटियों से। फॉर्मिक अम्ल किनसे प्राप्त होता है? लाल चींटियों से। किनके बने मिश्रण को पावर अल्कोहल कहते हैं? बेंजीन, पेट्रोल व एथिल अल्कोहल। किनके मिश्रण को पावर अल्कोहल कहते हैं? बेंजीन, पेट्रोल व एथिल अल्कोहल। सर्वाधिक विद्युत चालक अधातु कौन है? ग्रेफाइट। सर्वाधिक विद्युत चालक अधातु कौन है? ग्रेफाइट। पाँच प्रतिशत जल वाले इथेनॉल को क्या कहते हैं? परिशोधित स्प्रिट। पाँच प्रतिशत जल वाले इथेनॉल को क्या कहते हैं? परिशोधित स्प्रिट। भूपरत में सबसे कम मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है एस्टा एस्टाटीन। भूपरत में सबसे कम मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है एस्टाटीन। भूपरत में सबसे अधिक मात्रा में भूपरत में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। भूपरत में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है नाइट्रोजन। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है नाइट्रोजन। द्रव स्वर्ण किसे कहते हैं? किसे कहा जाता है? पेट्रोलियम को। द्रव स्वर्ण किसे कहा जाता है? पेट्रोलियम को। केवल किसके परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? हाइड्रोजन के। केवल किसके परमाणु में के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? हाइड्रोजन के। गोल्ड, प्लेटिनम, मरकरी, सिल्वर को सामूहिक रूप से क्या कहा जाता है? उत्कृष्ट धातुएं। गोल्ड, प्लेटिनम, मरकरी, सिल्वर को सामूहिक रूप से क्या कहा जाता है? उत्कृष्ट धातुएं। ठोस अधातुओं में सबसे भारी तत्व है एस्टाटीन। ठोस अधातुओं में सबसे भारी तत्व एस्टाटीन।
शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। पेट्रोल में लगी आग को जल जल से नहीं बुझाया जा सकता क्योंकि पेट्रोल जल से होता है हल्का। पेट्रोल से लगी आग को जल से नहीं बुझाया जा सकता क्योंकि पेट्रोल जल से होती है हल्का। ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए सबसे उत्तर अधिक उत्तरदायी गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। डीडीटी डाइक्लोरोडाइफिनाइल ट्राइक्लोरो क्या है? कीटाणुनाशक दवा है। डीडीटी डाइक्लोरोडाइफिनाइल ट्राइक्लोरो क्या है? कीटाणुनाशक दवा है। क्लोरोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में होता है? निश्चेतक बेहोशी के रूप में। क्लोरोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में होता है? निश्चेतक बेहोशी के रूप में। नाइटर या सोरा जो कि विस्फोटकों में प्रयुक्त होती है किस यौगिक को कहते हैं? सो पोटासियम नाइट्रेट। नाइटर या सोरा जो कि विस्फोटकों में प्रयुक्त होती है उस किस यौगिक को कहते हैं? पोटासियम नाइट्रेट को। इस प्रकार दोस्तों ये हमारा ये कंप्लीट होता है आज।